Okay, good morning, good morning everybody. <clears throat> थोड़ी मेरी आवाज़ को प्लीज़ एक्सक्यूज़ कर देना, बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब है, पेट ख़राब है, सर्दी हो गई है, गला ख़राब है, ठीक है, बट कोई बात नहीं, अपने पास टाइम भी कम बचा है तो टाइम नहीं अपन वेस्ट कर सकते थे, इसीलिए मैंने आज का सेशन कैंसिल नहीं किया, वरना सेशन लेने की हालत तो नहीं थी बिल्कुल भी। <clears throat> ठीक है, चलो, सबको ऑडियो बराबर से दिखाई दे रही है, वीडियो बराबर से दिखाई, ऑडियो सुनाई दे रही है, वीडियो दिखाई दे रही है? यस एवरीबडी, मैंने शेयर कर दिया है lecture. Okay, yes, good morning everyone. So आज हम स्टार्ट करने वाले हैं आपका चैप्टर नंबर 8। चैप्टर नंबर 8 का मैं वेटेज बता देती हूँ, कितना वेटेज है इसका। <clears throat> ओके, चलो, chapter number 8 respiration and circulation. Boards में इसका वेटेज कितना है? अप्रोक्सीमेटली 8 टू 10 मार्क्स। और सीईटी में इसका वेटेज कितना है? अप्रोक्सीमेटली 7 टू 8 मार्क्स। आराम से इसमें से क्वेश्चन आते हैं सीईटी में। अभी ये चैप्टर बहुत बड़ा है, बहुत सारे बच्चों को इस चैप्टर से डर लगता है, तो इसमें से आप कौन से टॉपिक्स छोड़ सकते हो, कौन से टॉपिक्स आपको कंपलसरी पढ़ना चाहिए, तो वो मैं बताते जाऊंगी जैसे जैसे हम टॉपिक पढ़ते जाएंगे। जिन बच्चों को बायोलॉजी में आउट ऑफ स्कोर करना है उनका ऑब्वियसली ये टॉपिक पढ़ के हो गया होगा। जिनको सिर्फ पास होना है तो उनके लिए इस चैप्टर में से क्या क्या इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बताते जाऊंगी, तो आप उतना पार्ट कर लेना, हो सकता है कि उसमें से क्वेश्चंस आए। ठीक है, देखो मैं जो क्वेश्चंस बताती हूँ हंड्रेड परसेंट वही क्वेश्चंस आएंगे, इसकी कोई गारंटी नहीं होती है, वो मेरा एक्सपीरियंस के हिसाब से होता है। तो नाइन्टी परसेंट ऑफ the time वो सही होता है, जो मैं बताती हूँ वही आता है, बट कभी कभी क्वेश्चंस दूसरे भी आ सकते हैं, क्योंकि जैसे कि मैंने कहा कि मैं कोई पेपर सेटर नहीं हूँ, तो वो डिपेंड करता है कि कौन से ईयर में कौन से टीचर ने कैसे पेपर सेट किए हैं। ठीक है, okay. Respiration and circulation very important chapter. इसमें हम बहुत सारी चीजें पढ़ने वाले हैं, हार्ट के बारे में, लंग्स के बारे में, आरबीसी के बारे में, फिर अलग अलग रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स कौन से होते हैं, उन सारी चीजों के बारे में। सिर्फ एक बार फटाक से याद दिला देती हूँ, आज थर्टी फर्स्ट जनवरी है, तो जिसने अभी तक वरदान का वन पॉइंट ओ वाला बैच परचेस नहीं किया है उनके लिए कल से प्राइस बढ़ जाएगा। ठीक है, अगर आप आज ये बैच परचेज परचेस करते हो तो इसका प्राइस एट नाइन्टी नाइन रुपीज़ है, लेकिन कल से इसका प्राइस नाइन नाइन्टी नाइन हो जाएगा, क्योंकि ऐप वाले इसका ऑटोमेटिकली प्राइस बढ़ा देंगे। और इसके लाइव लेक्चर भी कल से स्टार्ट हो रहे हैं। ठीक है, इसके लाइव लेक्चर फर्स्ट फरवरी से स्टार्ट हो रहे हैं। तो मैं कल इस पे, मतलब आज रात को मैं एक पोल डालूंगी यूट्यूब की कम्युनिटी पे कि जिसने भी वरदान बैच ज्वाइन किया है तो उनके लिए कौन सा चैप्टर स्टार्ट करना चाहिए। लाइव लेक्चर में हम पहला चैप्टर कौन सा स्टार्ट करें उसके लिए मैं एक पोल डालूंगी जिन्होंने वरदान बैच 1.0 स्टार्ट किया है, ठीक है, मतलब ज्वाइन किया है। तो ये एक मुझे रिमाइंडर देना था कि आज लास्ट डेट है। आज अगर तुमने कोर्स परचेस किया तो 899 का पड़ेगा। कल से ये कोर्स का प्राइस 999 रुपीज हो जाएगा और ये मैंने आपको पहले इन्फॉर्म किया था, ठीक है। चल स्टार्ट करते हैं respiration and circulation के साथ। मैं एक बार चैट बॉक्स देख लेती हूँ, किसी का कोई जेन्युइन क्वेरी होगा तो, नहीं तो फिर हम टॉपिक स्टार्ट करेंगे, ठीक है। वन सेकेंड, कितने बजे तक खत्म होगा लेक्चर मैं नहीं बता सकती, वो डिपेंड करता है कि मेरे में कितनी ताकत है और कितना टाइम मैं कंटिन्यू कर सकती हूँ, ठीक है। नहीं बेटा, मैं हैंड रिटन नोट्स नहीं बनाती। यूट्यूब पे क्या अवेलेबल नहीं है, यूट्यूब पे ही लेक्चर चालू है ना बेटा, वन शॉट लेक्चर्स यूट्यूब पे ही चल रहे हैं। चलो, इंपॉर्टेंट डायग्राम्स की वीडियो मैंने ऑलरेडी बता दिया है आपको, एक प्लेलिस्ट जाके चेक करो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट डायग्राम्स वाला वीडियो, उसमें आपको कौन से चैप्टर में से कौन सा डायग्राम इंपॉर्टेंट है सब बताया है। Thank you, thank you Sejal. बेटा one Shot Lecture के साथ साथ आपको एक्सरसाइज भी पढ़ना पड़ेगा, तो आप जस्ट पास हो जाओगे बोर्ड्स में। यस, बैच में ओनली बायोलॉजी के लेक्चर्स होंगे, लाइव लेक्चर्स। हार्ट का डायग्राम डिटेल में अगर सीखना है तो मेरा डिटेल वाला टॉपिक जाके देखो, डिटेल वाले वीडियो में आपको अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। चलो ओके, चलो सो, जिनकी क्वेरीज थी मैंने क्लियर कर दी। अभी मैं चैट बॉक्स बंद कर रही हूँ और लेक्चर स्टार्ट कर रही हूँ, ठीक है। बीच बीच में एक एक टॉपिक जैसे खत्म होगा, दो चार टॉपिक वैसे हम देखेंगे। ओके चलो, yes, so let's start with our topic respiration and circulation. अभी देखो, बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन रहता है, वो respiration को ही ब्रीदिंग समझते हैं। तो respiration का मतलब ब्रीदिंग नहीं होता है। ब्रीदिंग मतलब क्या होता है? इंस्पिरेशन एंड एक्सपिरेशन, मतलब जब सांस आप अंदर लेते हो और फिर उस सांस को जब आप छोड़ते हो तो इसको ब्रीदिंग बोलते हैं, इंस्पिरेशन एंड एक्सपिरेशन। बट जब आप इंस्पिरेशन करते हो तो आपके बॉडी में जो CO2 और ऑक्सीजन का एक्सचेंज होता है, उसके वजह से आपकी बॉडी में जो कार, अ, अ, ये ऑक्सीडेशन रिएक्शन होता है, मतलब आपने ऑक्सीजन अंदर लिया, ऑक्सीजन अंदर लेने के बाद आपका जो ग्लूकोज था वो ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन हुआ और आपको एटीपी मॉलिक्यूल मिला और साथ में आपने CO2 release किया। तो ऑक्सीजन लेने के बाद ये जो प्रोसेस होता है, ये प्रोसेस होने के बाद आप लास्ट में एक्सपिरेशन करते हो। तो inspiration plus metabolism plus expiration, इसको हम बोलते हैं respiration. तो respiration म्हणजे फक्त इंस्पिरेशन आणि एक्सपिरेशन नसतं, श्वास घेणे आणि श्वास सोडणं, सांस लेना और सांस छोड़ना, इसको respiration नहीं बोलते हैं। जब आप सांस लेते हो तो आपकी बॉडी में ऑक्सीजन जाने के बाद बहुत सारा केमिकल रिएक्शन करता है, उसके बाद आप CO2 छोड़ते हो। इस पूरे प्रोसेस को respiration बोलते हैं। ब्रीदिंग सिर्फ हमारे respiration का एक छोटा सा पार्ट है, ब्रीदिंग को respiration नहीं बोलते। ब्रीदिंग के वजह से respiration प्रोसेस कंप्लीट होता है। So inspiration plus metabolism plus expiration, इसको हम बोलते हैं respiration. और respiration करना क्यों जरूरी है? क्योंकि respiration के वजह से ही अपने को एटीपी मॉलिक्यूल मिलता है। जैसे आप इतनी पढ़ाई क्यों कर रहे हो, आप ये लेक्चर क्यों देख रहे हो, आपको फार्मेसी इंजीनियरिंग क्यों करनी है, आपको साइंटिस्ट क्यों बनना है, आपको डॉक्टर इंजीनियर क्यों बनना है, क्योंकि अल्टीमेटली हम सबको पैसे कमाने हैं। मतलब ऑब्वियसली अपने को लोगों की ब्लेसिंग्स भी चाहिए, but we want money for survival and it's the truth, it's the fact. बिना पैसे के आप सर्वाइव नहीं कर सकते, सर्वाइवल के लिए पैसा चाहिए। तो वैसे ही बिना एटीपी के हमारी बॉडी सर्वाइव नहीं कर सकती। तो एटीपी बनाने के लिए थोड़ा सा मेहनत करना पड़ता है, तो वो मेहनत क्या होती है? इंस्पिरेशन एंड एक्सपिरेशन। तो जब आप इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन करते हो, उसके वजह से जो मेटाबॉलिज्म होता है, उसके वजह से हमको मिलता है एटीपी मॉलिक्यूल। और ये एटीपी मॉलिक्यूल हमको हमारे लाइफ में डेली अमाउंट में चाहिए होता है, मतलब डेली अपने को ये एटीपी मॉलिक्यूल्स की जरूरत पड़ती है अगर हमको अपना कंप्लीट प्रोसेस चालू रखना है तो। ठीक है, तो ये रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। Respiration is known as biochemical process of oxidation of organic compound. Respiration, respiration को हम ऑक्सीडेशन बोलते हैं, मतलब ऑक्सीजन के प्रेजेंस में अपना जो कार्बोहाइड्रेट है उसका ब्रेकडाउन होके हमको एटीपी मॉलिक्यूल मिलता है। ठीक है, आगे देखो क्या दिया है, organs of respiratory exchange. Respiration करने के लिए कौन से कौन से ऑर्गन्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं? अगर हम प्लांट्स की बात करें तो प्लांट्स के पास लीफ में स्टोमाटा होता है जो respiration करता है, और अगर हम हायर प्लांट्स की बात करें तो हायर प्लांट्स के स्टेम में छोटे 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 पोर्स होते हैं जिनको हम बोलते हैं लेंटिसेल्स। ये पोर्स की मदद से 1.1% respiration होता है। चैप्टर नंबर 6 में पढ़ा था हमने, lenticular respiration, stomatal respiration and cuticular respiration. Chapter number 6 मैंने डिटेल वाला वीडियो डाला था। तो लेंटिकुलर respiration मतलब लेंटिसेल्स की मदद से आप गैसियस एक्सचेंज करते हो। सो प्लांट्स में ये दो तरीके से respiration होता है। ये क्वेश्चन सीईटी में पूछा जाता है, ठीक है, ये वाला पार्ट।
ओके, और ये क्वेश्चन बोर्ड्स में आता है, तो जो बच्चे अभी पढ़ रहे हैं, जिन्होंने कुछ नहीं पढ़ा है, उनको इस चैप्टर में से सिर्फ सिंपल सिंपल चीजें पढ़नी है। तो आप लोग रेस्पिरेटरी सरफेस की तीन प्रॉपर्टी पढ़ के जाओ, ये दो मार्क्स के लिए क्वेश्चन आता है। What are the properties for respiratory organ? तो सबसे पहली बात, it should have large surface area. आपका रेस्पिरेटरी ऑर्गन का जितना ज़्यादा सरफेस एरिया होगा उतना ज़्यादा आप इंस्पिरेशन करोगे, उतना ज़्यादा मेटाबॉलिक रिएक्शन होगा। आपका रेस्पिरेटरी सरफेस जितना ज़्यादा पतला होगा, ये देखो लीफ जितनी ज़्यादा पतली होगी उतना ज़्यादा उसमें से गैसियस एक्सचेंज होता है। स्टेम मोटा होता है, इसीलिए इसमें से ज़्यादा गैसियस एक्सचेंज नहीं होता है। तो सरफेस जितना ज़्यादा पतला होगा, जितना ज़्यादा उसके पास वेसल्स होंगे, ब्लड वेसल्स होंगे, और जितना ज़्यादा वो गैस को परमिशन देगा एक्सचेंज करने की, उतना ज़्यादा उधर respiration होगा। और वहाँ पर हमेशा मॉइस्चर होना चाहिए, it should always be moist, क्योंकि मॉइस्चर होने की वजह से आपका सर्कुलेशन प्रोसेस जल्दी जल्दी होता है। देखो चैप्टर का नाम है respiration and circulation, मतलब क्या, आपने जो मेटाबॉलिज्म करके एटीपी बनाया, अब ये एटीपी मॉलिक्यूल आपको पूरी बॉडी में सर्कुलेट भी करनी पड़ेगी ना, इसीलिए इस चैप्टर का नाम है respiration करके सर्कुलेशन करना, ठीक है। Respiration इन एनिमल्स की अगर हम बात करें तो एनिमल्स, हर एक एनिमल में अलग अलग टाइप का रेस्पिरेटरी ऑर्गन होता है। सीईटी वाले बच्चों के लिए this table is very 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 important. ये टेबल आपको कंपलसरी करके जाना है क्योंकि इसमें से एक ना एक क्वेश्चन आता है। अभी देखो कुछ भी आ सकता है इसमें से, आपको पूछ सकते हैं कि प्रोटिस्टा का रेस्पिरेटरी सरफेस क्या है, फ्लैट वर्म्स का रेस्पिरेटरी सरफेस क्या है, इंसेक्ट का रेस्पिरेटरी सरफेस क्या है। इंसेक्ट में कॉकरोच आता है, कॉकरोच के पास स्पिराकल्स होते हैं, दस होल्स इधर होते हैं, दस होल इधर होते हैं, उसको स्पिराकल बोलते हैं। Then आपको पूछ सकते हैं स्पाइडर एंड स्कॉर्पियंस का रेस्पिरेटरी सरफेस क्या है। ए, ये वाला एक बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको एक्वेटिक आर्थ्रोपोड का पूछ सकते हैं, ये वाला एक बहुत इंपॉर्टेंट है, बुक लंग्स बुक गिल्स। और ये वाला लास्ट वाला टर्टल्स कैसे respiration करते हैं, ये वाला एक बहुत इंपॉर्टेंट है। So they do respiration with the help of cloaca. बाकी सब आपको ऑलरेडी पता है, लेकिन बुक गिल्स और बुक लंग्स और क्लोका ये थोड़ा नया है। तो देखो आपके बुक गिल्स कुछ इस तरीके से दिखाई देते हैं लिम्यूलस में, ठीक है, लिम्यूलस में है ना बुक गिल्स, हाँ। फिर बुक लंग्स हमको कुछ इस तरीके से दिखाई देते हैं, see these are our book lungs, ठीक है। और ये आपका टर्टल है, इसमें आपको क्लोका, ये जो एंड में टेल के नीचे आपको दिखाई दे रहा है ना, वहां से वो respiration करता है, अपना गैसियस एक्सचेंज करता है, वहां से पॉटी नहीं करता है, वहां से गैसियस एक्सचेंज करता है। So this is how you can see different respiratory organs in different different animals. अब जैसे जैसे हम हायर एनिमल्स की तरफ बढ़ते हैं, ह्यूमंस की तरफ बढ़ते हैं, तो ऑब्वियसली अपना रेस्पिरेटरी सिस्टम थोड़ा ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। ह्यूमन का रेस्पिरेटरी सिस्टम दो पार्ट में डिवाइडेड है, upper respiratory tract and lower respiratory tract. अब मुझे एक चीज बताओ कि कोविड जो था वो कोविड कौन से पर्टिकुलर रेस्पिरेटरी सिस्टम पे अटैक कर रहा था, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक पे या लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक में? बताओ जल्दी। कोविड के बेसिक सिम्टम्स जो थे वो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक में देखने को मिल रहे थे या लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक में? बताओ। वो अटैक डेफिनेटली लंग्स में जाके कर रहा था लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक में, पर उसके बेसिक सिम्टम्स कहाँ देखने को मिल रहे थे, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक या लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक? बताओ।
थोड़ा चैट बॉक्स में <coughs> सबको डिस्ट्रैक्ट करने का यही तरीका है। अरे ये टेक्स्ट बुक के डायग्राम नहीं है, ये गूगल के डायग्राम्स हैं जो मैंने डाउनलोड करके आपको दिए हैं। ये नोट्स आपको ऐप पे फ्री में मिल जाएगी। चैप्टर खत्म होने के बाद मैं ये नोट्स ऐप पे अपलोड कर दूंगी, तो आप फ्री मटेरियल सेक्शन में जाके ये नोट्स चेक कर सकते हो, ठीक है। यस, कोविड जब आया था तो कोरोना के जो बेसिक सिम्टम्स है वो हमको अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक में दिख रहे थे। कौन से सिम्टम्स थे? सोर थ्रोट। सोर थ्रोट मतलब क्या होता है? गले में खराश, गला दुखना, सूजन आ जाना, अंदर छाले हो जाना, ठीक है। चलो इसी बात पे खुद के लिए क्लैप करो और लाइक बटन पे क्लिक कर दो, ठीक है। ओके, वेरी गुड। चलो आधे से ज्यादा लोगों को पता है कम से कम कि कोविड कौन से पर्टिकुलर पार्ट को इन्फेक्ट कर रहा था। तो जब हम ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम की बात करते हैं तो ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम दो पार्ट में डिवाइडेड है, upper respiratory tract and lower respiratory tract. Upper respiratory tract में कौन से कौन से ऑर्गन्स आते हैं? एक्सटर्नल नेयर्स मतलब अपने नोज की बाहर की ओपनिंग, समझो ये आपकी नाक है तो ये जो बाहर के नथुने हैं उसको बोलते हैं एक्सटर्नल नेयर। फिर नेजल कैविटी, ये बीच की कैविटी, फिर इंटरनल लेयर्स, आपका ये जो नथुने हैं ये अंदर जाके भी ओपन होंगे ना, तो इनको हम बोलते हैं इंटरनल लेयर्स। फिर नेजोफेरिंग्स, नेजोफेरिंग्स मतलब देखो ये वाला रीजन, नाक के अंदर का जो कैविटी वाला रीजन होता है इसको बोलते हैं नेजोफेरिंग्स। फिर उसके बाद आता है नोज और थ्रोट, नोज वाला रीजन और थ्रोट वाला रीजन, ये पूरी नाक और ये गला, इधर तक आपका अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक आता है। लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक में क्या आता है? लैरिंग्स। ये लैरिंग्स एक्चुअली इंटरमीडिएट ऑर्गन है, अपर में भी आता है लोअर में भी आता है। तो लैरिंग्स से स्टार्ट करके आपका ट्रैकिया, प्राइमरी ब्रोंकाई, लंग्स, ये सब आपके लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक में आता है, ठीक है। ये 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 इंपॉर्टेंट है। हाँ, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक में कौन से ऑर्गन्स आते हैं, लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक में कौन से ऑर्गन्स आते हैं, ठीक है। ओके, नेक्स्ट आता है नोज। तो सबसे पहले नाक के बारे में पढ़ते हैं। सबके पास कितनी नाक होती है? जिसने जिसने हैरी पॉटर मूवी देखा है उनको पता होगा कि वोल्डेमॉर्ट के पास नाक नहीं थी, उसके पास सिर्फ नेयर्स थे, दो छेद थे, जिसकी मदद से वो अपना इंस्पिरेशन एक्सपिरेशन करता था। लेकिन आपके पास नाक है, ठीक है। तो आपके नोज के बारे में आपको क्या क्या पता है, नोज के स्ट्रक्चर के बारे में? हमारे पास <coughs> the nose has a pair of slit like openings. अपने नोज में ये जो ओपनिंग्स है इनको हम एक्सटर्नल नेयर या नोस्ट्रिल्स बोलते हैं। और इसके बाद अपने नाक के अंदर एक कैविटी स्टार्ट हो जाती है। See, this is our nose, these are our nostrils, और इसके बाद अंदर कैविटी चालू हो जाती है। ये बीच में जो कार्टिलेज है, ये वाला जो कार्टिलेज है जो अपने नोज को डिवाइड करता है लेफ्ट और राइट में, इस कार्टिलेज को बोलते हैं मेसेथमॉइड कार्टिलेज। ये सीईटी में आता है, बोर्ड्स में नहीं आता है, तो आप बोर्ड्स के लिए छोड़ दोगे तो भी चलेगा, ठीक है।
सो नोज नेयर्स के बीच में जो कार्टिलेज प्रेजेंट होता है आपके नाक के दो पाइप को जो बीच में से सेपरेट करता है, उस पाइप को हम एसेथमॉइड कार्टिलेज बोलते हैं। ये बाहर की ओपनिंग को हम बोलते हैं नॉस्ट्रिल्स। तो हमारी नोज तीन पार्ट में डिवाइडेड है, vestibule, respiratory tract and olfactory chamber. Vestibule मतलब क्या होता है, ये हमारे नाक का सबसे बाहर का एरिया है, ये वाला एरिया है जहाँ पे आपके नाक के बाल होते हैं, नॉस्ट्रिल, नोज हेयर होते हैं। ये नोज हेयर क्या करता है, फिल्ट्रेशन करता है। जब भी घर में साफ सफाई होती है तो आप मुंह कवर कर लेते हो, फिर भी आपके नाक में थोड़ा बहुत धूल जमा हो जाता है। जब आप दूसरे दिन अपना बलगम निकालते हो, शेम्बूर निकालते हो, तो उसमें आपको डर्ट दिखाई देता है। इसका मतलब आपके नॉस्ट्रिल ने पूरा डर्ट ट्रैप कर लिया था। सेकेंड पार्ट आता है रेस्पिरेटरी पार्ट, मतलब ये बीच वाला रीजन, यहाँ पे बहुत सारे ब्लड वेसल्स होते हैं जिसके वजह से यहाँ से आपकी नोज की जो एयर होती है वो हमेशा वार्म रहती है, ठीक है, मॉइस्चर और वार्म रहता है क्योंकि वहाँ पे ब्लड वेसल्स प्रेजेंट होते हैं। और लास्ट में आता है आपका ये पीछे वाला पार्ट जिसको हम बोलते हैं ऑल्फैक्टरी चेम्बर। ऑल्फैक्टरी चेम्बर में अपने पेडुंकल्स प्रेजेंट होते हैं, ऑल्फैक्टरी लोब्स, जो हमको स्मेल करने में हेल्प करते हैं। तो जब सर्दी होती है और नाक बंद हो जाती है तो आपके ऑल्फैक्टरी चेम्बर्स के ऊपर म्यूकस जमा हो जाता है, जिसके वजह से आपका स्मेलिंग करने का जो कैरेक्टरिस्टिक होता है वो थोड़े टाइम के लिए स्टॉप हो जाता है, तो आपको फिर किसी चीज़ की स्मेल नहीं आती है, ठीक है। नेक्स्ट आता है अपना <coughs> फेरिंग्स। फेरिंग्स मतलब आपका माउथ कैविटी। ये देखो, ये आपका माउथ है, ठीक है, ओके, ये ये आपका माउथ है, ये आपका नोज है। तो नेजल कैविटी से आपने जो सांस ली और माउथ से आप जो हवा अंदर लेते हो, तो इधर पे आके ये कॉमन जगह पे ओपन होता है। ये कॉमन कैविटी को हम बोलते हैं फेरिंग्स। फेरिंग्स के दो पार्ट्स होते हैं, मतलब नोज से जो कैविटी आती है इसको बोलते हैं नेजोफेरिंग्स, दिस इज नेजोफेरिंग्स, और ये माउथ वाला जो कैविटी है इसको बोलते हैं ओरोफेरिंग्स। और ये पूरा फेरिंग्स आगे जाके लैरिंग्स के साथ कनेक्ट करेगा। किसके साथ कनेक्ट करेगा? लैरिंग्स। तो फिर उस रीजन को बोलेंगे लेरिंजोफेरिंग्स। ओरोफेरिंग्स से आपका फूड जाता है और एयर दोनों जाता है। देखो ये जो ओरोफेरिंग्स वाला पार्ट है, आपने जो हवा ली थी वो हवा भी इधर से ही जाएगी और आपने जो खाना खाया है वो खाना भी इधर से ही जाने वाला है। So this is the common pathway. Laryngopharynx, laryngopharynx क्या करता है, ये लैरिंग्स से कनेक्ट करता है। Between nasopharynx and oropharynx there is a palate bone. देखो आपके नेजोफेरिंग्स और ओरोफेरिंग्स के बीच में यहाँ पे एक बोन प्रेजेंट होती है। ये ऊपर वाली जो अपनी बोन होती है ना उसको हम पैलेट बोन बोलते हैं। यहाँ पे आपके ओरोफेरिंग्स और नेजोफेरिंग्स के बीच में ये माउथ के ऊपर इधर पे ये जो छत है इसको बोलते हैं पैलेट बोन। कौन सी बोन है ये? Palate bone. ऐसा अपना टंग ऊपर करो आ, तो ये ऊपर जो आपको फील हो रहा है, the roof of your oral cavity is known as palate bone. और लास्ट में आगे क्या बताया है, the pharynx has a set of lymphoid organs called tonsils. Total human में पांच टॉन्सिल्स होते हैं। कितने टॉन्सिल्स होते हैं? पांच पेयर। वैसे तो थ्री पेयर्स बोला जाता है, वैसे बोलने के टाइम पे थ्री पेयर्स बोला जाता है, लेकिन ये देखो this is one pair, ये आपका सेकंड पेयर है, और ये वाला जो है ना इसको हम वन पेयर नहीं काउंट करते, इसको सिर्फ हम वन टॉन्सिल काउंट करते हैं। तो वन प्लस मतलब ये दो प्लस ये दो चार, और ये एक हो गया पांच, ऐसे करके पांच टॉन्सिल्स होते हैं। आप इसको थ्री पेयर्स क्यों बोलते हो? क्योंकि ये जो बीच में से हम ऐसा अज्यूम करते हैं कि ये बीच में से डिवाइडेड है लेफ्ट और राइट में, बट वैसा नहीं होता है, उसको हम एक ही काउंट करते हैं। इसलिए आपके टेक्स्ट बुक में ना एक टेबल दिया गया है, लास्ट लास्ट में एक टेबल दिया गया है कि अपने पास कितने टॉन्सिल्स होते हैं। So normally there are five tonsils. जो आपका लिंगुअल टॉन्सिल होता है, मतलब जो टंग के नीचे प्रेजेंट होता है, it is only counted as one, ठीक है। ओके, नेक्स्ट आता है लैरिंग्स। इसके बारे में सिर्फ दो चीजें याद रखनी है। लैरिंग्स को हम बोलते हैं वॉइस बॉक्स, क्योंकि वहां पे अपने वोकल कॉर्ड्स प्रेजेंट होते हैं। और लैरिंग्स किधर प्रेजेंट है? It is present on the hyoid bone. आपका ये लैरिंग्स किसके ऊपर बैठा हुआ है? हाँ ये देखो इधर नहीं दिया, ठीक है। लैरिंग्स किसके ऊपर बैठा हुआ है, मतलब किसके किसके आगे होता है लैरिंग्स? आपके ह्योइड बोन के ऊपर। तो ये एक सीईटी क्वेश्चन है। और लैरिंग्स को हम वॉइस बॉक्स क्यों बोलते हैं? क्योंकि लैरिंग्स के पास अपने वोकल कॉर्ड्स प्रेजेंट होते हैं। बस इतना याद रखना है। एक और चीज आप याद रख सकते हो कि larynx, this opening of trachea और wind pipe is guarded by a leaf like structure called epiglottis. देखो इधर देखो ये वाला डायग्राम, ये आपका लैरिंग्स है, ये लैरिंग्स आगे जाके ट्रैकिया बनेगा और ये पीछे आपका ईसोफेगस है, ईसोफेगस आपका फूड पाइप है, ठीक है। तो जब आप खाना खाते हो तो ये लैरिंग्स के ऊपर इधर पे एक ढक्कन जैसा स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है। इस ढक्कन जैसे स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं एपिग्लॉटिस। ये एपिग्लॉटिस क्या करता है, आप जो भी खाना खाते हो, सी this is epiglottis, आप जो भी खाना खाते हो, ये देखो ये खाना आप खा रहे हो, तो ये खाना जब खाते हो तो ये इस एपिग्लॉटिस के ऊपर आता है और एपिग्लॉटिस को बंद कर देता है ताकि खाना सीधा फूड पाइप में जाए, ठीक है। एक बार आपने खाना खा लिया तो आपका एपिग्लॉटिस फिर से खड़ा हो जाता है। तो जब हम खाना खाते हैं तो वो ढक्कन अपने आप बंद हो जाता है। क्यों बंद हो जाता है? क्योंकि आपका जो ट्रैकिया है इसके अंदर वो फूड नहीं जाना चाहिए। अगर गलती से फूड ट्रैकिया के अंदर चला गया तो उसके वजह से क्या होगा, आपका गला चोक हो जाएगा, जिसके वजह से आपको ठसका लगता है या उसके वजह से आपकी डेथ भी हो सकती है। तो इसके बारे में भी आपको याद रखना है कि लैरिंग्स के आगे ट्रैकिया होता है। <coughs> लैरिंग्स आगे कंटिन्यू करके क्या बनाता है, ट्रैकिया बनाता है। और ट्रैकिया को हम क्या बोलते हैं, विंड पाइप। और विंड पाइप को प्रोटेक्ट करने के लिए इसके ऊपर एक कार्टिलेज प्रेजेंट होता है जिसको बोलते हैं एपिग्लॉटिस, ठीक है। नेक्स्ट आता है ट्रैकिया। ट्रैकिया मतलब क्या होता है, this is our wind pipe. अब इसको, इसमें से एक चीज क्या याद रखनी है कि ये ट्रैकिया के ऊपर बहुत सारे प्रोटेक्टिव कार्टिलेज के रिंग्स हैं। ये सी शेप्ड, एक दो, देखो ये जो कार्टिलेज का रिंग है ना, ये जो कार्टिलेज का रिंग है ये पूरा राउंड नहीं है, ये आधा आधा रिंग है। मतलब ये समझो ये आपका ट्रैकिया है, ये कार्टिलेज है, तो आपको सामने से ऐसा दिखेगा कि ये पूरा कंप्लीट रिंग है, बट एक्चुअली में ये इनकम्प्लीट है, ये सिर्फ सी शेप का रिंग है, ठीक है। इसका एक ही काम होता है, इसके ऊपर एक ही क्वेश्चन आता है और इसका एक ही फंक्शन होता है कि जब आप जोर जोर से सांस लेते हो या फिर जब आपको कोई चेस्ट में मुक्का मारता है तो यह आपके ट्रैकिया को कोलैप्स नहीं होने देता। इसका एक ही काम है, it prevents the collapse of trachea, बस। ये जो सी शेप्ड कार्टिलेज होते हैं इसका एक ही काम है कि ये अपने ट्रैकिया को कोलैप्स होने से या उसको डैमेज होने से या पंक्चर होने से प्रोटेक्ट करता है, दैट्स इट। और ये जो कार्टिलेज होते हैं ये आपके प्राइमरी ब्रोंकाई तक ही प्रेजेंट होते हैं। जैसे ये ट्रैकिया आगे जाके ब्रांचेस बनाता है और लंग्स के अंदर घुसता है, वैसे उसके अंदर कार्टिलेज एब्सेंट हो जाता है, ठीक है। So cartilage is present only when it is till the outer part of the lungs, ठीक है। अभी इधर पे क्वेश्चन पूछा है, काव्या नाम की कोई लड़की है, उसने राइनोप्लास्टी की सर्जरी कराई है। राइनोप्लास्टी मतलब क्या होता है? नोज की प्लास्टिक सर्जरी। अब उसने क्यों करवाई होगी ये सर्जरी? हो सकता है कि उसका नेयर्स प्रॉपर नहीं होगा, या उसका मेसेथमोइड कार्टिलेज प्रॉपर नहीं होगा, या उसके नोज में कोई ब्लॉकेज होगा, या उसको अपना फेस का स्ट्रक्चर सुधारना होगा, इसलिए उसने ये कार्टिल ये सर्जरी करवाई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, what is the role of tonsils in our body? Tonsils क्या बनाते हैं अपने बॉडी में? लिम्फोसाइट्स बनाते हैं। ये अपने बॉडी के इम्यून सेल्स हैं, these are our body's immune cells. जब भी आप बाहर का पानीपुरी, फ्रैंकी, मंचूरियन खाते हो तो हो सकता है कि उसमें कोई बैक्टीरिया हो, टाइफाइड बैक्टीरिया हो, क्योंकि फूड बॉर्न डिजीज है, तो वो जब आप खाते हो तो आपकी बॉडी को प्रोटेक्ट करने के लिए जो लिम्फोसाइट्स चाहिए होते हैं वो आपके टॉन्सिल से ही बनना चालू हो जाते हैं। तो जब आपका टॉन्सिल सूज जाता है, इसका मतलब आपने कुछ तो कचरा खाया है जिसके वजह से आपके टॉन्सिल्स ने ओवर काम कर लिया है, या तो फिर ठंडे के वजह से वहां पे स्वेलिंग आ गई है, इन्फ्लेमेशन हो गया है, ठीक है। और कितने टॉन्सिल्स प्रेजेंट होते हैं अपने पास? We have five tonsils. How many tonsils do we have? Five tonsils. आपके टेक्स्ट बुक के ही बुक में दिया है, टेबल दिया है, ठीक है। श्रेयस नाम का कोई लड़का है, खाना खाते खाते वो चोक हो गया है, ठीक है। उसको हम कैसे हेल्प कर सकते हैं? What is the immediate help that can be given to him? सबसे पहले तो उसके उसको पीठ पे ठोको, उसके मतलब चेस्ट पे ठोके, उसके पीठ पे ठोको, ताकि या तो खाना उसका वो अंदर जाए या तो उसको उल्टी कराओ, मुंह में उंगली डाल के उसको उल्टी करने बोलो, ताकि उसका वो जो खाना चोक हुआ है वो बाहर आ जाए, और तुरंत मेडिकल एम्बुलेंस को कॉल करो, ठीक है। एपिग्लॉटिस का रो, रोल क्या होता है? एपिग्लॉटिस खाने को चोक होने से रोकता है। अगर आप खाना खाते खाते बात करोगे तो ऑब्वियसली आपका एपिग्लॉटिस कंफ्यूज हो जाएगा और वो खाना आपका ट्रैकिया में चला जाएगा जो इसोफेगस में जाना चाहिए था, तो ये नहीं होना चाहिए। इसीलिए आपको बोला जाता है खाना खाते खाते बात मत करो, पहले खाना चबा लो, उसको निगल लो, फिर बात करो। फिर वापस से जब खाना मुंह में डालोगे अब ऐसे मत करो, खाना खाते खाते बात मत करो, खाना खा लो फिर बात करो, खाओ फिर बात करो, ठीक है।
यस, नेक्स्ट आता है ब्रोंकाई। ब्रोंकाई मतलब क्या होता है? आपके ट्रैकिया के जो आगे के ब्रांचेस निकलते हैं उनको हम बोलते हैं ब्रोंकाई। ब्रोंकाई के पास भी सी शेप्ड कार्टिलेज होते हैं। Primary bronchi divide to form secondary and tertiary bronchi. Primary bronchi आगे जाके डिवाइड होकर सेकेंडरी ब्रोंकाई बनाता है, इसके पास फिर कार्टिलेज बंद हो जाता है और सेकेंडरी ब्रोंकाई से आगे जाके आपके टर्शरी ब्रोंकाई निकलते हैं और फिर उसके आगे आपके ब्रोंकियोल्स निकलते हैं। ये देखो, ये जो छोटे छोटे ब्रांचेस हैं इनको हम ब्रोंकियोल्स बोलते हैं। और ये ब्रोंकियोल्स किधर एंट्री मारते हैं? लंग्स में। अभी लंग्स के बारे में बहुत सारी चीजें आपको समझनी है। सबसे पहली बात तो लंग्स अपना मेन रेस्पिरेटरी ऑर्गन है। आप स्किन से respiration नहीं कर सकते, हमको respiration करने के लिए लंग्स का प्रेजेंट होना बहुत ज्यादा जरूरी है। So it is our main respiratory organ. ये स्पॉन्जी टिश्यू है, इलास्टिक है, फ्लेक्सिबल है, क्योंकि इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन करते टाइम इसमें जो भी गैस वगैरह एक्सचेंज होगा उसके हिसाब से ये खुद को कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स कर सकता है। लंग्स के बाहर डबल लेयर प्रोटेक्टिव लेयर होती है जिसको हम बोलते हैं प्लूरल मेम्ब्रेन। जो आउटर प्लूरल मेम्ब्रेन है इसको बोलते हैं पराइटल प्लूरल, और जो इनर मेम्ब्रेन है इसको बोलते हैं विसरल प्लूरल। देखो इधर पे जूम करके दिखाया है, this is outer layer, this is chest cavity and this is inner layer. इसके बीच में ये चेस्ट वॉल है, सॉरी, इसके बीच में एक कैविटी प्रेजेंट होता है प्लूरल कैविटी, और ये कैविटी के अंदर लिक्विड भरा होता है, उसको बोलते हैं प्लूरल फ्लूइड। ये प्लूरल फ्लूइड आपके विसरल लेयर से ही बनता है, जो आपके लंग्स को कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन करते टाइम फ्रिक्शन होने से रोकता है। जब आपका लंग्स रिलैक्स करेगा, मतलब रिलैक्स करेगा, कॉन्ट्रैक्ट करेगा, तो ये लंग्स को फ्रिक्शन होने से बचाएगा। तो पहली चीज आपको क्या याद रखनी है कि इसके पास प्लूरल मेम्ब्रेन होती है, पहली चीज ये याद रखनी है। वो दो प्लूरल मेम्ब्रेन के बीच में एक लिक्विड प्रेजेंट होता है प्लूरल फ्लूइड, जो वो मेम्ब्रेन खुद बनाती है। अब दूसरी चीज इसमें से क्या याद रखनी है कि अपना जो लंग्स है, लेफ्ट लंग और राइट लंग, ये दो अलग अलग चेम्बर्स में डिवाइडेड होता है। देखो आपका जो हार्ट है, अपना ये जो हार्ट है, ये हार्ट थोड़ा सा ऐसा है, मतलब हार्ट का जो टिप है, ये टिप लेफ्ट लंग के ऊपर ज्यादा बैठा हुआ है, तो लेफ्ट साइड का लंग थोड़ा छोटा रहता है। लेफ्ट साइड के लंग में सिर्फ दो चेम्बर्स दिखाई देते हैं, लेफ्ट साइड के लंग में सिर्फ दो चेम्बर दिखाई देते हैं, लेकिन राइट साइड के लंग लंग बड़ा है तो राइट साइड के लंग में तीन चेम्बर्स दिखाई देते हैं। तो ये दूसरा पॉइंट है जो आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। जो बच्चे अभी अभी पढ़ना चालू कर रहे हैं, जिन्होंने साल भर कुछ नहीं पढ़ा है, तो ये दो पॉइंट्स पढ़ लो। हर एक लंग में आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन करके प्लूरल मेम्ब्रेन होता है, और हमारे जो दोनों लंग्स है दोनों में अलग अलग चेम्बर्स है। राइट लंग बड़ा होता है, लेफ्ट वाला लंग छोटा होता है, क्योंकि लेफ्ट लंग के ऊपर हार्ट बैठा है तो हार्ट ने वो जगह ले ली है, ठीक है। So your left lung is smaller, it is divided only into two lobes, और राइट लंग बड़ा होता है जिसके पास थ्री लोब्स होते हैं। और ये लंग्स के अंदर अगर आप ध्यान से देखो तो आपको जो टर्मिनल ब्रोंकियोल्स है, ये जो ब्रोंकियोल्स है, इन ब्रोंकियोल्स के एंड में आपको इधर पे स्पेशल बंडल जैसे सेल्स दिखाई देंगे। ये बंडल वाले सेल्स को हम बोलते हैं एल्वियोलाई, और एल्वियोलाई में ही हमारा गैस का एक्सचेंज होता है, मतलब आपका जो भी CO2 और O2 है वो एल्वियोलाई में ही एक्सचेंज करता है। सो ये थर्ड पॉइंट याद रखना है, बस दैट्स इट, ठीक है।
ओके, एल्वियोलाई क्या है? Alveoli is a small sac like structure, ये छोटा सा गोनी जैसा स्ट्रक्चर है। It is, it looks like a bunch of grapes. और हर एक एल्वियोलाई के पास बहुत सारे ब्लड वेसल्स होते हैं। देखो अगर सिंगल एल्वियोलाई का स्ट्रक्चर अपन देखें, <coughs> अगर सिंगल एल्वियोलाई का स्ट्रक्चर अपन देखें, ये इतने सारे एल्वियोलाई थे, उसमें से एक सिंगल एल्वियोलाई, एक सिंगल एल्वियोलाई का स्ट्रक्चर देखें तो आउटर मेम्ब्रेन ऑफ कैपिलरीज और ये एल्वियोलाई है, this is your alveoli. तो एल्वियोलाई के पास भी स्क्वैमस एपिथेलियम होता है और आपके ब्लड वेसल्स के पास भी स्क्वैमस एपिथेलियम होता है। तो पहली चीज जो आप इसमें से याद रखोगे वो है एल्वियोलाई का cell membrane. Each alveoli is surrounded by single layer of squamous epithelium, ये आपको याद रखना है। और हर एक एल्वियोलाई के पास बहुत सारे ब्लड वेसल्स है। अभी याद रखो, जब भी आप लंग्स की बात करोगे तो लंग्स के जो भी ब्लड वेसल्स है उसके लिए हम हमेशा क्या वर्ड यूज करते हैं? पल्मोनरी। उसके लिए हम हमेशा क्या वर्ड यूज करते हैं? पल्मोनरी। और हार्ट रिलेटेड जो भी अपने ब्लड वेसल्स होंगे उसके लिए हम क्या वर्ड यूज करते हैं? कार्डियक या कोरोनरी। तो हमारे पास बहुत सारे एल्वियोलाई होते हैं, there are almost 700 alveoli present in the lungs, जिसका काम होता है surface area for exchange of gases. ये क्वेश्चन वन मार्क के लिए बोर्ड्स में आ सकता है, what is the significance of alveoli. तो एल्वियोलाई में ही आपका गैस एक्सचेंज होता है और दोनों लंग्स में मिला के there are almost 700 million alveoli. और एल्वियोलाई का जो आउटर मेम्ब्रेन है, ये क्वेश्चन सीईटी में आता है, एल्वियोलाई का जो आउटर मेम्ब्रेन है it is made up of squamous epithelium. Squamous epithelium क्यों? क्योंकि ये थोड़ा सा फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ाता है। मतलब जब अपने एल्वियोलाई में गैसियस एक्सचेंज होता है तो उसको अपना सरफेस बड़ा करने में ये हेल्प करता है, क्योंकि जितना ज्यादा एल्वियोलाई खुद को स्प्रेड करेगा उतना ज्यादा गैसियस एक्सचेंज होगा। ठीक है, नेक्स्ट आता है डायफ्राम। डायफ्राम मतलब क्या होता है? आपके लंग्स के नीचे ऐसा एक छोटा सा मसल प्रेजेंट होता है, डोम शेप्ड मसल। ये जो बीच का सेप्टम है ये आपके अपर थोरेसिक कैविटी और लोअर थोरेसिक कैविटी को सेपरेट करता है। मतलब ये बीच का पार्टीशन है। जैसे आपके कॉलेज बैग में बीच का एक चेन होता है जो आगे के कंपार्टमेंट और पीछे के कंपार्टमेंट को अलग करता है, वैसे ही आपका डायफ्राम ऊपर के ऑर्गन्स और नीचे के ऑर्गन्स को सेपरेट करता है। It separates thoracic and abdominal cavity. ये डोम शेप का होता है and on contraction it becomes flat. जब ये कॉन्ट्रैक्ट होगा तो ये थोड़ा फ्लैट हो जाता है, जब ये रिलैक्स होता है तो ये प्रॉपर डोम शेप का दिखता है। आपको हिचकी क्यों आती है? Why do you do hiccups? तो देखो इधर पे जब आपका डायफ्राम अटक जाता है, स्पाज्म हो जाना मतलब सडन कॉन्ट्रैक्शन। स्पाज्म वर्ड का मतलब क्या होता है? सडन कॉन्ट्रैक्शन, <coughs> चमक भर जाती है। होता है ना कभी कभी आप स्विमिंग पूल पे ऐसे ऐसे अंगूठे के ऊपर चलते हो तो आपके पैर का जो पीछे का काफ मसल है वो अकड़ जाता है, उसको स्पाज्म बोलते हैं। So sudden contraction of muscle. तो अगर आपका अचानक से डायफ्राम अटक गया तो आपका एपिग्लॉटिस क्लोज हो जाता है, जिसके वजह से ना सांस अंदर जाती है और ना खाना अंदर जाता है और आपको हिचकी आने लगती है। ठीक है, so that is because of sudden spasm of the diaphragm.
चलो अब मैं थोड़ा चैट बॉक्स देख लेती हूँ, इसका क्वेश्चन का आंसर दो। यस, क्या आएगा इस क्वेश्चन का आंसर? स्पाइडर्स एंड स्कॉर्पियंस कैसे respiration दिखाते हैं? With the help of book lungs, correct. Respiratory system का पूरा क्वेश्चन नहीं आता डिस्क्राइब करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, अक्वेटिक आर्थ्रोपोड्स, पानी में रहने वाले आर्थ्रोपोड, जिसका एग्जांपल अपन ने देखा लिम्यूलस, क्या आएगा इसका answer? Thank you, thank you. चलो बस अभी मेरी तारीफ मत करो, आंसर दो। वॉइस इतना ही है बेटा, आप ईयरफोन लगा के सुन सकते हो। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या आएगा इसका आंसर? बुक गिल्स, एक्वेटिक है ना, देखो ऐसे ट्रिक याद रखो। हाँ ये देखो एक्वेटिक है ना, एक्वेटिक मतलब पानी में है, तो पानी में आपको पता है कि गिल्स ही काम करेंगे, ठीक है, तो book gills. Next, dash is also known as sensory chamber. तो अपने नोज का कौन सा पार्ट है जिसको हम सेंसरी चेम्बर बोलते हैं, जहां से हम स्मेलिंग कर सकते हैं? Yes yes, respiratory organs match the following के फॉर्म में आ सकता है, किसी भी फॉर्म में आ सकता है, इसीलिए आपको पता होना चाहिए। एनालॉगी के फॉर्म में आ सकता है, ठीक है। यस, वरदान बैच में फुल डिटेल लेक्चर होगा, लेकिन कंटिन्यूअस होगा, तीन तीन चार चार घंटे का लेक्चर होगा, ब्रेक नहीं होगा, मतलब बीच में पाँच दस मिनट का ब्रेक मिलेगा, पर फुल डिटेल लेक्चर होगा, ठीक है। So what is known as sensory chamber? Olfactory chamber, smelling chamber, ठीक है। नेक्स्ट, मैकेनिज्म ऑफ respiration. अभी respiration कैसे करते हैं हम? यस एवरीबॉडी। <coughs> बेटा प्रैक्टिकल्स के लिए आपके कॉलेज वाले आपको जितना बोलेंगे उतना ही करके जाना है, आप टेंशन क्यों ले रहे हो? आपको बड़े प्रैक्टिकल्स और छोटे प्रैक्टिकल्स बोलेंगे, स्पॉट्स में जितना कराया रहा है उतना ही बोलेंगे, जितना कॉलेज ने कराया है उतना ही आएगा, कुछ बाहर से नहीं आएगा, तो प्रैक्टिकल का टेंशन मत लो, ठीक है। ओके, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इन टेक्स्ट वाले जो आपके नोट्स में प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन होते हैं वो आने के ज्यादा चांसेस होते हैं। जैसे अगर आप कोई भी नोट्स का पब्लिकेशन रेफर कर रहे हो तो आपको दिया रहता है, म्हणजे हाँ क्वेश्चन टेक्सचुअल नहीं है, ये टेक्सचुअल क्वेश्चन नहीं है, बट ये 2019 में आया था या 2020 में आया था, तो इंटरनल क्वेश्चंस आप वैसे कर सकते हो, ठीक है। ओके, चल आगे बढ़ते हैं।
हाँ, mechanism of respiration. Mechanism of respiration में क्या बोला गया है कि respiration बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, क्योंकि इसी में आपका गैस का एक्सचेंज होता है और एटीपी फॉर्मेशन होता है। तो ये चार स्टेप में होता है, breathing, external respiration, internal respiration and cellular respiration. अभी ब्रीदिंग की अगर हम बात करें तो ये फिजिकल प्रोसेस है, इसमें आपके लंग्स में गैस एक्सचेंज होगा। वो गैस एक्सचेंज कैसे होगा? सबसे पहले जब आप इंस्पिरेशन करते हो तो आपका डायफ्राम नीचे जाता है। जब आप सांस लेते हो तो हवा अंदर जाती है, हवा अंदर जाती है तो डायफ्राम आपका लंग्स भर जाता है। लंग्स भर जाएगा तो डायफ्राम के ऊपर प्रेशर पड़ता है, जिसकी वजह से डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट होकर नीचे चला जाता है। अभी एक चीज याद रखो, जब आप एयर अंदर लेते हो तो एयर में बहुत सारे गैसेस होते हैं, CO2 भी होता है, ऑक्सीजन भी होता है, नाइट्रोजन भी होता है, सल्फर भी होता है, बहुत सारे गैसेस होते हैं। पर अपने को सिर्फ दो गैसेस पे फोकस करना है, CO2 और ऑक्सीजन। इसीलिए इतने सारे गैसेस में से हम सिर्फ दो गैसेस पे फोकस करते हैं, मतलब हम पार्शियलिटी करते हैं। ऐसा होता है ना कभी कभी स्पोर्ट्स में या पॉलिटिक्स में कि ये फेवरेट पॉलिटिशियन है तो इसको ही मैं वोट दूंगा, चाहे वो कितना भी गलत काम करे, या ये टीचर का फेवरेट स्टूडेंट है तो टीचर इसका ही सपोर्ट करेगी। ऐसा कुछ कुछ बच्चों को लगता है, तो उसको पार्शियलिटी बोलते हैं। तो इधर पे भी हम पार्शियलिटी करते हैं। हमारे लंग्स में बहुत सारे गैसेस आते हैं, पर उसमें से सिर्फ हम दो गैसेस को सिलेक्ट करते हैं, ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड। तो इसको बोलते हैं पार्शियल प्रेशर। पार्शियल प्रेशर मतलब क्या होता है? ऑक्सीजन कितना प्रेजेंट है और CO2 कितना प्रेजेंट है, ठीक है। तो जब आप एयर इनहेल करते हो तो एयर इनहेल करने की वजह से आपका लंग्स बड़ा हो जाता है, जिसके वजह से आपका डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट होकर नीचे चला जाता है। जब आप एयर इनहेल करते हो तो अब आपके लंग्स में ज्यादा हवा है और बाहर कम हवा है, तो लंग्स एक्सपांड हो जाते हैं और डायफ्राम क्या होता है, नीचे चला जाता है। The pressure inside the lungs is now lower than the pressure outside. मतलब अभी लंग्स में अपन ने हवा भर दिया है, तो अभी लंग्स के ऊपर जो प्रेशर था वो कम हो गया। मतलब जब सांस नहीं लेते हैं तो लंग्स पे प्रेशर आता है ना कि मेरे को हवा दो हवा दो, पर जब तुमने लंग्स को हवा दे दी तो अब लंग्स का प्रेशर कम हो गया और बाहर का प्रेशर बढ़ गया, क्योंकि बाहर हवा कम हो गई। प्रेशर मतलब कैसा होता है कि हवा चाहिए। अभी लंग्स के अंदर ज्यादा हवा है तो लंग्स का प्रेशर कम हो गया ना, उसको उसमें हमने हवा भर दी है। So now the pressure inside the lungs is more, ठीक है। So air gets pulled into the lungs. तो हम क्या करते हैं, एयर एयर को लंग्स के अंदर लेते हैं। डायफ्राम पुशेस डाउन, आपका डायफ्राम नीचे चला जाता है और आपका जो एब्डोमेन है वो एक्सपांड हो जाता है। मतलब आपका डायफ्राम नीचे जाता है और नीचे से पेट ऐसा बाहर आ जाता है। सब लोग सांस लो। जब आप सांस लेते हो तो आपका चेस्ट बाहर की तरफ आता है, आपका डायफ्राम नीचे की तरफ कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है और अंदर से लंग्स फूक जाते हैं। अब अंदर से लंग्स फूक गए तो उसके बीच में गैसियस एक्सचेंज चालू हो गया। ये देखो ऐसा प्रोसेस होता है। जब आप सांस लेते हो तो आपके लंग्स बड़े हो जाते हैं, जिसके वजह से डायफ्राम नीचे जाता है। जब आपका लंग्स फूक जाता है तो इसके अंदर ऐसा एक्सचेंज होता है, मतलब इधर से ऑक्सीजन आया, ये ऑक्सीजन लिया और बदले में CO2 दे दिया, ऑक्सीजन लिया और CO2 दे दिया। तो जब आप एक्सपिरेशन करते हो तो आप CO2 निकालते हो, जब आप इंस्पिरेशन करते हो तो हम ऑक्सीजन ले लेते हैं और एक्सपिरेशन करने के टाइम एक्स्ट्रा CO2 जो रहता है वो बाहर छोड़ देते हैं। तो देखो जब हम इंस्पिरेशन करते हैं तो अपना डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, नीचे चला जाता है। Now diaphragm relaxes and returns to the dome shape. तो एक्सपिरेशन के टाइम पे क्या होता है, आपका डायफ्राम नॉर्मल पोजीशन पे आ जाता है। See, rib cage returns to the original position. जब आप सांस छोड़ते हो तो आपका रिब केज वापस नॉर्मल हो जाता है, लंग्स वापस से छोटे हो जाते हैं, डायफ्राम नॉर्मल हो जाता है। अब लंग्स के अंदर का प्रेशर बढ़ गया फिर से कि अब उसको ज्यादा सांस चाहिए, so air is forced out. तो अब लंग्स में से एयर बाहर आ गई, उसकी वजह से उसका प्रेशर पड़ा ना। Yes everybody, diaphragm rises releasing the pressure on the abdominal contents. तो आपका डायफ्राम फिर से डोम शेप का हो जाता है and abdomen returns to the original position. So देखो क्या हो रहा है इधर पे, इंटरकोस्टल मसल्स का क्या रोल है, ध्यान से देखना। ये एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स है, ये इंटरनल इंटरकोस्टल मसल्स है। जब आप सांस लेते हो बेटा तो आपके ये एक्सटर्नल मसल्स और इंटरनल मसल्स भी तो कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होते हैं। जब आप सांस लेते हो और छोड़ते हो तो आपके एक्सटर्नल मसल्स और इंटरनल मसल्स के बीच में भी कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन होता है। जब आप सांस लेते हो तो ये मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होते हैं और ये मसल्स रिलैक्स होते हैं जब आप सांस लेते हो इंस्पिरेशन के टाइम पे, और एक्सपिरेशन के टाइम पे इसका उल्टा होता है। ये देखो दिखाती हूँ इधर पे क्या बोला मैंने, इंस्पिरेशन के टाइम पे एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स कॉन्ट्रैक्ट। ये देखो जब आप इंस्पिरेशन लेते हो तो एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स क्या हो जाते हैं, कॉन्ट्रैक्ट हो जाते हैं। इसका डिटेल वीडियो अगर देखना है तो आप डिटेल वाला लेक्चर जाके देख सकते हो, नहीं तो ऐप पे जो बच्चे वरदान 1.0 वाला बैच ले रहे हैं उनको डिटेल वाला लेक्चर्स ऑलरेडी फ्री में दिया गया है, तो आप वहां पे भी जाके ये वीडियो देख सकते हो। या फिर जब मैं इसको टॉपिक को डिटेल में पढ़ाऊंगी तभी आपको वापस एक बार समझा दूंगी कि ये एग्जैक्टली कैसे होता है। अभी ये वन शॉट है, इसको इतना डिटेल में नहीं समझा सकती, फिर भी मैं समझाने की कोशिश कर रही हूँ कि जब आप सांस लेते हो, जब आपका चेस्ट बाहर आता है तो ये बाहर के मसल्स कॉन्ट्रैक्ट हो जाते हैं। फिर जब आप सांस छोड़ते हो तो अंदर के मसल्स कॉन्ट्रैक्ट हो जाते हैं। जब आप सांस लेते हो तो एक्सटर्नल मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होते हैं। ये देखो आपने सांस ली, आप जब सांस ले रहे हो ये आपका नॉर्मल रिबकेज है, जब आप सांस लेते हो तो बाहर का रिबकेज छोटा हो जाता है, मतलब एक्सटर्नल मसल्स कॉन्ट्रैक्ट हो जाते हैं। जब आप सांस छोड़ते हो तो एक्सटर्नल मसल्स रिलैक्स होते हैं। सांस लो, सांस छोड़ो, सांस लो, सांस छोड़ो, इंस्पिरेशन कॉन्ट्रैक्शन, एक्सपिरेशन रिलैक्सेशन। मैं एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स की बात कर रही हूँ, ठीक है।
चलो, इंस्पिरेशन में CO2 का रोल होता है ना, अभी आगे वही बताती हूँ कि इंस्पिरेशन के टाइम पे CO2 क्या करता है। CO2 भी आपके गैस एक्सचेंज में हेल्प करता है, ठीक है। ओके, तो देखो इनहेलेशन किया, आपके नोज के थ्रू आपका एयर अंदर जाता है, फेरिंग्स और लैरिंग्स के थ्रू फिल्ट्रेशन होता है, ट्रैकिया में जाता है, ट्रैकिया से ब्रोंकियोल्स में जाता है, ब्रोंकियोल्स से एल्वियोलाई में। तो अब ये एल्वियोलाई में क्या एक्सचेंज होता है वो देखते हैं। तो ब्रीदिंग का प्रोसेस सबको I hope समझ में आया होगा। अब देखो इधर पे जो बच्चे ने पूछा है कि मैम इधर पे CO2 का रोल होता है कि नहीं होता है, तो वो मैं बता देती हूँ। एक्सटर्नल respiration आपका एल्वियोलाई में कैसे होता है, इसको हम बोलते हैं एक्सचेंज ऑफ गैसेस। तो ध्यान से देखना, इधर देखो, ये आपका एल्वियोलाई है, ये आपका ब्लड है। अभी इधर पे क्या दिखाई दे रहा है, जब आप सांस लेते हो, जब आप इनहेलेशन करते हो, <laughs> हाँ ये देखो, ये आपका लंग्स है, मतलब एल्वियोलाई। बहुत सुंदर सा डायग्राम है इधर पे। ये देखो, ये अपना एल्वियोलाई है। एल्वियोलाई जब एयर अंदर लेके आता है तो इसके पास ऑक्सीजन भी रहता है, CO2 भी रहता है। तो क्या करता है ये, ऑक्सीजन को ब्लड में देता है और CO2 को बाहर कर देता है। ऐसा क्यों होता है, ध्यान से सुनो, इधर पे बताती हूँ। ये देखो, ये आपका एल्वियोलाई है, इधर पे आपका ब्लड वेसल है, ठीक है। अभी एक चीज इधर पे आपको याद रखनी है कि गैस कैसे ट्रांसफर होता है। Gas always travels from high concentration to low concentration, high concentration to low concentration. अभी ध्यान से सुनो, ये अपना ब्लड वेसल है, ये ब्लड वेसल में CO2 ज्यादा है क्योंकि ये टिश्यू से यूज होके आया है। ये जो ब्लड वेसल है ये किधर से आया है, टिश्यू ने Respiration किया और respiration करके उसने CO2 बनाया है। Respiration करके उसने क्या किया है, CO2 बनाया है। ये देखो, अपन ने फर्स्ट स्लाइड में देखा था ना, जब हम respiration कर लेते हैं तो अपने को CO2 मिलता है। तो ये CO2 आपके टिश्यू से आता है। किधर से आता है ये CO2? अपने टिश्यू से आता है, ठीक है। ओके, तो हमने respiration किया, respiration करके हमने जो CO2 बना था वो CO2 अपने ब्लड वेसल को दे दिया। तो ब्लड वेसल में CO2 का लेवल ज्यादा है, थोड़ा थोड़ा ऑक्सीजन भी रहेगा पर CO2 का लेवल ज्यादा है। कितना CO2 रहता है ब्लड वेसल में? ब्लड वेसल में आपका कितना CO2 रहता है? अप्रोक्सीमेटली 45, 45 मिलीमीटर मर्क्यूरी। और कितना ऑक्सीजन रहता है? 40 मिलीमीटर मर्क्यूरी। मिलीमीटर मर्क्यूरी मतलब this is the unit of calculating your oxygen and CO2। ये गैस को कैलकुलेट करने का यूनिट है, ठीक है, मिलीमीटर मर्क्यूरी। तो आपके ब्लड वेसल में 45 CO2 है और 40 O2 है। अब ये लंग्स है, मतलब ये एल्वियोलाई है अपना, दिस इज अवर एल्वियोलाई, ठीक है। अभी ये एल्वियोलाई में जो एयर आ रही है, इस एयर में ऑक्सीजन भी है और CO2 भी है। इसमें ऑक्सीजन कितना है? बाहर से एयर में ऑक्सीजन की मात्रा ज्यादा है ना, क्योंकि ये ऑक्सीजन किधर से मिल रहा है? प्लांट से मिल रहा है, ठीक है। तो ऑक्सीजन कितना है बाहर की हवा में? 104 mmHg। और बाहर से थोड़ा सा अभी इतना प्रदूषण है तो हम CO2 भी एब्जॉर्ब करते हैं, तो CO2 कितना है बाहर एटमॉस्फेयर में? 40 mmHg। तो इधर देखो मैंने क्या बोला, गैस हमेशा कैसे ट्रांसपोर्ट होता है? High concentration to low concentration. तो CO2 का लेवल ज्यादा किधर है? फटाक से चैट बॉक्स में बताओ, ज्यादा CO2 किधर है? ब्लड वेसल में ज्यादा CO2 है या फिर आपके लंग्स में ज्यादा CO2 है? बताओ मुझे, ज्यादा CO2 किधर है? ब्लड वेसल में ज्यादा CO2 है या लंग्स में ज्यादा CO2 है? जल्दी से बताओ चैट बॉक्स में। यस, किसमें CO2 का लेवल ज्यादा है? ब्लड में ज्यादा CO2 का लेवल है, तो CO2 क्या होगा? ब्लड से लंग्स में जाएगा। तो ब्लड में CO2 ज्यादा है, इसीलिए CO2 ब्लड से लंग्स में जाता है, CO2 आउट। और ऑक्सीजन के साथ क्या होगा? उल्टा होगा, ऑक्सीजन लेवल लंग्स के पास ज्यादा है तो ऑक्सीजन लंग्स से अंदर आएगा। तो इस तरीके से ऑक्सीजन अंदर और CO2 बाहर, हम ऐसा करते हैं। So this is how your CO2 plays role in respiration. Is this clear everybody? बस इतना ही बताया है, सिर्फ इतना ही बताया। तो ये जो दो पैराग्राफ है, ये दोनों पैराग्राफ में चीजें इतनी बताई गई है कि जहां पे ज्यादा गैस कॉन्सेंट्रेशन होगा वहां से वो गैस लोअर कॉन्सेंट्रेशन की तरफ जाएगा। Is this clear everybody? Please give me a thumbs up in the chat box. जहां पे ज्यादा CO2 है वहां से वो कम CO2 की तरफ जाएगा, जिधर ज्यादा ऑक्सीजन है उधर से वो कम ऑक्सीजन की तरफ आएगा। Is this clear everybody? This is normal diffusion. ये नॉर्मल आपका डिफ्यूजन का प्रिंसिपल है। High concentration to low concentration चीजें फ्लो होती है। चैप्टर नंबर 6 में आपने ऑस्मोसिस डिफ्यूजन पढ़ा है। This is how your principle works of diffusion. High concentration से लो कॉन्सेंट्रेशन की तरफ पार्टिकल्स मूव करते हैं। This is the principle of diffusion. ठीक है, चलो ये चीज क्लियर है। This is very important for CET. Okay, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, नेक्स्ट CO2 out, O2 in, CO2 is out, O2 is in, ठीक है, ओके। अभी ये जो टेबल है ये बोर्ड्स वाले बच्चे छोड़ सकते हैं, सिर्फ ये सीईटी के लिए इंपॉर्टेंट है। बोर्ड्स में अगर आया भी इसमें से क्वेश्चन तो छोड़ देना ऑप्शन में, क्योंकि इतना सारा डिटेल्स याद रखने की जरूरत नहीं है जो अभी पढ़ रहे हैं। जो साल भर बच्चे पढ़ रहे हैं उनको तो ये याद हो गया होगा, जिन बच्चों की इस चैप्टर से फट जाती है उनके लिए बोल रही हूँ कि आप ये ऑप्शन में छोड़ सकते हो, सीईटी के लिए ये इंपॉर्टेंट है। तो इस टेबल में क्या क्या चीजें बताई गई है, आपके लंग का इंस्पिरेशन करने का कैपेसिटी बताया गया, एक्सपिरेशन करने का कैपेसिटी बताया गया है। नॉर्मल कंडीशन में अपना लंग्स कितना इंस्पिरेशन या एक्सपिरेशन करता है, 500 ml। इसका क्वेश्चन हमेशा मैच द फॉलोइंग के फॉर्म में आता है। तो नॉर्मल एक्सपिरेशन इंस्पिरेशन हम 500 ml कर सकते हैं एयर का। ज्यादा से ज्यादा आप कितना इंस्पिरेशन कर सकते हो, मैक्सिमम वॉल्यूम आप कितना अंदर ले सकते हो, 2000 टू 3000 ml। और ज्यादा से ज्यादा आप कितना एक्सपिरेशन कर सकते हो, कितनी सांस बाहर निकाल सकते हो, 1000 टू 1100 ml। Dead space मतलब क्या होता है, ये वो गैस होता है जो अपने नोज में और अपने पूरे रेस्पिरेटरी ट्रैक में प्रेजेंट होता है, पर ये यूज नहीं होता है respiration करने के लिए, जो कि होता है अप्रोक्सीमेटली 150 ml, ठीक है। रेसिडुअल वॉल्यूम मतलब क्या होता है, residual volume is the volume of air that remains in the lungs and the dead space even after maximum expiration. जब आप मैक्सिमम एक्सपिरेशन करते हो, देखो आपने 2000 ml inspiration किया और उसमें से आपने सिर्फ 1000 ml बाहर निकाला, तो बाकी का 1000 ml किधर गया, बाकी का 1000 ml आपके लंग्स में ही रह गया, उसको बोलते हैं रेसिडुअल वॉल्यूम। ये बाद में धीरे धीरे करके रिलीज हो जाता है। लंग कैपेसिटी का फॉर्मूला आपको पूछा जाता है। टोटल लंग कैपेसिटी मतलब क्या होता है, आप कितनी हवा अंदर रोक सकते हो, कितनी ज्यादा, जैसे पानी में जब स्विमिंग करने के लिए जाते हैं तो उधर पे टोटल लंग कैपेसिटी चेक किया जाता है कि आपका टोटल लंग कैपेसिटी कितना है। जो लोग स्मोक करते हैं उनका टोटल लंग कैपेसिटी बहुत कम होता है। तो टोटल लंग कैपेसिटी मतलब आप कितनी ज्यादा हवा अंदर रोक सकते हो। एंड what is vital, ये वैल्यू याद रखनी है। And what is vital capacity, it is maximum amount of air जो हम बाहर निकाल सकते हैं आफ्टर अ मैक्सिमम इंस्पिरेशन, मतलब कितनी सांस आप बाहर निकाल सकते हो total. It is the sum total of, इधर एस यू एम आएगा, it is the sum total of tidal volume, inspiratory reserve and expiratory reserve. देखो टाइडल वॉल्यूम मतलब 500, इंस्पिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम मतलब 2000 या 3000 ले लो, और एक्सपिरेटरी रिजर्व वॉल्यूम मतलब कि 1100। तो टोटल कितना हुआ 4600। तो ये वाइटल लंग कैपेसिटी का आपका फॉर्मूला है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट आता है अपना इंटरनल respiration. अभी ये जो टॉपिक है ये बहुत सारे बच्चे स्किप कर देते हैं, पर इसको स्किप मत करो। इसमें से आप क्या क्या याद रख सकते हो मैं आपको वो बताती हूँ। सबसे पहली चीज आपको ये याद रखना है कि इंटरनल respiration करने के लिए आपको ब्लड सेल्स और प्लाज्मा की मदद लगती है, ठीक है। प्लाज्मा मतलब क्या होता है? आपका जो सीरम वाला पार्ट है, मतलब आरबीसी को निकाल के जो भी पार्ट बचता है ब्लड का, उसको हम प्लाज्मा बोलते हैं। तो प्लाज्मा की मदद से हम कितना परसेंट ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट करते हैं, मतलब प्लाज्मा में क्या प्रेजेंट होता है? वाटर। वाटर में क्या प्रेजेंट है? ऑक्सीजन। तो प्लाज्मा की मदद से हम कितना परसेंट ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट करते हैं? Three percent. सबसे पहले तो ये क्वेश्चन सीईटी में आता है, इसको बोलते हैं डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन। इसको क्या बोलते हैं? डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन, ठीक है। अभी प्लाज्मा को हटा दो, सिर्फ आरबीसी से कितना परसेंट ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट होता है? 97%। देखो थ्री परसेंट ऑक्सीजन आपको कंपलसरी पानी से मिलता है, मतलब आपकी बॉडी में जो लिक्विड है उससे मिलता है, और बाकी का 97% ऑक्सीजन आपको आरबीसी से मिलता है। मतलब 100% ऑक्सीजन कभी अपने को मिलता ही नहीं है आरबीसी से। आरबीसी ज्यादा से ज्यादा 97% ऑक्सीजन देता है, बाकी का 3% ऑक्सीजन आपको कंपलसरी प्लाज्मा से मिलता है, ठीक है। और आरबीसी में भी कैसे ऑक्सीजन मिलता है? क्योंकि आरबीसी में क्या प्रेजेंट है? हीमोग्लोबिन। और हीमोग्लोबिन के पास क्या प्रेजेंट होते हैं? Iron molecules. ये आयरन मॉलिक्यूल्स क्या करते हैं? ऑक्सीजन एक्सेप्ट करते हैं, ठीक है। तो एक आरबीसी में, एक आरबीसी में कितने हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं? Approximately 260 million RBC, 260 million haemoglobin. कितने हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं? 260 मिलियन हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल्स। तो अब इंटरनल respiration के बारे में आपको कुछ कैरेक्टर्स याद होने चाहिए। अगर आप ये टॉपिक छोड़ रहे हो तो इसमें से सिर्फ ये चार पॉइंट्स कर लो बस, दैट्स it, ठीक है। तो देखो हीमोग्लोबिन क्या है अपना, ये अपना रेस्पिरेटरी कैरियर है, ये गैस कैरी करता है, इस ये ऑक्सीजन की तरफ अपना अफिनिटी दिखाता है, बट इसका सबसे ज्यादा अफिनिटी कार्बन मोनोऑक्साइड के लिए है। फिर कार्बन, पहले कार्बन मोनोऑक्साइड, फिर ऑक्सीजन, फिर carbon dioxide. So it has a high affinity for oxygen. जब ये हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन के साथ बाइंड करता है, देखो एक हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल में चार आयरन चेन्स होते हैं, वन टू थ्री फोर। तो one haemoglobin molecule can bind with four oxygen molecule. इस कंपाउंड को हम बोलते हैं ऑक्सी हीमोग्लोबिन, ठीक है। ये हीमोग्लोबिन जाके टिश्यू में ऑक्सीजन को रिलीज कर देता है। तो ये हीमोग्लोबिन किधर जाके सेपरेट हो जाता है? डिसोसिएट होना यानी कि ब्रेक हो जाना। हीमोग्लोबिन ने ऑक्सीजन लिया, किधर से लिया ये ऑक्सीजन? लंग्स से। ये ऑक्सीजन किधर से आ रहा है? लंग्स से। और ये किसको जाके दे रहा है? टिश्यू को, ठीक है। तो ये ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन किधर जाके ब्रेक हो जाता है? टिश्यू में। लेकिन टिश्यू को कभी भी ऑक्सीजन पूरा हंड्रेड परसेंट मिलता है क्या? नहीं, hundred percent saturation is rare. Why? Because three percent oxygen उसको प्लाज्मा से मिल रहा है, ठीक है। ज्यादा से ज्यादा कितना ऑक्सीजन मिल सकता है अपने को हीमोग्लोबिन की मदद से? 97%। कितना मिल सकता है? 97%, क्योंकि 3% ब्लड प्लाज्मा से मिलता है, बाकी का 97% हीमोग्लोबिन लाके दे सकता है। सैचुरेशन मतलब क्या होता है कि कितना हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल है और कितना ऑक्सीजन है। जितना हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल है अगर उतना ऑक्सीजन रहेगा तो उसको सैचुरेशन लेवल बोलते हैं, ठीक है। Degree of saturation decreases with drop in PPO2। Obvious सी बात है, अगर आप पहाड़ की ऊंचाई पे जा रहे हो तो वहां पे ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, तो अगर आपके एनवायरनमेंट में ऑक्सीजन कम है तो ऑब्वियसली आपके टिश्यू को भी ऑक्सीजन कम मिलेगा। तो आपका सैचुरेशन कब डिक्रीज होता है? जब आपके पास ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। पीपी मतलब क्या होता है? पार्शियल प्रेशर। मैंने बताया कि पार्शियल प्रेशर का मतलब क्या होता है। एयर में बहुत सारे गैसेस प्रेजेंट होते हैं, उसमें से हम सिर्फ दो गैसेस की स्टडी करते हैं, CO2 और ऑक्सीजन। तो हम यहाँ पे पार्शियलिटी कर रहे हैं, इसीलिए इन गैसेस के प्रेशर को पार्शियल प्रेशर बोलते हैं। तो आपका धीरे धीरे करके जैसे जैसे ऑक्सीजन कम होते जाएगा वैसे वैसे आपके बॉडी का सैचुरेशन लेवल भी कम होते जाएगा। और ज्यादा से ज्यादा at 30 mm Hg of PPO2 only 50% saturation can be maintained. मतलब देखो अभी कोरोना की वजह से आपने देखा होगा कि ऑक्सीजन लेवल चेक करो, ऑक्सीजन लेवल चेक करो, ऑक्सीजन ड्रॉप हो गया तो फिर इंसान की डेथ हो रही थी। तो ये वही लेवल है, डिग्री ऑफ सैचुरेशन, ये ऑक्सीजन लेवल है। तो आपका 30 mm Hg जो है ये आपकी बॉडी को सिर्फ जिंदा रख सकता है, मतलब it is just the border line level of oxygen. इससे नीचे अगर गया तो डेफिनेटली आपकी डेथ कंफर्म है, ठीक है। अब देखो ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व क्या होता है, इसको हम बोर इफेक्ट भी बोलते हैं। क्या होता है इसमें, आपका जो ऑक्सी हीमोग्लोबिन कर्व है ये आपको सिग्मोइड शिफ्ट दिखाता है, मतलब ये राइट साइड की तरफ शिफ्ट होता है। ध्यान से सुनना, बोर की स्पेलिंग में आर वर्ड आता है, मतलब ये ग्राफ राइट साइड की तरफ जा रहा है। ये ग्राफ राइट साइड की तरफ कब जाता है, इधर देखो, ये आपका लंग्स है और इस साइड में आपका टिश्यू है। टिश्यू ने respiration किया, मतलब उसने अपना फूड का ब्रेकडाउन किया, पूरा ऑक्सीजन उसने यूज कर लिया, तो अब ये क्या रिलीज कर रहा है, CO2 कर रहा है। तो आपके टिश्यू में किसका कॉन्सेंट्रेशन बढ़ते जा रहा है, CO2 बढ़ते जा रहा है। तो बोर इफेक्ट कब देखने को मिलता है, जब आपका CO2 का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ता है। ये CO2 क्या करेगा, ये CO2 आपके वाटर के साथ रिएक्ट करके कार्बन कार्बोनिक एसिड बनाता है। क्या बनाता है, carbonic acid. This carbonic acid is poisonous. तो इसके वजह से ये एसिड है, एसिड है मतलब पीएच क्या हो रहा है आपका, लो हो रहा है, सिक्स सेवन के नीचे जा रहा है। और ब्लड का नॉर्मल पीएच क्या है, <clears throat> ब्लड का नॉर्मल पीएच क्या है, 7.4। तो अगर 7.4 से ये पीएच धीरे धीरे करके नीचे जाएगा तो आपके एंजाइम एक्टिविटी चेंज हो जाएगी, आपकी एंजाइम्स एक्टिविटी के ऊपर खतरा आ जाएगा। तो देखो क्या होता है, जब आपके टिश्यू में respiration होता है तो CO2 बनता है। ये CO2 water के साथ रिएक्ट करके कार्बोनिक एसिड बनाता है। कार्बोनिक एसिड की वजह से आपका पीएच लो हो जाता है। पीएच जैसे ही लो होगा उसके वजह से एंजाइम एक्टिविटी चेंज हो जाएगी, जिसकी वजह से आपकी बॉडी रिएक्ट करना चालू करेगी और आपकी बॉडी एकदम से गर्म होना चालू हो जाती है। मतलब जब आपकी बॉडी में डिहाइड्रेशन हो जाता है या आपकी बॉडी में पानी की कमी हो जाती है तो एकदम से बॉडी गर्म हो जाता है, पसीना पसीना हो जाते हैं। तो that is the temperature gets affected, क्योंकि एंजाइम एक्टिविटी चेंज हो गई तो बॉडी में केमिकल रिएक्शन स्टार्ट हो जाते हैं। और इसी के लिए आपकी बॉडी क्या करती है, जल्दी जल्दी और ज्यादा ग्लूकोज ब्रेकडाउन करती है, क्योंकि जब आपके बॉडी का टेम्परेचर बढ़ता है तो आपके बॉडी के जो हेल्दी सेल्स है वो हेल्दी सेल्स डैमेज होने लग जाते हैं, तो उनको प्रोटेक्ट करने के लिए हमको ग्लूकोज चाहिए, तो अपनी बॉडी एक्स्ट्रा ग्लूकोज ब्रेक डाउन करने लग जाती है, जिसकी वजह से आपका ग्लूकोज का प्रोडक्शन फास्ट हो जाता है। बट याद रखो ऑक्सीजन पहले से कम है, तुम अगर बॉडी को और काम करने बोलोगे तो और ऑक्सीजन कम होते जाएगा। तो जब ये तीन कंडीशन हो जाता है तो इसके वजह से अब अपने को ऑक्सीजन चाहिए। तो अब क्या होता है, हमारा जो सेल था, इधर देखो, इधर CO2 form हुआ ना, इधर CO2 form हुआ, मतलब हीमोग्लोबिन के पास क्या था, CO2 था। तो अब ये CO2 आपके लंग्स की तरफ शिफ्ट होता है और ये लंग्स को CO2 फेंक के देता है और लंग्स से बदले में ऑक्सीजन ले लेता है। तो ये है आपका बोर इफेक्ट, मतलब ये तीन कंडीशंस की वजह से आपका ग्राफ राइट साइड में शिफ्ट होता है, इसको हम बोलते हैं बोर इफेक्ट। ठीक है, अब जब इसने ऑक्सीजन ले लिया तो अब ये ऑक्सीजन लेके वापस से किसके पास जाएगा, टिश्यू के पास जाएगा। किसके पास जाएगा, टिश्यू के पास। जब ये टिश्यू को ऑक्सीजन दे देगा तो वापस से क्या हो जाएगा, टिश्यू का पीएच नॉर्मल लेवल पे हो जाएगा, क्योंकि कार्बोनिक एसिड ब्रेक हो जाएगी, क्योंकि CO2 चला गया ना बाहर, CO2 बाहर चला गया तो कार्बोनिक एसिड ब्रेक हो जाएगी, तो आपका पीएच नॉर्मल लेवल पे हो जाएगा, एंजाइम्स फिर से नॉर्मल लेवल पे हो जाएँगे, तो टेम्परेचर भी शांत हो जाएगा और आपका शुगर प्रोडक्शन भी वापस बैलेंस हो जाएगा। तो जब आपका ऑक्सीजन लेफ्ट साइड में आता है तो आपका जब ग्राफ लेफ्ट साइड में शिफ्ट होता है, इसको बोलते हैं हेल्डेन इफेक्ट। ये आप कैसे याद रखोगे, हेल्डेन की स्पेलिंग में एल आता है, एल मतलब लेफ्ट, तो इसमें आपका जो O2 है वो हीमोग्लोबिन लेके आता है और CO2 lungs को दे देता है। तो आपका ग्राफ राइट साइड कब जाता है, ये तीन कंडीशंस में लेफ्ट साइड कब आता है, जब उसको ऑक्सीजन मिल मिल जाता है। So this is your Bohr effect, R for right, this is your Haldane effect, L for left. ठीक है, इज दिस क्लियर एवरीबॉडी? चलो आगे बढ़े, ठीक है, ओके आगे बढ़ते हैं। अभी कार्बन मोनोऑक्साइड पॉइजनिंग क्या होता है? कार्बन मोनोऑक्साइड पॉइजनिंग में आपका जो हीमोग्लोबिन है, ये हीमोग्लोबिन सबसे ज्यादा एफिनिटी कार्बन मोनोऑक्साइड की तरफ दिखाता है। कार्बन मोनोऑक्साइड जब अपने सेल्स के साथ बाइंड करते हैं तो वो सेल्यूलर respiration को स्टॉप कर देते हैं। respiration अगर स्टॉप हो जाएगा तो अपने को एटीपी नहीं मिलेगा, एटीपी नहीं मिलेगा तो धीरे धीरे करके आपके बॉडी का जो मल्टीपल ऑर्गन्स है वो फेल होना स्टार्ट हो जाता है। इसीलिए जब कहीं भी ज्यादा आग लगती है, धुआँ निकलता है, तो आपको बोला जाता है कि कपड़े को गीला करो और अपने मुंह में ढको। मुंह को ढकना जरूरी है क्योंकि अगर respiration आपके मुंह से और नाक से वो गैस कर, अंदर चला गया, कार्बन मोनोऑक्साइड का गैस अंदर चला गया, तो आपको चक्कर आ जाएगी क्योंकि आपकी बॉडी में कार्बन मोनोऑक्साइड जा चुका है, जिसकी वजह से आपका respiration प्रोसेस स्टॉप हो चुका है। ठीक है, तो देखो हीमोग्लोबिन का सबसे ज्यादा अफिनिटी कार्बन मोनोऑक्साइड के लिए होता है। कितना अफिनिटी होता है? 250 टाइम्स। और फिर अगर समझो कार्बन मोनोऑक्साइड नहीं है तो इसका अफिनिटी ऑक्सीजन के लिए होगा या फिर ये CO2 के साथ भी कॉम्पीट करता है। मतलब हीमोग्लोबिन को खराब चीज ज्यादा अच्छी लगती है और अच्छी चीज खराब लगती है। हीमोग्लोबिन को कार्बन मोनोऑक्साइड, जैसे आप लोग को बोला जाए ना ये मत करो तो आप वही करते हो, वैसे हीमोग्लोबिन कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ ही जाके बाइंड होगा, और अगर कार्बन मोनोऑक्साइड नहीं है तो फिर वो ऑक्सीजन या CO2 के साथ बाइंड करता है। ऑक्सीजन के साथ कभी-कभी उसका एफिनिटी ज्यादा होता है, कभी-कभी CO2 के साथ एफिनिटी ज्यादा होता है, ठीक है। ओके, देखो इधर दिया है, while working with car engine, uh, in a closed garage, John को अचानक से चक्कर आ गई। तो ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि गैराज बंद था, प्रॉपर वेंटिलेशन नहीं था, हवा नहीं आ रही थी अंदर, और वो कार इंजन के साथ काम कर रहा था। कार इंजन से कार्बन मोनोऑक्साइड रिलीज हो रहा था, जिसके वजह से उसका कार्बन मोनोऑक्साइड पॉइजनिंग हो गया। मतलब धीरे धीरे करके उसकी बॉडी का respiration प्रोसेस स्टॉप हो गया, जिसके वजह से उसको चक्कर आ गई, ठीक है। चलो इस क्वेश्चन का आंसर दो। यस, इसमें से आपको तीन मार्क्स के क्वेश्चन आ सकते हैं। टोटल ऑक्सीजन में से कितना ऑक्सीजन डिसॉल्व स्टेट में ट्रांसपोर्ट होता है, तो इसका आंसर मैंने बोला ऑप्शन नंबर थ्री, मतलब ये आंसर थ्री आएगा, डिसॉल्व मतलब वाटर के फॉर्म में, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट चैप्टर्स कब होंगे उसके लिए कम्युनिटी पोस्ट चेक कर लेना, कौन सा चैप्टर का वन शॉट कभी होने वाला है वो हम कम्युनिटी पोस्ट पे अपलोड करते हैं, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, main function of the C shaped cartilage. C shaped cartilage का मेन फंक्शन क्या होता है? To prevent the collapse of trachea. ये अपने ट्रैकिया को कोलैप्स होने से बचाता है ये, ठीक है। सॉरी ये नहीं, ये आएगा option number C, this. Next question, lungs are enclosed by, lungs के बाहर कौन सी मेम्ब्रेन होती है? कार्डियम मतलब हार्ट, तो ये तो नहीं आएगा। पेरिटोनियम मतलब एब्डोमेन, ये भी नहीं आएगा। मेसेथमॉइड कार्टिलेज ये नोज में प्रेजेंट होता है, तो बचा क्या? Option number B. Okay, चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, ड्यूरिंग respiration, जब आप इंस्पिरेशन करते हो तो क्या होता है, आपकी चेस्ट बाहर की तरफ आती है और ऊपर की तरफ आती है। करो सब लोग इंस्पिरेशन, During inspiration the chest moves outward and upward. Chest कहाँ पे आता है? बाहर और ऊपर की तरफ आता है। देखो ऐसे क्वेश्चंस 2023 के जो पीवाईक्यू क्वेश्चंस है ना, इसका मॉक टेस्ट हमने ऑलरेडी ऐप पे दिया हुआ है। तो अगर आपको डायरेक्ट सीईटी में जैसा क्वेश्चन आता है, सीईटी पैटर्न में कंप्यूटर का जो टेस्ट टेस्ट होता है, वैसा अगर आपको मॉक टेस्ट अपीयर करना है तो आप वरदान 1.0 बैच ले सकते हो। क्योंकि मतलब ये मैं बार बार एडवर्टाइजमेंट नहीं कर रही हूँ, पर मैं आपको एक याद, मुझे जैसे जैसे याद आते जाता है मैं वैसे वैसे बताती हूँ कि वरदान 1.0 में आपको डायरेक्ट मॉक टेस्ट दिए रहते हैं, तो उससे कैसे आपको पैटर्न समझ में आता है कि एमसीक्यू कैसे सिलेक्ट करते हैं, ठीक है, और कैसे क्वेश्चन आता है, उस टाइम पे क्या फीलिंग होती है, मल्टीपल आप मल्टीपल टाइम्स अटेम्प्ट कर सकते हो, ठीक है। Okay, so during inspiration sternum बाहर की तरफ और ऊपर की तरफ मूव होता है। The condition for diffusion of oxygen, आपको ऑक्सीजन टिश्यू के पास कब आता है? जब टिश्यू के पास ऑक्सीजन का लेवल कम हो जाएगा, जब हीमोग्लोबिन ज्यादा ऑक्सीजन नहीं पकड़ पाएगा, और जब आपके ब्लड में टिश्यू CO2 का लेवल हाई हो जाएगा। तो ये तीनों कंडीशन में हमको ऑक्सीजन की जरूरत पड़ेगी, right. So all of the above. Haemoglobin ज्यादा किसकी तरफ अट्रैक्ट होता है और कितना परसेंट बताओ, अफिनिटी ऑफ हीमोग्लोबिन। चलो, सो हीमोग्लोबिन की अफिनिटी कार्बन मोनोऑक्साइड के लिए कितनी है? 250। ओके, नेक्स्ट आता है ट्रांसपोर्ट ऑफ CO2। अभी तक हम इंटरनल respiration देख रहे हैं, हमने ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट पढ़ा, अब CO2 का ट्रांसपोर्ट पढ़ते हैं। तो इधर पे भी देखो, आपके प्लाज्मा के थ्रू, मतलब आपके वाटर के थ्रू 7% ऑक्सीजन CO2 transport होता है, बाकी का 70% आपके आरबीसी की मदद से ट्रांसपोर्ट होता है, यानी कि आपके बाइकार्बोनेट आयंस के फॉर्म में। किसके फॉर्म में? बाइकार्बोनेट आयंस के फॉर्म में। तो इधर देखो, आपका CO2 जब वाटर के साथ मिलता है तो ये क्या बनाता है? कार्बोनिक एसिड। और ये कार्बोनिक एसिड अनस्टेबल है, अनस्टेबल होने की वजह से ये ब्रेक हो जाता है और CO2 evaporate हो जाता है। लेकिन ये बहुत स्लो प्रोसेस है, इसको अगर मुझे फास्ट करना है तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, ये देखो, ये आपके प्लाज्मा में हो रहा है, it is a very slow process. Same process मेरे ब्लड सेल में भी होगा, सी सेम प्रोसेस मेरे आरबीसी के अंदर होगा, लेकिन ये प्रोसेस एक्सट्रीमली फास्ट होगा। ऐसा क्यों? क्योंकि आरबीसी के पास एक स्पेशल एंजाइम प्रेजेंट होती है, कार्बोनिक एनहाइड्रेज। ये कार्बोनिक एनहाइड्रेज क्या करती है, इससे बहुत ज्यादा फास्ट रिएक्शन दिखाती है, जिसके वजह से आपका जल्दी जल्दी कार्बोनिक एनहाइड्रेज, कार्बोनिक एसिड बनता है। ये कार्बोनिक एसिड अनस्टेबल एसिड है, अनस्टेबल होने की वजह से ये क्या हो जाता है, ये स्प्लिट हो जाता है into your carbonate ion and H plus ion. और ये जो कार्बोनेट आयन है ये आरबीसी के अंदर ज्यादा टाइम तक नहीं रह सकता, तो ये बाहर चला जाता है, आरबीसी के बाहर चला जाता है, और ये जाके बाहर आपके ब्लड में जो सॉल्ट प्रेजेंट होते हैं ना, अपने ब्लड में बहुत सारे सॉल्ट प्रेजेंट होते हैं, KCl प्रेजेंट होता है, NaCl प्रेजेंट होता है, तो ये Cl के साथ जाके बाइंड कर देता है। ये HCO3 जब बाहर आता है, सॉरी Cl के साथ नहीं, Na के साथ ये बाइंड हो जाता है, हाँ ये Na के साथ बाइंड हो जाता है HCO3, ठीक है, ये माइनस है, Na प्लस है, तो ऐसे इनके बीच में रिएक्शन होता है। और ये जो क्लोराइड बच गया, ये क्लोराइड अंदर आ जाता है, तो इसको बोलते हैं क्लोराइड शिफ्ट या हैमबर्गर फिनोमिनन। क्या बोलते हैं इसको हम? क्लोराइड शिफ्ट या हैमबर्गर फिनोमिनन। मतलब जब आपका HCO3 बाहर जाता है तो क्लोराइड अंदर आता है, क्योंकि अंदर क्या हो गया, अंदर आपका H अकेला है, अंदर ये H अकेला है, प्लस है, तो ये क्लोराइड को अंदर ले लेगा, Cl अंदर ले लेगा, प्लस माइनस बैलेंस हो जाएगा। अभी इधर पे एक चीज देखो, यहाँ पे हम ऑक्सीजन को रिलीज करते हैं, ये आपका टिश्यू है, टिश्यू के पास ऑक्सीजन हमेशा रिलीज होता है, तो इधर पे ये टाइटल गलत है, यहाँ पे रिलीज आना चाहिए, oxygen release and carbon dioxide pickup. आप टिश्यू को कार्बन डाइऑक्साइड से, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड को टिश्यू से पिक करते हो और ऑक्सीजन को टिश्यू में रिलीज करते हो। तो ध्यान से देखो, फिर से बताती हूँ। आपका जो CO2 है वो वाटर के साथ रिएक्ट करके कार्बोनिक एसिड बनाता है। ये कार्बोनिक एसिड बहुत ही ज्यादा अनस्टेबल कंपाउंड है, जिसकी वजह से ये जल्दी से स्प्लिट हो जाता है। पर अगर हम सिर्फ प्लाज्मा के ऊपर डिपेंडेंट रहेंगे तो ये प्रोसेस बहुत ज्यादा स्लो होता है, इसीलिए हमको आरबीसी की जरूरत पड़ती है। आरबीसी के अंदर एक स्पेशल एंजाइम है कार्बोनिक एनहाइड्रेज, ये एंजाइम सीईटी में पूछी जाती है। ये एनहाइड्रेज एंजाइम क्या करता है, ये रिएक्शन फास्ट करके कार्बोनिक एसिड बनाता है। कार्बोनिक एसिड अनस्टेबल है तो ये एसिड स्प्लिट हो जाएगा। जैसे ही एसिड स्प्लिट होगा तो आपका ये जो कार्बोनेट आयन बना है, ये कार्बोनेट आयन आरबीसी के बाहर चला जाएगा। आपके प्लाज्मा में बहुत सारे सॉल्ट प्रेजेंट होते हैं, KCl, NaCl, तो ये आपका जो HCO3 है ये दूसरे सॉल्ट के साथ मिक्स हो जाएगा, मेटल के साथ, और आपका जो भी क्लोराइड आयन बचेगा वो क्लोराइड आयन आरबीसी के अंदर आ जाता है, उसको बोलते हैं क्लोराइड शिफ्ट या हैमबर्गर फिनोमिनन। तो इधर पे देखो, आपके आरबीसी में कार्बोनिक एनहाइड्रेज है, कार्बोनिक एनहाइड्रेज को एक्टिवेट करने के लिए हमारे पास जिंक होता है। कार्बोनिक एनहाइड्रेज की मदद से हमारा आरबीसी क्या करता है, कार्बोनिक एसिड बनाता है। Carbonic anhydrase enzyme is found in RBC, it is not found in plasma. और कार्बोनिक एसिड का फॉर्मेशन आरबीसी में बहुत ज्यादा फास्ट है एज कंपेयर टू प्लाज्मा। जब आपका कार्बोनिक एसिड अनस्टेबल कंपाउंड है, अनस्टेबल होने की वजह से ये फटाक से स्प्लिट हो जाता है एंड दस, और ये किसके प्रेजेंस में स्प्लिट होता है, कार्बोनिक एनहाइड्रेज के प्रेजेंस में स्प्लिट होता है। This is CET question. बनता भी कार्बोनिक एनहाइड्रेज के प्रेजेंस में है और स्प्लिट भी कार्बोनिक एनहाइड्रेज के प्रेजेंस में ही होता है। मतलब ये एंजाइम बहुत ही ज्यादा दुष्ट एंजाइम है, ये कार्बोनिक एसिड बनाती भी है और स्प्लिट भी कर देती है। और जैसे ये स्प्लिट होता है तो इसमें का जो HCO3 माइनस है ये बाहर चला जाता है, it moves out of the आरबीसी, जिसकी वजह से आपके आरबीसी के अंदर इम्बैलेंस हो जाता है, जिसकी वजह से हम क्लोराइड को अंदर ले लेते हैं। जब आप क्लोराइड आयन को अंदर लेते हो तो उसको बोलते हैं क्लोराइड शिफ्ट या हैमबर्गर फिनोमिनन। इसका डेफिनेशन आपको बोर्ड्स में पूछा जाता है। अपना टारगेट क्या है कि CO2 को बॉडी के बाहर फेंकना है। CO2 को बॉडी के बाहर फेंकने के लिए पहले उसको अलग अलग केमिकल फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ता है। ये देखो आपका CO2 आया, ये देखो CO2 आया, ये CO2 carbonic acid बनाता है, कार्बोनिक एसिड स्प्लिट हो जाता है जिसमें से HCO3 minus बाहर आ जाता है और ये बाइकार्बोनेट आयन बन जाता है, और आपका जो आरबीसी है वो आरबीसी अंदर चला जाता है और बाकी का CO2 haemoglobin जो है वो एक्सक्रीट करने में हेल्प करता है। तो देखो आपका HCO3 bicarbonate बन गया, ठीक है, और आपका जो अंदर जो अंदर H plus था, ये H plus Cl के साथ अगर बाइंड हो जाएगा तो फिर से एसिड बन जाएगा। एसिड बन गया तो ब्लड का पीएच फिर से लो हो जाएगा, जिसके वजह से क्या होगा, आपके एंजाइम एक्टिविटी फिर से चेंज हो जाएगी। तो जब आप क्लोराइड को अंदर लाते हो, क्लोराइड अंदर लाने से पहले ही हमारे आरबीसी में 260 मिलियन हीमोग्लोबिन है। आरबीसी में कितने हीमोग्लोबिन है? 260 मिलियन हीमोग्लोबिन है। तो उसमें से एक हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल फटाक से अपने H plus के साथ बाइंड हो जाता है। ये देखो हमारे पास बहुत सारे हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल्स हैं, तो हमारा जो हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल है, ये हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल क्या करता है, इधर देखो, हाँ, आप लंग्स से, ये आपका लंग्स है, आप लंग्स से जब ऑक्सीजन लेके आते हो तो ब्लड में आप ऑक्सीजन छोड़ देते हो और जो हीमोग्लोबिन है वो खाली हो जाता है। तो ये हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल फटाक से इस हाइड्रोजन के साथ बाइंड हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमको मिलता है रिड्यूस्ड हीमोग्लोबिन। क्या मिलता है इधर पे हमको? Reduced haemoglobin. रिड्यूस्ड क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसका रिडक्शन हो गया ना, केमिस्ट्री में आपने पढ़ा है एडिशन ऑफ हाइड्रोजन म्हणजे रिडक्शन, ठीक है। एडिशन ऑफ हाइड्रोजन मतलब क्या होता है? रिडक्शन। ओके, आगे बढ़ते हैं। हाँ, सो आपका इतना सारा हीमोग्लोबिन प्रेजेंट है तो उसमें से एक हीमोग्लोबिन हाइड्रोजन के साथ बाइंड हो जाता है ताकि ये क्लोराइड इस हाइड्रोजन के साथ बाइंड ना हो। और फिर जब इसको ज्यादा ऑक्सीजन मिलेगा तो ये फिर से हीमोग्लोबिन अलग हो जाएगा, ये फिर से हीमोग्लोबिन स्प्लिट हो जाएगा, ये ऑक्सीजन के साथ जाके बाइंड हो जाएगा और आपका हाइड्रोजन सेपरेट हो जाएगा। अब ये हाइड्रोजन जाके फटाक से क्या करने वाला है, आपका जो कार्बोनेट आयन है, बाहर जो कार्बोनेट आयन बना था, ये कार्बोनेट आयन उसी आरबीसी के अंदर फिर से आएगा, फिर से ये कार्बोनिक एसिड बनाएगा और फिर से ये कन्वर्ट हो जाएगा CO2 और O2 में, और ये CO2 body के बाहर चला जाएगा। मतलब CO2 को निकालने के लिए पहले हमको उसको कार्बोनिक एसिड में बनाना पड़ता है, फिर उसी कार्बोनिक एसिड को हम ब्रेक करके CO2 को बाहर भेज देते हैं। यहाँ पे हम CO2 को टिश्यू से लेकर आ रहे थे, यहाँ पे हम CO2 को लंग्स में दे रहे हैं। टिश्यू से लाया, लंग्स को दिया, टिश्यू से लाया, लंग्स को दिया। देखो टिश्यू से CO2 को लेकर आया और लंग्स को दे दिया, टिश्यू से लेकर आया और लंग्स को दे दिया। तो ये टिश्यू से लंग्स तक का प्रोसेस है। पहले कार्बोनिक एसिड बनाओ फिर ब्रेक करो, बनाओ फिर ब्रेक करो, बनाओ फिर ब्रेक करो। इसमें हम सॉल्ट का यूज करते हैं, ठीक है। <clears throat> तो इधर देखो आपको रिड्यूस्ड हीमोग्लोबिन मिल जाता है। अभी यहाँ पे आपके लंग्स के पास CO2 का लेवल कम है और ब्लड के पास CO2 का लेवल ज्यादा है, तो CO2 goes from high concentration to low concentration. तो लंग्स में लो प्रेशर है और ब्लड में हाई प्रेशर है, तो ब्लड का CO2 बाहर चला जाता है लंग्स में। तो इस तरीके से आपका CO2 is kicked out of the body. और लास्ट आता है by RBC, red blood cells की मदद से आपका जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो आपके हीमोग्लोबिन के अमीनो ग्रुप के साथ बाइंड होता है। Haemoglobin is a protein, haemoglobin is a protein molecule. Protein किससे बनता है? अमीनो एसिड से बनता है। अमीनो एसिड का स्ट्रक्चर कैसा होता है? इसके पास एक कार्बोनिक कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप होता है, एक अमीनो टर्मिनल होता है, एक एच ग्रुप होता है, एक आर ग्रुप. इसको बोलते हैं एन टर्मिनल, इसको बोलते हैं सी टर्मिनल। तो अगर आपका CO2 N terminal के साथ बाइंड हुआ तो उसको बोलते हैं कार्ब अमीनो हीमोग्लोबिन। क्या बोलते हैं? Carb amino haemoglobin. और अगर आपका CO2 COH के साथ बाइंड हुआ तो उसको बोलेंगे कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन, ठीक है। तो यहाँ पे आपका CO2 amino group के साथ बाइंड होता है और ये सीधा आपके लंग्स में जाके बाहर चला जाता है। So this is how your respiration takes place, internal respiration takes place, ठीक है। लास्ट आता है सेलुलर respiration, मतलब सेल के अंदर कैसे मगजमारी करते हैं। ये सीईटी क्वेश्चन है। आपने ऑक्सीडेशन किया, ऑक्सीडेशन करके आपने CO2 remove किया। जब आप CO2 remove करते हो तो आपको एटीपी मॉलिक्यूल मिलता है। एक एटीपी मॉलिक्यूल बनाने के लिए कितनी एनर्जी यूज होती है? 7.3 किलो कैलोरीज। मतलब अगर आप एक एटीपी मॉलिक्यूल ब्रेक डाउन करोगे तो आपको इतना एनर्जी मिलता है, ठीक है। काउंट कर लो ना, इधर पे अपने को 38 एटीपी मिलता है, 38 इंटू सेवन पॉइंट थ्री कितना होगा बताओ? 38 इंटू सेवन पॉइंट थ्री कितना आ रहा है इधर पे? 686 किलो कैलोरीज आ रहा है। ये कितना है? 7.3। नहीं नहीं, ये नहीं आएगा, ये नहीं, ये देखो, ये चीज याद रखो, फालतू अपन कॉम्प्लिकेट नहीं करते हैं। ये चीज याद रखो कि एक एटीपी मॉलिक्यूल बनाने के लिए you need 7.3 kilo calories of energy, और जब आप ऑक्सीडेशन करते हो, वन ग्लूकोज मॉलिक्यूल ब्रेक डाउन करते हो तो आपको इधर पे 686 किलो कैलोरीज मिलता है। 686 डिवाइड बाय ठीक है, जाने दो, वो कॉम्प्लिकेशन में नहीं जाते हैं। इतना याद रखो कि आप जब respiration करते हो, फूड को ब्रेक डाउन करते हो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में, तो you get your ATP molecules. This is ATP molecule. और एक एटीपी बनाने के लिए अपने को कितना एनर्जी चाहिए? 7.3 किलो कैलोरीज का एनर्जी चाहिए। कितना एनर्जी चाहिए? 7.3 किलो कैलोरीज। तो एक एटीपी को ब्रेक डाउन, अब ये कैलकुलेशन कर ही लेते हैं, दिमाग में आया है तो। 38 एटीपी मॉलिक्यूल्स से हमको 686 किलो कैलोरीज मिलता है। तो एक एटीपी से कितना किलो कैलोरी मिलेगा? ये इसके साथ मल्टीप्लाई करो, ये इसके साथ मल्टीप्लाई करो। X into thirty eight is equals to six eighty six into one, therefore x is equals to six eighty six upon thirty eight. कितना आएगा इसका आंसर? 18.05। तो वन एटीपी मॉलिक्यूल से आपको कितना एनर्जी मिल रहा है? 18.05। हाँ, ये पूछते नहीं है, मेरे दिमाग में ऐसे ही कीड़ा आया तो मैंने करने बोला। This is not asked in exam. एक एटीपी मॉलिक्यूल ब्रेक डाउन करेंगे तो we get this much of energy. तो एक एटीपी मॉलिक्यूल बनाने के लिए इतना एनर्जी चाहिए। ये ट्राइफॉस्फेट है ना, ये देखो ये तीन फॉस्फेट से बना है। तो 18 को 3 से डिवाइड करो, 3 वन ज़ा 3, 3 टू ज़ा 6, 3 थ्री ज़ा 9, 3 फोर ज़ा 12, 3 फाइव ज़ा 15, 3 सिक्स ज़ा 18। तो एक फॉस्फोरस के पास, one phosphorus has approximately 6 kilo calories of energy. ये कैलकुलेशन इंपॉर्टेंट नहीं है, ये तुमको कहीं नहीं पूछेंगे ना सीईटी में पूछेंगे ना बोर्ड्स में पूछेंगे। मैं सिर्फ तुमको ये ऐसे ही मेरे दिमाग में आया इसीलिए बता रही हूँ भाई, तुम लोग नहीं तो फिर से मेरा मैथमेटिक्स कैलकुलेट करने लग जाओगे कि मैडम को मैथमेटिक्स नहीं आता है। तो ये मैं ऐसे रैंडम आपको कैलकुलेशन करके बता रही थी कि एक एटीपी मॉलिक्यूल ब्रेकडाउन होता है तो अपने को इतना एनर्जी मिलता है, वो भूल जाओ, ये याद रखो। एक एटीपी मॉलिक्यूल बनाने के लिए कितना एनर्जी चाहिए? अप्रोक्सीमेटली 7 किलो कैलोरीज। कितना एनर्जी चाहिए एक एटीपी बनाने के लिए? How much energy is needed? Approximately 7.3 kilo calories. This is very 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 important. ये मेरे शिफ्ट में आया था लास्ट ईयर 2023 में। Is this clear everybody? Okay, चलो आगे जाते हैं। ओके, रेगुलेशन ऑफ ब्रीदिंग। अब इसका सिर्फ दो ही चीज याद रखना है कि आपका जो respiration है वो थोड़ा बहुत आपके नर्वस सिस्टम से भी कनेक्टेड है, तो आपका जो ब्रीदिंग प्रोसेस है ये आपके नर्वस सिस्टम में भी से भी कंट्रोल होता है। तो नर्वस सिस्टम के कौन से पार्ट्स है जो अपने ब्रीदिंग सिस्टम को कंट्रोल करते हैं, रेगुलेट करते हैं?
क्या चल रहा है चैट बॉक्स में, ठीक है। तो हमारा ओके, हमारा नर्वस सिस्टम का कौन सा पार्ट है जो हमारे ब्रीदिंग को कंट्रोल करता है? Pons Varolii and medulla oblongata. इसको हम रेस्पिरेटरी सेंटर बोलते हैं। बस इस पूरे पैराग्राफ में से यही एक चीज याद रखना है। और थोड़ा सा अगर और डिटेल में जिसको सिर्फ पास होना है तो आप यही याद रखो कि पॉन्स वेरोली और मेडुला ऑब्लोंगेटा को हम रेस्पिरेटरी सेंटर बोलते हैं। अब जिसको टॉप करना है तो उसको वो भी पता होना चाहिए कि पॉन्स वेरोली के पास कौन से सेंटर होते हैं और मेडुला ऑब्लोंगेटा के पास कौन से सेंटर होते हैं। तो आप ये फ्लो चार्ट की मदद से याद रख सकते हो। पॉन्स वेरोली के पास दो सेंटर होते हैं, न्यूमोटैक्सिक सेंटर और एपन्यूस्टिक सेंटर। ये देखो, ये पॉन्स वेरोली है, इसके पास दो सेंटर होते हैं, न्यूमोटैक्सिक और एपन्यूस्टिक सेंटर, और ये आपका मेडुला ऑब्लोंगेटा है, इसके पास भी दो सेंटर होते हैं, डोर्सल रेस्पिरेटरी ग्रुप और वेंट्रल रेस्पिरेटरी ग्रुप। इसमें का जो पॉन्स वेरोली वाला पार्ट है, पॉन्स वेरोली के दो फंक्शंस होते हैं। ये देखो, पॉन्स वेरोली के दो फंक्शन होते हैं। पहला तो वो आपका ब्रीदिंग का रिदमिक प्रॉपर्टी कंट्रोल करता है, और दूसरा फंक्शन क्या है उसका, पॉन्स वेरोली का, पॉन्स वेरोली अपना एक्सपिरेटरी सेंटर है। एक्सपिरेटरी सेंटर मतलब क्या होता है, कब एक्सपिरेशन करने का है ये वो बताता है। ये लिमिट, ये इंस्पिरेशन प्रोसेस को लिमिट करता है। इंस्पिरेशन प्रोसेस देखो, जब आप इंस्पिरेशन करते हो, पॉन्स वेरोली और मेडुला ऑब्लोंगेटा दोनों साथ में काम करते हैं। आपकी बॉडी में जब ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, जब CO2 का लेवल बढ़ जाता है और आपका पीएच एसिडिक होने लग जाता है, जिसके वजह से कार्बोनिक एसिड बनने लग जाता है, तो आपके हार्ट को सिग्नल मिलता है। हार्ट से अपना एक नर्व कनेक्टेड है जिसको अपन बोलते हैं वेगस नर्व, जो आपके एपन्यूस्टिक सेंटर को पॉजिटिव सिग्नल देता है। एपन्यूस्टिक एपन्यूस्टिक सेंटर क्या करता है, एपन्यूस्टिक सेंटर जब ऑक्सीजन का लेवल कम हो गया तो एपन्यूस्टिक सेंटर क्या करेगा, ये इंस्पिरेटरी सेंटर को एक्टिवेट करेगा कि चल भाई सांस लेना चालू कर। जैसे ही आप सांस लेना चालू करते हो तो आपका जो हार्ट से नर्व कनेक्टेड था, वेगस नर्व, वो वेगस नर्व डिटैच हो जाता है, जिसके वजह से आपके लंग्स को बहुत सारा ऑक्सीजन मिल जाता है। तो अब वापस से जैसे ये नर्व डिटैच हुआ, आपके न्यूमोटैक्सिक सेंटर को मैसेज जाता है कि चलो सांस हमने बहुत सारी ले ली है, अभी एक्सपिरेशन करना स्टार्ट करो। तो ये जो इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन है ये दो सेंटर के ऊपर डिपेंड करता है, एपन्यूस्टिक सेंटर और न्यूमोटैक्सिक सेंटर। ये दोनों सेंटर एक दूसरे से अपोजिट काम करते हैं। ये इंस्पिरेशन स्टार्ट करता है, ये एक्सपिरेशन स्टार्ट करता है। इसको बोलते हैं एंटागोनिस्टिक फंक्शन। क्या बोलते हैं इसको? Antagonistic function. दोनों अपोजिट फंक्शन कर रहे हैं, ठीक है। और जब आप कंटिन्यूअस इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन करते हो तो उसको हम बोलते हैं रिदमिसिटी ऑफ ब्रीदिंग। क्या बोलते हैं उसको हम? Rhythmicity of breathing. और हेरिंग ब्रूअर रिफ्लेक्स मतलब क्या होता है? It controls rhythm and prevents lung inflation, that is bursting. जब आप स्विमिंग करने के लिए पानी के अंदर जाते हो तो आप सांस को रोक लेते हो, पर ज्यादा टाइम तक अगर सांस को रोक के रखा तो अंदर CO2 buildup होने लग जाएगा, जिसके वजह से कार्बोनिक एसिड बनेगा, जिसके वजह से आपके लंग्स में बहुत ज्यादा एसिडिक रिएक्शन होगा, जिसके वजह से ऑक्सीजन अगर नहीं मिला तो अंदर ही अंदर लंग्स फट सकता है। तो हेरिंग ब्रूअर रिफ्लेक्स क्या करता है? ये कंटिन्यू अपने लंग्स को इंस्पिरेशन एक्सपिरेशन चालू रखने में हेल्प करता है, जिसके वजह से अपना रिदम मेंटेन रहता है। तो जिसको शॉर्ट में याद रखना है सिर्फ इतना याद रखो कि पॉन्स वेरोली और medulla oblongata controls respiratory system. जिसको डिटेल में याद रखना है दो चीजें याद रखो, एपन्यूस्टिक सेंटर इंस्पिरेशन स्टार्ट करता है, न्यूमोटैक्सिक सेंटर एक्सपिरेशन स्टार्ट करता है। ठीक है, ये फ्लो चार्ट भी अगर पढ़ लिया तो भी बस है, इसमें से ये क्वेश्चन आता है what is Hering Breuer reflex, जो आपकी थियोरी में दिया गया है, ये देखो। ठीक है, और ये रेस्पिरेटरी सेंटर किधर प्रेजेंट है? ये अपने सेरिब्रल कॉर्टेक्स में। वैसे तो respiration प्रोसेस इनवॉलेंटरी है, आप इसको रोक नहीं सकते, हम थोड़े टाइम के लिए इसको रोक सकते हैं with the help of cerebral cortex, मतलब मेडुला ऑब्लोंगेटा और पॉन्स वेरोली, इसको सिर्फ हम थोड़े टाइम के लिए रोक सकते हैं, ओके, ताकि हम कहीं अगर किसी गंदे जगह से जा रहे हैं तो वो पॉइजनस गैस अपने लंग्स में ना चला जाए, लेकिन हम इसको परमानेंट कंट्रोल नहीं कर सकते, सिर्फ हम इसको टेम्पररी रोक सकते हैं अपने respiration या ब्रीदिंग प्रोसेस को। ठीक है, ओके। मॉडिफाइड रेस्पिरेटरी मूवमेंट्स मतलब क्या होता है? जब आप एक्सरसाइज वगैरह करते हो या फिर अचानक से खांसी आती है या फिर आप जब जोर से यॉन करते हो, उबाशी घेता, तो उस टाइम पे आपका, आप अपने लंग्स को बोलते हो दो मिनट रुक जा, मेरे को जरा आलस आया, मैं यॉन करके आता हूँ। या जब आप खांसते हो तो उस टाइम पे भी आपका ब्रीदिंग चालू रहता है। So that is modified respiratory movement, मतलब इमरजेंसी वाले कंडीशन में आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम खुद को थोड़ा सा चेंज कर लेता है। चलो इसका आंसर बताओ, जल्दी जल्दी बताओ। ये चैप्टर सबसे बड़ा चैप्टर है। Hello Ritik, yes I remember you. Tissue exchange gas नहीं समझ रहा है तो फिर आप उसका डिटेल वाला वीडियो जाके देख सकते हो। इसका आंसर क्या आएगा? कितना परसेंट CO2 plasma से ट्रांसपोर्ट होता है? Seven percent. RBC में आपका CO2 H2O के साथ कंबाइन करके क्या बनाता है? कार्बोनिक एसिड बनाता है। किसके प्रेजेंस में? कार्बोनिक एसिड किसके प्रेजेंस में बनता है? Carbonic anhydrase enzyme. हाँ, आंसर क्या आएगा? Carbonic acid. Carbonic acid तुरंत स्प्लिट हो जाता है, किसके प्रेजेंस में? बनता भी सेम एंजाइम के प्रेजेंस में, स्प्लिट भी सेम एंजाइम के प्रेजेंस में होता है। बताओ क्या आएगा?
चलो आगे बढ़े, क्या आएगा? कार्बोनिक एनहाइड्रेस। हाँ, कॉमन रेस्पिरेटरी डिजीज, आपको ये सारे रेस्पिरेटरी डिजीज करने हैं। इसमें से आपको ये करना है कि कौन से डिजीज में सिम्टम्स क्या होते हैं। एम्फिसाइमा में क्या होता है? आपका एल्वियोलाई ब्रेकडाउन होता है, ये एक इंपॉर्टेंट डिजीज है। साइन्यूसाइटिस में क्या होता है? आपके जितने भी ब्लड वेसल्स है, ब्लड वेसल्स की जो कैविटी है उसमें इन्फ्लेमेशन हो जाता है और बहुत ज्यादा म्यूकस फॉर्म होता है। सो साइन्यूसाइटिस याद रखना है। और इसमें से आपको निमोनिया या अस्थमा याद रखना है तो रख सकते हो, ये बैक्टीरिया या वायरसेस की वजह से होता है। ये कंपलसरी है, ये पूरे टेबल में से ये कंपलसरी है। आपको क्वेश्चन आता है which of the following is occupational disorder, which of the following is causes breakdown of alveoli, तो एम्फिसाइमा और ये दो डिजीज ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, किसके वजह से होते हैं और उसका सिम्टम्स क्या है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। ओके, आर्टिफिशियल वेंटिलेशन मतलब क्या होता है? जब आपको सांस लेने में तकलीफ होती है, आपका थ्रोट या आपका जो विंड पाइप है वो ब्लॉक हो जाता है, तो विंड पाइप को ओपन करते हैं। देखो there are two steps involve in artificial ventilation. सबसे पहले तो आपको अपना एयर का पैसेज ओपन करना है, maintain an open air passage from the upper respiratory tract to lungs, और फिर अंदर जोर से हवा भरनी होती है। जब पानी में कोई इंसान डूबते रहता है तो उसको पानी से निकाल के सबसे पहले उसके मुंह में हवा भरी जाती है ताकि उसके लंग्स तक हवा पहुंचे। तो आपको जोर से फूंक मार के उसका respiration, इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन स्टार्ट करना है। आप माउथ टू माउथ भी कर सकते हो या मैकेनिकल वेंटिलेटर मशीन की मदद से भी कर सकते हो। ऐसा आपका वेंटिलेटर मशीन दिखाई देता है। वेंटिलेटर मशीन को हम लाइफ सपोर्ट सिस्टम भी बोलते हैं, जो ज्यादा करके सर्जरी वगैरह के टाइम पे यूज किया जाता है, क्योंकि सर्जरी के टाइम पे इंसान बेहोश होता है तो वो अचानक से अगर सांस लेना बंद कर देगा तो दिक्कत हो जाएगी, इसीलिए उसको वेंटिलेटर पे कनेक्ट करते हैं। वेंटिलेटर्स का क्या क्या काम होता है? ये आपके लंग्स को ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है, कार्बन डाइऑक्साइड रिमूव करता है और पेशेंट को ब्रीथ करने में हेल्प करता है। ट्रांसपोर्ट इन लिविंग ऑर्गेनिजम्स, हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म का ब्लड का ट्रांसपोर्ट सिस्टम अलग अलग होता है। अगर हम ये बात करें, सर्कुलेशन टाइप की बात करें, तो जो आपके यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनमें स्ट्रीमिंग मूवमेंट दिखाई देता है, मतलब उनका साइटोप्लाज्म अंदर ही अंदर खुद को स्विम करा के अपना न्यूट्रिएंट्स ट्रांसपोर्ट कर लेता है, इंट्रासेल्यूलर ट्रांसपोर्ट अंदर ही अंदर। अगर हम पॉरीफेरा फाइलम की बात करें, स्पॉन्जेस की, तो ओपन टाइप सर्कुलेशन देखने को मिलता है। What is open type circulation अभी मैं बताऊंगी। फ्लैटवर्म्स की अगर हम बात करें प्लेनेरिया की, तो प्लेनेरिया अपने मेम्ब्रेन की मदद से, प्लाज्मा मेम्ब्रेन की मदद से ट्रांसपोर्टेशन ट्रांसपोर्टेशन करता है।
और अगर हम अर्थवर्म की बात करें तो अर्थवर्म अपनी बॉडी वॉल या राउंड वर्म्स अपनी बॉडी वॉल को कॉन्ट्रैक्ट करके प्लाज्मा मेम्ब्रेन की मदद से, ये भी प्लाज्मा मेम्ब्रेन की मदद से ट्रांसपोर्ट करते हैं। ट्रांसपोर्टेशन जरूरी क्यों है? क्योंकि आपने जो भी न्यूट्रिएंट्स लिया है वो न्यूट्रिएंट्स को आपके अपने बॉडी तक पहुंचाना है, तो ही फायदा है ना। अगर आप न्यूट्रिएंट्स को बॉडी तक नहीं पहुंचाओगे तो इतना मेहनत करके क्या फायदा है, ठीक है। तो इधर पे जो चीजें दी है वही चीजें मैंने इधर पे आपको टेबल के फॉर्म में एक्सप्लेन की है। अपने बॉडी का एनर्जी करेंसी किसको बोलते हैं, बताओ जल्दी। अपने बॉडी में एनर्जी करेंसी किसको बोलते हैं? एटीपी को। I am sorry यार, मैं बार बार बैठ रही हूँ क्योंकि बहुत ज्यादा मेरा पेट दुख रहा है, तबीयत खराब है, एसिडिटी हो गई है। एटीपी। हेरिंग ब्रूअर रिफ्लेक्स क्या करता है? आई गो। हेरिंग ब्रूअर रिफ्लेक्स क्या करता है? यह आपके ब्रीदिंग का respiration कंट्रोल करता है, right. Next, circulation in animals. Animals के सर्कुलेटरी सिस्टम को हम ब्लड वास्कुलर सिस्टम बोलते हैं, ठीक है। अभी हायर एनिमल्स की अगर हम बात करें तो एनालिडा के आगे जितने भी हायर एनिमल्स हैं उन सबके पास हार्ट और ब्लड वेसल्स है जो आपका सर्कुलेशन करने में हेल्प करता है। सर्कुलेशन दो टाइप का होता है, एक ओपन सर्कुलेशन, एक क्लोज सर्कुलेशन। ओपन सर्कुलेशन में सिर्फ इतना याद रखना है कि उनका जो भी एक्सचेंज होता है ब्लड का वो डायरेक्ट उनकी बॉडी कैविटी से होता है, direct between blood and cells of the tissue, they don't have any blood vessels. इधर देखो, ये आपका इंसेक्ट है, ये इसका हार्ट है। कॉकरोच के पास तेरह चेम्बर्स होते हैं, तो ब्लड देखो कैसे एक्सचेंज हो रहा है। इधर देखो, इनका जो भी ब्लड है वो डायरेक्ट एक्सचेंज होके इनके टिश्यू के पास न्यूट्रिएंट्स पहुंचा देता है। So this is the tubular heart. इधर से आपका ब्लड न्यूट्रिएंट्स देता है, इधर से वो ब्लड वापस जाता है, इधर से आता है, तो ऐसे इनका कंटिन्यू ट्रांसपोर्टेशन चालू रहता है। They don't have any blood vessels, direct heart से बॉडी को न्यूट्रिएंट्स मिलता है। क्लोज सर्कुलेशन में क्या होता है, हार्ट से ब्लड आता है वेसल्स के पास, फिर ये वेसल्स की मदद से ये बॉडी में स्प्रेड होता है, ठीक है। और उसके बाद ये देखो, ये आपके हार्ट है, ये आपका ब्लड वेसल है, तो हार्ट से ब्लड ब्लड वेसल को मिलेगा और फिर ब्लड वेसल से बॉडी टिश्यू को मिलेगा। That is close circulatory system. Close circulatory system में ब्लड वेसल्स होते हैं, ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम में there is no blood vessel, direct blood is given to the cells. Close circulatory system में अपने को दो टाइप का सर्कुलेशन देखने को मिलता है, single circulation and double circulation. Single circulation में क्या होता है, आपके हार्ट के पास एक ही बार ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है, मतलब डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है, जो भी है। इधर देखो, ये फिश का हार्ट है। फिश के हार्ट में अपने को क्या देखने को मिल रहा है, फिश पानी में होती है, तो पानी के थ्रू उसको जो भी ऑक्सीजन मिलेगा वो उसको उसके गिल्स से मिलेगा। तो गिल्स में से इसने जो ऑक्सीजन लिया वो अपनी पूरी बॉडी को देती है, इसको बोलते हैं सिस्टमिक सर्कुलेशन। और पूरा ऑक्सीजन यूज करने के बाद ये जो बचा हुआ CO2 होता है वो CO2 इसके हार्ट के पास आता है और फिर ये CO2 वापस से इसके गिल्स तक जाता है और गिल्स से वापस CO2 बाहर और ऑक्सीजन अंदर। तो फिश एक ऐसी एनिमल है जिसके हार्ट के पास डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है, इसीलिए फिश के हार्ट को हम वीनस हार्ट बोलते हैं, क्योंकि इसके हार्ट में कोई प्यूरिफिकेशन का प्रोसेस नहीं हो रहा है। इसको ऑक्सीजन पानी से मिल रहा है, पानी सीधा गिल्स के थ्रू आएगा और टाइम पास नहीं करते, गिल्स के थ्रू ऑक्सीजन आया तो गिल्स ही उस ऑक्सीजन को पूरी बॉडी में ट्रांसपोर्ट कर देता है और जो CO2 रहता है वो CO2 सीधा बाहर हार्ट के पास जाता है और हार्ट से सीधा गिल्स के थ्रू एक्सचेंज हो जाता है। So this is how single circulation takes place. देखो इधर हार्ट के पास सिर्फ एक ही बार ब्लड आता है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, इसीलिए फिश के हार्ट को वीनस हार्ट बोलते हैं। डबल सर्कुलेशन में क्या होता है अपनी बॉडी में, इधर देखो डबल सर्कुलेशन में सबसे पहले अपने पास जब आप लंग्स में से इंस्पिरेशन करते हो तो इंस्पिरेशन की मदद से ऑक्सीजनेटेड ब्लड पल्मोनरी वेन्स के पास आता है, पल्मोनरी वेन से वो ब्लड लेफ्ट एट्रियम के पास गया, फिर लेफ्ट वेंट्रिकल से होते हुए आयोर्टा की मदद से पूरे बॉडी के पास ऑक्सीजनेटेड ब्लड जाता है। पूरी बॉडी ने ऑक्सीजन यूज कर लिया तो अब क्या बचता है, CO2 बचता है। तो अब फिर से ये CO2 वाला ब्लड पहले हार्ट के पास आता है, फिर प्यूरिफिकेशन के लिए लंग्स के पास जाता है। मतलब ह्यूमन के बॉडी में या हायर एनिमल्स की बॉडी में कैसा होता है, प्योर ब्लड हो या इम्प्योर ब्लड हो, ऑक्सीजनेटेड ब्लड हो या डीऑक्सीजनेटेड ब्लड हो, दोनों पहले हार्ट के पास आएगा फिर अपने अपने ऑर्गन्स के पास जाएगा। तो इधर पे हार्ट के पास दो बार ब्लड आता है, पहले प्योर ब्लड आता है ऑक्सीजनेटेड और फिर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है, इसीलिए ह्यूमन सर्कुलेशन को डबल सर्कुलेशन बोलते हैं। और जब आपका ब्लड बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट होता है तो उसको सिस्टमिक सर्कुलेशन बोलते हैं, और जब आपका ब्लड लंग्स के पास जाता है प्यूरिफिकेशन होने के लिए तो उसको पल्मोनरी सर्कुलेशन बोलते हैं। तो right atrium right ventricle pulmonary circulation दिखाता है, left atrium left ventricle systemic circulation दिखाता है। ठीक है, ये डायग्राम आया था 2023 में या 2022 में, किसी तो पेपर में आया था। चलो ओके, आगे बढ़े। ओके सो देखो इधर पे ये बहुत ही अच्छा वीडियो है। डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आपके बॉडी से कनेक्ट होके आपके वेना कावा में आया, वेना कावा से ये ब्लड देखो किधर जा रहा है, inferior vena cava superior vena cava से ये जाएगा राइट वेंट्रिकल में, राइट वेंट्रिकल से ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जाएगा पल्मोनरी आर्टरी में, पल्मोनरी आर्टरी से ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जाएगा लंग्स में, फिर लंग्स से ये प्यूरिफाई होके आएगा पल्मोनरी वेन में, फिर पल्मोनरी वेन से ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड जाएगा लेफ्ट एट्रियम में। देखो फिर लेफ्ट एट्रियम से ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड आगे जाएगा लेफ्ट वेंट्रिकल में, और लेफ्ट वेंट्रिकल से ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड जाएगा अपने आयोर्टा में, और आयोर्टा से ये डिवाइड होगा पूरी बॉडी में। फिर वापस से बॉडी में जितना भी CO2 बनेगा वो CO2 वाला ब्लड वापस से आपके वेना कावा के पास आएगा। ये देखो, बॉडी में जितना भी CO2 बनेगा वो CO2 वाला ब्लड वापस से अपने वेना कावा के पास आए। So this is how your double circulation takes place. Yes everybody, okay चलो आगे बढ़े। ठीक है, one can voluntarily change the pattern of breathing. हम अपनी मर्जी से ब्रीदिंग पैटर्न चेंज कर सकते हैं, क्या ये सही है? Yes, this is true. और ये वॉलंटरी प्रोसेस कौन कंट्रोल करता है? Cerebral cortex. Cerebral cortex मतलब कौन? Medulla oblongata and pons varolii. अभी मैंने ये लाइन आपको इधर अंडरलाइन कराई थी, ये देखो इधर पे हेरिंग ब्रूअर रिफ्लेक्स वाले पार्ट में ये वाला लाइन। सेरिब्रल कॉर्टेक्स हमको अपना ब्रीदिंग पैटर्न चेंज करने में हेल्प करता है। So both the statements are correct, so both A and true is correct. Next, which of the following is an occupational respiratory disorder? कौन सी बीमारी ऑक्यूपेशन की वजह से होती है? यस, जैसे जैसे टॉपिक पढ़ाते जाऊंगी सब बताऊंगी, कौन सा डायग्राम एग्जाम में आता है, कौन सा डायग्राम एग्जाम में नहीं आता है, थोड़ा सा पेशेंस रखो, ठीक है। Okay, so silicosis is the respiratory disorder. Dash है वीनस हार्ट। वीनस हार्ट किसके पास होता है? मतलब कौन से ऑर्गेनिज्म के हार्ट में कार्बन डाइऑक्साइड वाला ब्लड जाता है? Fishes. Circulatory system in humans. Humans के सर्कुलेटरी सिस्टम की अगर हम बात करें तो इसमें हमको ब्लड, हार्ट और ब्लड वेसल्स के बारे में पढ़ना है, क्योंकि अपना जो ब्लड है उसकी मदद से हमारी बॉडी के अलग अलग फंक्शंस कंट्रोल होते हैं, जैसे ट्रांसपोर्ट ऑफ न्यूट्रिएंट्स, होम्योस्टेसिस मतलब बॉडी का पीएच और टेम्परेचर कंट्रोल करना, और अपने बॉडी को प्रोटेक्शन देना। प्रोटेक्शन कैसे मिलता है? लिम्फेटिक सिस्टम से। लिम्फेटिक सिस्टम मतलब अपने बॉडी के इम्यून सेल्स, ठीक है। तो देखो, जब भी हम ब्लड की बात करते हैं तो ब्लड दो चीजों से बनता है, फॉर्म्ड एलिमेंट्स और प्लाज्मा। इसको हम बोलते हैं फॉर्म्ड एलिमेंट्स, इसको हम क्या बोलते हैं? फॉर्म्ड एलिमेंट्स, और ये अपना प्लाज्मा, ठीक है। तो प्लाज्मा से कितना परसेंट ब्लड बना है? 55%, और फॉर्म्ड एलिमेंट्स कितने होते हैं? 44%। ये तो 99 हुआ, बाकी का 1% आपका एक्स्ट्रा इनऑर्गेनिक आयंस रहता है। अभी ये देखो, ये इंपॉर्टेंट है, आपका जो ब्लड होता है उसका पीएच 7.4 है, और ब्लड कौन से जर्म लेयर से बना है? मीसोडर्म से, क्योंकि मीसोडर्म का काम क्या होता है? कनेक्टिव टिश्यू बनाना। ऑन एन एवरेज ह्यूमंस में कितना ब्लड प्रेजेंट होता है? 4 to 6 litres of blood. और ब्लड की स्टडी को हम क्या बोलते हैं? हिमेटोलॉजी। तो ये जो मैंने इस बॉक्स में डाला है, ये सारी चीजें आपको याद रखनी है, ठीक है।
ओके, प्लाज्मा को अगर सेपरेट करना है फॉर्म्ड एलिमेंट से तो कैसे सेपरेट कर सकते हैं? सेंट्रीफ्यूगेशन की मदद से। 55% फ्लूइड अपने ब्लड, ब्लड में प्लाज्मा होता है। प्लाज्मा में क्या क्या प्रेजेंट होता है? ये लाइट कलर का होता है, स्ट्रॉ कलर का, थोड़ा सा पीएच इसका बेसिक होता है, ये थोड़ा सा स्टिकी फ्लूइड होता है and it consist of the following. तो प्लाज्मा में ये सारी चीजें होती है। 90% वाटर होता है, बाकी उसका प्रोटीन और सॉल्ट्स होता है। आपको ये याद नहीं रखना है, सिर्फ बताया गया है। फॉर्म्ड एलिमेंट्स तीन चीजों से बनता है, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी एंड प्लेटलेट्स। ठीक है, तो ये इधर देखो, आपको ये टेबल नोट्स में मिल जाएगा। ये जो फ्री नोट्स है ये मैं ऐप के फ्री मटेरियल वाले सेक्शन में डाल दूंगी, तो आप इसको डाउनलोड कर लेना। इसका थ्योरी मैं नहीं पढ़ाने वाली, वो आप रीड करो, मैं आपको ये टेबल समझाने वाली हूँ। ठीक है, सबसे पहली बात हम करते हैं एरिथ्रोसाइट्स की। एरिथ्रोसाइट्स मतलब क्या होता है? अपना red blood cell. Red blood cell red colour का क्यों होता है? क्योंकि उसमें एरिथ्रोस शुगर होता है जो चार कार्बन का शुगर होता है। रेड ब्लड सेल किधर बनता है? अगर हम फीटस की बात करें तो फीटस में ये रेड ब्लड सेल्स बनते हैं लिवर और स्प्लीन में। और अगर हम अडल्ट्स की बात करें तो अडल्ट्स में ये रेड ब्लड सेल बनता है रेड बोन मैरो में। रेड बोन मैरो के सेल को हम हीमोसाइटोब्लास्ट बोलते हैं। ठीक है, रेड ब्लड सेल्स का शेप, कलर और न्यूक्लियस कैसा है? It is circular, it is biconcave and it is red coloured, और इसके पास न्यूक्लियस नहीं होता है। रेड ब्लड सेल में न्यूक्लियस नहीं होता है, सिर्फ कैमल्स के पास न्यूक्लियस होता है और लामा के पास न्यूक्लियस होता है। कैमल और लामा ये जो दो एनिमल्स हैं ये एक्सेप्शन है, इनके पास न्यूक्लियस होता है, बाकी किसी के भी एनिमल के रेड ब्लड सेल में न्यूक्लियस नहीं होता है। ठीक है, red blood cell red colour का क्यों होता है? क्योंकि उसमें हीमोग्लोबिन प्रेजेंट होता है जिसके पास आयरन होता है, जिसके वजह से ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके वो रस्ट कलर बनाता है। आरबीसी प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए देखो, जब आपको अनेमिया हो जाता है तो आपको डॉक्टर विटामिन बी ट्वेल्व और फॉलिक एसिड की टैबलेट्स देते हैं। तो अनीमिया में क्या होता है, आपकी बॉडी में हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है। तो हीमोग्लोबिन की कमी हो गई मतलब कि आपके बॉडी में ऑक्सीजन डेफिशिएंसी होने लग जाएगी। तो आपकी बॉडी में आरबीसी प्रोडक्शन फास्ट करने के लिए, हीमोग्लोबिन का प्रोडक्शन इंक्रीज करने के लिए कौन से विटामिन दिए जाते हैं? Vitamin B twelve and folic acid. Folic acid में बहुत सारा आयरन होता है। ठीक है, अभी नॉर्मली कितना रेड ब्लड सेल होना चाहिए? मेल्स में 5.1 टू 5.8 मिलियन पर एमएम क्यूब। छोटा सा एक ड्रॉप लेके उसको माइक्रोस्कोप के नीचे रेड ब्लड सेल्स काउंट करते हैं, तो मेल्स में इतना रेड ब्लड सेल होना चाहिए, फीमेल्स में इतना होना चाहिए। ये इस टेबल में से कुछ भी आ सकता है आपके बोर्ड्स में, सीईटी में भी आ सकता है, बोर्ड्स में भी आ सकता है। ठीक है, okay, then next, red blood cell का लाइफ स्पैन कितना है? अभी देखो, कोई भी सेल अमर होके तो नहीं आया है, कभी ना कभी तो वो मरेगा। तो अपने बॉडी में जो रेड ब्लड सेल्स होते हैं वो अप्रोक्सीमेटली 120 डेज के बाद रिसाइकल होते हैं, मतलब पुराने रेड ब्लड सेल्स मरना चालू हो जाते हैं और न्यू रेड ब्लड सेल्स का फॉर्मेशन चालू रहता है। ऐसा नहीं होता है कि सारे ब्लड सेल्स एक साथ मर जाएंगे, एक एक सेल मरते जाता है और एक एक सेल रिपेयर होते जाता है। ठीक है, और ये मर के किधर जाते हैं? स्प्लीन में जाते हैं।
ठीक है, अभी समझो अचानक से अगर रेड ब्लड सेल का क्वांटिटी बढ़ गया बॉडी में तो उस कंडीशन को बोलते हैं पॉलीसाइथेमिया। और अगर अचानक से रेड ब्लड सेल का कंडीशन कम हो गया तो उसको बोलते हैं एरिथ्रोसाइटोपिनिया। पीनिया वर्ड का मतलब होता है लेस। ठीक है, रेड ब्लड सेल का फंक्शन क्या है? इसके पास हीमोग्लोबिन होता है तो उसके वजह से ये क्या करता है, रेस्पिरेटरी पिगमेंट्स कैरी करता है, पीएच मेंटेन करके रखता है, ब्लड की कंसिस्टेंसी मेंटेन होती है, और इसके पास स्पेशल एंजाइम होता है कार्बोनिक एनहाइड्रेज जो सीओ टू रिमूव करने में हेल्प करता है। रेड ब्लड सेल के कितने टाइप्स होते हैं? एक ही टाइप होता है, नॉर्मल रेड ब्लड सेल का एक ही टाइप होता है। ठीक है, तो कितने पॉइंट्स हो गए? 1 2 3 4 5 6 7 8 9। आराम से चार मार्क का क्वेश्चन आप खुद से बना के लिख सकते हो। नेक्स्ट आता है अपना ल्यूकोसाइट्स, इसको ही हम बोलते हैं डब्ल्यूबीसी। तो ल्यूकोसाइट्स कहाँ पे बनते हैं? हमारे लिम्फ नोड और स्प्लीन में। आता हे ऑर्गन्स कुठे आहेत ते दाखवते। लिम्फ नोड्स म्हणजे काय असतात? आपल्या टेक्स्टबुकच्या लास्ट पेजवरती हा डायग्राम दिलेला आहे। ये देखो लिम्फ नोड्स, ये जो ग्रीन वाले पार्ट है यहाँ पे आपके डब्ल्यूबीसी सेल्स बनते हैं, ठीक है, और आपका स्प्लीन इधर पे आपका डब्ल्यूबीसी सेल बनता है। तो these are our body's protective cells, ये अपने बॉडी के क्या है? प्रोटेक्टिव सेल है। ठीक है, इसका शेप कैसा होता है? अमीबा शेप का होता है, कलरलेस होता है और इसके पास न्यूक्लियस होता है। हम डब्ल्यूबीसी ही यूज करते हैं डीएनए टेस्ट के लिए, क्योंकि फ्रेडरिक मिशर ने भी डब्ल्यूबीसी से ही डीएनए की डिस्कवरी की थी। ओके, रेड डब्ल्यूबीसी बनाने के लिए कोई प्रीकर्सर चाहिए क्या? इधर पे तो नहीं बताया है। ठीक है, ऑन एन एवरेज अडल्ट में कितना डब्ल्यूबीसी होना चाहिए? 5000 टू 11000 पर एमएम क्यूब। इसका लाइफ स्पैन कितना होता है? 13 से 20 दिन। और टेम्पररी अगर डब्ल्यूबीसी का काउंट बढ़ गया तो उसको बोलते हैं ल्यूकोसाइटोसिस, और अगर एबनॉर्मल डब्ल्यूबीसी का काउंट बढ़ रहा है तो उसको बोलते हैं blood cancer, that is leukaemia. अगर डब्ल्यूबीसी का काउंट कम हो गया तो उसको बोलते हैं ल्यूकोसाइटोपिनिया। डब्ल्यूबीसी का मेन फंक्शन क्या होता है? प्रोटेक्शन। और डब्ल्यूबीसी दो टाइप के होते हैं, कौन से दो टाइप के होते हैं? ग्रैन्युलोसाइट्स एंड अग्रैन्युलोसाइट्स। ठीक है, नेक्स्ट आता है प्लेटलेट्स। प्लेटलेट्स का क्या काम होता है? ये बनते हैं बोन मैरो में, मेगाकैरियोसाइट्स, छोटे छोटे सेल्स होते हैं, इनके अंदर न्यूक्लियस होता है, इसका कोई प्रिकर्सर नहीं बताया है। नॉर्मल प्लेटलेट काउंट 2.5 टू 4.5 लाख होना चाहिए। अगर प्लेटलेट काउंट कम हो गया तो आपकी बॉडी में जॉन्डिस और डेंगू ये सारी बीमारी होना स्टार्ट हो जाती है, और हीमोग्लोबिन के ब्रेकडाउन की वजह से भी जॉन्डिस होता है। प्लेटलेट्स का लाइफ स्पैन कितना बताया है? 5 टू 9 डेज। इसके इंक्रीज को क्या बोलते हैं वो नहीं बताया, तो थ्रोम्बोसाइटोसिस लिख सकते हो। इसके डिक्रीज को बोलते हैं थ्रोम्बोसाइटोपिनिया। प्लेटलेट का सबसे मेन फंक्शन होता है ब्लड क्लॉटिंग। जब भी अपना कोई भी वेसल डैमेज हो जाता है या टिश्यू डैमेज हो जाता है तो ब्लड क्लॉट करने के लिए प्लेटलेट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि ये अपने क्लॉटिंग फैक्टर्स के साथ रिएक्ट करके फाइबर बनाते हैं। ठीक है, प्लेटलेट प्लग या थ्रोम्बस बनाते हैं। Then serotonin for vasoconstriction, आपके ब्लड को फ्लो होने से रोकने के लिए हम हार्मोन्स रिलीज करते हैं, सीरोटोनिन हार्मोन, ये आपके वेसल को कॉन्ट्रैक्ट कर देता है ताकि ज़्यादा ब्लड बाहर ना जाए। और प्लेटलेट्स एक ही टाइप का होता है। ठीक है, अभी डब्ल्यूबीसी के दो टाइप्स देख लेते हैं। तो कौन से हैं डब्ल्यूबीसी के दो टाइप्स?
ये रेड ब्लड सेल वगैरह हो गया। हाँ, टाइप्स ऑफ डब्ल्यूबीसीज। डब्ल्यूबीसीज के दो टाइप होते हैं, ग्रेन्युलोसाइट्स और अग्रेन्युलोसाइट्स। ग्रेन्युलोसाइट्स मतलब क्या होता है, इनके पास छोटे छोटे बहुत सारे ग्रेन्यूल्स होते हैं और ये ग्रेन्यूल्स होते हैं फॉस्फेट ग्रेन्यूल्स जो इसको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करते हैं। सीईटी में ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि ग्रेन्युलोसाइट्स का कितना परसेंट कंट्रीब्यूशन है और अग्रेन्युलोसाइट्स का कितना परसेंट कंट्रीब्यूशन है। Granulocytes is 72% and agranulocytes is 28%, ठीक है। ओके, ग्रेन्युलोसाइट्स की अगर हम बात करें तो तीन टाइप के होते हैं, neutrophil, eosinophil and basophil. Neutrophil को न्यूट्रल डाई की मदद से माइक्रोस्कोप के नीचे देखते हैं, इओसिनोफिल को एसिडिक डाई की मदद से और बेसोफिल को बेसिक डाई की मदद से। इसका मेन फंक्शन होता है फैगोसाइटोसिस, इसका मेन फंक्शन होता है पैरासाइटिक इन्फेक्शन से फाइट करना और इसका मेन फंक्शन होता है इन्फ्लेमेटरी और एलर्जिक रिएक्शंस में रिएक्ट करना। ये देखो, टोटल 72% में से न्यूट्रोफिल 70% होता है, इओसिनोफिल 1% और बेसोफिल 0.1%, 0.5%। इसके पास बहुत सारे न्यूक्लियस होते हैं, ये मल्टी लोब्ड में प्रेजेंट होता है। इसका मेन काम है फैगोसाइटोसिस करना। इओसिनोफिल का मेन काम होता है फैगोसाइटोसिस करना और डिटॉक्सिफिकेशन करना, और इसको हम इओसिन डाई की मदद से देखते हैं, ठीक है। और बेसोफिल के पास बायलोब्ड या ट्राइलोब्ड न्यूक्लियस होता है, इसका मेन काम होता है सीरोटोनिन, हिपैरिन और हिस्टामिन, मतलब ये एलर्जी कंडीशन कंट्रोल करता है। All this is responsible for controlling your allergic conditions, ठीक है। ब्लड वेसल्स को कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करना, उस टाइम पे आपके बेसोफिल्स एक्टिवेट हो जाते हैं। तो जब भी आपको किसी चीज की एलर्जी होती है और डॉक्टर आपका ब्लड टेस्ट करता है तो आपके ब्लड में बेसोफिल का क्वांटिटी एकदम से बढ़ के दिखाई देता है। और माइक्रोस्कोप के नीचे ये सेल को अगर देखना है तो कौन सा डाई यूज करते हैं हम, मिथिलीन ब्लू डाई, ठीक है। ये हो गए अग्रैन्युलोसाइट, सॉरी ये हो गए ग्रैन्युलोसाइट्स। अब अगर अग्रैन्युलोसाइट्स की बात करें तो दो टाइप के अग्रैन्युलोसाइट्स होते हैं, lymphocyte and monocyte. Lymphocyte 28% में से 25% लिम्फोसाइट होता है, 3% मोनोसाइट होता है। इसका न्यूक्लियस किडनी शेप होता है, इसका एक राउंड न्यूक्लियस होता है। देखो लिम्फोसाइट का न्यूक्लियस थोड़ा सा राउंड होता है, इसका न्यूक्लियस थोड़ा सा किडनी शेप्ड होता है। Your lymphocyte, okay, ये लिम्फोसाइट जो है इसके पास सबसे बड़ा न्यूक्लियस होता है। इसका मेन काम होता है ह्यूमोरल इम्यूनिटी बनाना और सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी, मतलब ये अलग अलग टाइप के टी सेल्स बनाएगा और बी सेल बनाएगा। बी सेल की मदद से एंटीबॉडी प्रोड्यूस होता है। मोनोसाइट का मेन काम होता है फैगोसाइटोसिस करना। ये देखो इधर पे दिया है, ये लिम्फोसाइट जो होता है ये बी सेल बनाता है, टी सेल बनाता है, नेचुरल किलर सेल बनाता है। और मोनोसाइट क्या करता है, ज्यादा करके ये बैक्टीरिया, वायरस, फंगस को फैगोसाइटोसिस कर लेता है, ठीक है।
ये नोट्स आपको मिल जाएगा ऐप में, फ्री में आपको ये नोट्स मिलेंगे, इसीलिए तो मैं इतना बता रही हूँ, ठीक है। ओके नेक्स्ट, ये हमने देखा, ये आपके थ्रोम्बोसाइट्स हैं, ठीक है। ब्लड क्लॉटिंग, ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। ऑल चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने ऑलरेडी यूट्यूब पे दे दिए हैं। चौदह चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस तेरह चैप्टर के मिल चुके हैं, बाकी के भी एक दो दिन में मिल जाएंगे, ठीक है। ओके हाँ, तो इधर देखो ब्लड क्लॉटिंग कैसे होता है। आपका एक एक्सट्रिंसिक पाथवे होता है, एक इंट्रिंसिक पाथवे होता है। आपको चोट बाहर से लगी हुई हो या इंटरनल ब्लड वेसल डैमेज हुआ हो, बहुत सारे स्टेप्स के बाद आपके बॉडी में एक स्पेशल फैक्टर एक्टिवेट होता है। इनएक्ट इट जो आपका इनएक्टिवेट फैक्टर है वो फैक्टर को एक्टिवेट करने के लिए अपने को क्लॉटिंग फैक्टर्स चाहिए होते हैं। और वो फैक्टर कौन सा होता है? Factor ten is nothing but your prothrombinase enzyme. किधर गया? हाँ ये देखो, थ्रोम्बोप्लास्टिन, मतलब ये जो थ्रोम्बोप्लास्टिन है ये किसको एक्टिवेट करता है? प्रोथ्रोम्बिनेज एंजाइम को, प्रोथ्रोम्बिनेज। और ये प्रोथ्रोम्बिनेज एंजाइम क्या करता है? ये आपके प्रोथ्रोम्बिन प्रोटीन को थ्रोम्बिन में कन्वर्ट करता है। थ्रोम्बिन के मदद से ही अपना जो फाइब्रिनोजेन है, जो सॉल्यूबल फॉर्म में था, ये सॉल्यूबल फॉर्म से इनसॉल्यूबल फॉर्म में बन जाता है और ये आपके चोट के ऊपर एक नेट जैसा स्ट्रक्चर बना लेता है, मेश लाइक स्ट्रक्चर, उसको हम बोलते हैं ब्लड क्लॉट। जिसकी बॉडी में फैक्टर टेन नहीं होता है, फैक्टर एट और फैक्टर टेन नहीं होता है, उनकी बॉडी में कंटिन्यूअस ब्लीडिंग होती है जिसकी वजह से उनकी डेथ हो जाती है, उसको बोलते हैं ब्लीडर्स डिजीज, जो हमने चैप्टर नंबर थ्री में पढ़ा था, ठीक है। ओके, एक रेड ब्लड सेल के पास, एरिथ्रोसाइट मतलब रेड ब्लड सेल, एक रेड ब्लड सेल के पास कितने हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल्स होते हैं? यस, सीईटी में सिर्फ अगर पूरा बायोलॉजी करके जा रहे हो इलेवेंथ स्टैंडर्ड और ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का, तो आराम से आपको 90 प्लस परसेंटाइल आ सकता है, पर पूरा करना पड़ेगा, कुछ भी ऑप्शन में नहीं छोड़ना पड़ेगा। एक आरबीसी में कितने हीमोग्लोबिन होते हैं? 260 270 million haemoglobin. PH of blood is, अपने ब्लड का नॉर्मल पीएच कितना होता है? जो जेई वाले स्टूडेंट है, अगर आपने अभी से बायो पढ़ना चालू किया है तो जैसे जिस ऑर्डर में मैं वन शॉट लेक्चर्स लेके जा रही हूँ उसी ऑर्डर में आप पढ़ना चालू करोगे तो आप पासिंग मार्क्स लेके आ जाओगे, ठीक है। तो ब्लड का पीएच कितना होता है? ऑलमोस्ट 7.4। कोई एक अडल्ट है, नॉर्मल अडल्ट, उसकी बॉडी में कितना ब्लड होता है नॉर्मली ऑन एन एवरेज?
Yes, on an average an adult has 4 to 6 litres of blood. अपने ब्लड में आरबीसी का कितना लाइफ स्पैन होता है? 120 डेज, ठीक है। नेक्स्ट नाउ कम्स हार्ट। आधा घंटे का टॉपिक बचा है, please have patience till then. Okay, heart की अगर हम बात करें तो इसमें दो तीन चीजें आपको याद रखनी है। सबसे पहले it is the main pumping organ. Heart का काम फीलिंग्स फील करना नहीं होता है, हार्ट का काम होता है ब्लड को पंप करना। बाकी जो भी फीलिंग्स है वो आपके ब्रेन से आती है, ठीक है। तो the main function of the heart is pumping of blood, it is the main circulatory organ, ठीक है। इसका मेन काम क्या होता है? ब्लड को पंप करना। ये रेडिश ब्राउन ऑर्गन है, इसका वेट ऑलमोस्ट 300 ग्राम्स होता है मेल में और 250 ग्राम्स होता है फीमेल में। ये हार्ट कहाँ पे प्रेजेंट होता है? अपने थोरेसिक कैविटी के सेंटर में, इसको बोलते हैं चेस्ट कैविटी, मीडियास्टिनम। ये दो लंग्स के बीच में प्रेजेंट होता है, ऊपर से थोड़ा सा ये ब्रॉड होता है, नीचे से थोड़ा सा ये पॉइंटेड होता है। और ये जो पॉइंट है ये आपके लेफ्ट लंग के ऊपर प्रेजेंट होता है, ये लेफ्ट लंग के ऊपर प्रेजेंट होता है, जिसकी वजह से आपका लेफ्ट लंग छोटा है, सिर्फ दो चेम्बर्स है, और राइट लंग में थ्री चेम्बर्स है, ठीक है। ओके, हाँ, सो कोनिकल एंड इज थोड़ा सा टिल्टेड। हार्ट वैसे सेंटर में होता है, बस उसका बेस थोड़ा सा लेफ्ट की तरफ शिफ्टेड होता है, ठीक है। अभी हार्ट के बाहर की अगर प्रोटेक्टिव लेयर की बात करें तो हार्ट के बाहर एक प्रोटेक्टिव लेयर होती है पेरिकार्डियम। ये पेरिकार्डियम लेयर दो लेयर से बनती है। ये देखो, ये आपका हार्ट है, हार्ट के बाहर आपको ये पेरिकार्डियम देखने को मिल रहा है। ये पेरिकार्डियम लेयर दो लेयर से बनी है, एक सीरस पेरिकार्डियम, एक फाइब्रस पेरिकार्डियम। फाइब्रस पेरिकार्डियम को अगर हम देखें तो ये वापस से दो लेयर में, हाँ, फाइब्रस पेरिकार्डियम मतलब सबसे आउटर लेयर, इसका काम होता है प्रोटेक्शन देना और फ्लेक्सिबिलिटी देना। जो अपना सीरस पेरिकार्डियम होता है, सीरस पेरिकार्डियम फिर से दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाती है, इसको बोलेंगे आउटर सीरस पेरिकार्डियम, इसको बोलेंगे इनर सीरस पेरिकार्डियम। ये जो इनर सीरस पेरिकार्डियम है ये हार्ट की फर्स्ट लेयर है, मतलब जो सीरस पेरिकार्डियम की लास्ट लेयर है वही अपने हार्ट की फर्स्ट लेयर है, फिर ये हार्ट की सेकेंड लेयर और ये हार्ट की थर्ड लेयर, ऐसा है, ठीक है। आपका जो आउटर और इनर सीरस पेरिकार्डियम है, इसके बीच में ये जो ब्लू कलर का फ्लूइड है, इस फ्लूइड को बोलते हैं पेरिकार्डियल फ्लूइड। ये पेरिकार्डियल फ्लूइड कितना होता है? 50 एम एल प्रेजेंट होता है, जो शॉक एब्जॉर्ब करने का काम करता है। शॉक मतलब मैकेनिकल शॉक, जब कोई मुक्का वगैरह मारता है तो तुरंत आपका हार्ट पंक्चर नहीं होता है, बाहर रिब केज होता है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए। उसके अलावा हार्ट पे जब इंटरनल प्रेशर पड़ता है, मतलब इंटरनली उसके ऊपर जब ब्लड प्रेशर बढ़ता है तो हार्ट फटाक से फट नहीं जाता है, क्योंकि उसका ये जो पेरिकार्डियम फ्लूइड है, ये पेरिकार्डियल फ्लूइड उसको लुब्रिकेशन प्रोवाइड करता है। It protects the heart from mechanical injuries and it also keeps the heart moist and lubricant, ठीक है। हार्ट वॉल की अगर हम बात करें तो हार्ट वॉल तीन लेयर से बना है, एपीपेरिकार्डियम, मायो एंड एंडो। ये बाहर की जो लेयर है इसको ही हम बोलते हैं एपीपेरिकार्डियम। एक सेकेंड ना, ये बाहर की जो लेयर है इसको ही हम बोलते हैं एपिपेरिकार्डियम। इसका काम होता है सिर्फ स्क्वैमस एपिथेलियम से है, बेसिक फंक्शन, बेसिक प्रोटेक्शन देता है। ये जो मेन लेयर है मायोकार्डियम, ये मायोकार्डियम अलग अलग टाइप के कार्डियक मसल से बनता है। और जो सबसे लास्ट लेयर होता है endocardium, it is formed of squamous epithelium. तो बाहर का लेयर भी स्क्वैमस से बना है, अंदर का लेयर भी स्क्वैमस से बना है, सिर्फ मिडल लेयर कार्डियक मसल से बना है, ठीक है। ओके, मायोकार्डियम का मेन काम क्या होता है? कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन कंट्रोल करना। This is CET question, ठीक है। तो चलो अभी सबसे पहला क्वेश्चन बच्चों का ये है कि ma'am external structure of heart और internal structure of heart exam में आता है क्या? अभी तक तो कभी नहीं आया है। एक्सटर्नल स्ट्रक्चर और इंटरनल स्ट्रक्चर ड्रॉ करने के लिए कभी नहीं आता है, इसमें से सिर्फ क्वेश्चंस आते हैं। ड्रॉ करने के लिए आपको सिर्फ कंडक्टिंग टिश्यू ऑफ हार्ट आता है। अगर तुम्हारी किस्मत बहुत ज्यादा फूटी हुई तो तुमको एक्सटर्नल या इंटरनल स्ट्रक्चर पूछेंगे। इसका डायग्राम एग्जाम में कभी नहीं आया है। लास्ट पाँच साल छह साल के पेपर्स देखोगे तो एक्सटर्नल स्ट्रक्चर और इंटरनल स्ट्रक्चर ड्रॉ करने के लिए नहीं बोलते हैं, ज्यादा से ज्यादा लेबल करने के लिए बोलेंगे, पर ड्रॉ करने के लिए ये कभी नहीं आता है, कभी नहीं, ठीक है। ओके ठीक है, तो अभी देखो क्या बताया है। हाँ, एक्सटर्नल स्ट्रक्चर ऑफ हार्ट की बात करते हैं तो सबसे पहले बात, अपना हार्ट चार चेम्बर्स में डिवाइडेड है। ऊपर के दो चेम्बर्स को बोलते हैं एट्रिया, नीचे के दो चेम्बर्स को बोलते हैं वेंट्रिकल्स। तो ये देखो, ये ऊपर के आपके दो चेम्बर्स है एट्रिया, ये नीचे के दो चेम्बर्स है वेंट्रिकल्स। एट्रिया का दूसरा नाम है ऑरिकल्स। अगर आप हार्ट को बाहर से देखोगे तो heart is divided from ventricle by a transverse groove called coronary sulcus और एट्रियोवेंट्रिकुलर ग्रूव। ये देखो, आपका ये जो एट्रिया है ये वेंट्रिकल से डिवाइडेड है, इन दोनों के बीच में जो चेम्बर है उसको बोलते हैं एट्रियोवेंट्रिकुलर ग्रूव या फिर कोरोनरी सल्कस। ये देखो एट्रियोवेंट्रिकुलर ग्रूव किधर गया, हाँ एट्रियोवेंट्रिकुलर ग्रूव या फिर कोरोनरी सल्कस। इसको कट कर देते हैं, ये हमने लेबल कर दिया, ठीक है। Next, the two ventricles are externally separated from each other by two grooves. अगर ये वेंट्रिकल्स को हम देखें तो ये आपस में सेपरेटेड है, इन दोनों के बीच के सेपरेशन को क्या बोलते हैं? इंटरवेंट्रिकुलर सल्कस। क्या बोलेंगे इसको? इंटरवेंट्रिकुलर सल्कस। तो ये भी हमने लेबल कर दिया, ठीक है। Okay, coronary arteries and coronary veins runs through this sulci. तो देखो ये जो आपका इंटरवेंट्रिकुलर सल्कस है, इसके पास से बहुत सारी आर्टरीज और वेन्स जाती है, इसके पास से बहुत सारी आर्टरीज और वेन्स ऐसे जाती है, तो उनको बोलते हैं coronary artery and coronary veins. Coronary artery क्या करती है? ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेती है फ्रॉम हार्ट, और ये हार्ट को भी ब्लड सप्लाई करती है और बॉडी को भी ब्लड सप्लाई करती है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड। और कोरोनरी वेन्स क्या करती है? ये बॉडी का जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो हार्ट से कलेक्ट करती है, मतलब बॉडी से कलेक्ट करती है और हार्ट को देती है। From body and heart to heart. मतलब आर्टरी ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेगी, वेन्स डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेगा। और ये जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड किधर जाके ओपन होता है? कोरोनरी साइनस में। कोरोनरी साइनस किधर प्रेजेंट है? इधर पे प्रेजेंट है कोरोनरी साइनस। तो यहाँ से जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आया है वो सीधा आपके राइट एट्रियम में जाएगा। तो ये देखो, कोरोनरी आर्टरी और कोरोनरी वेन्स ये क्या करते हैं, ये आपका ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके सीधा आपके कोरोनरी साइनस के पास जाते हैं, ठीक है, जो हम इंटरनल स्ट्रक्चर में देखेंगे। अभी आपका पल्मोनरी ट्रंक आता है राइट वेंट्रिकल से और एओर्टा आता है लेफ्ट वेंट्रिकल से। ये देखो, ये आपका राइट एट्रियम है, ये आपका राइट वेंट्रिकल है, ये आपका लेफ्ट एट्रियम है, ये आपका लेफ्ट वेंट्रिकल है। तो आपके राइट वेंट्रिकल से क्या स्टार्ट हो रहा है? पल्मोनरी ट्रंक। तो इसको हम क्या लेबल करेंगे? इसको हम क्या लेबल करेंगे? This is 5 किधर गया? हाँ, this is your pulmonary trunk. Pulmonary trunk से दो ब्रांच निकलता है, तो ये राइट साइड वाला है राइट पल्मोनरी आर्टरी और ये वाला है लेफ्ट पल्मोनरी आर्टरी। तो इधर देखो, कोरोनरी साइनस हमने लेबल कर दिया, पल्मोनरी ट्रंक हमने लेबल कर दिया। पल्मोनरी ट्रंक से दो ब्रांच निकलती है, right pulmonary artery, left pulmonary artery. तो इधर पे जो भी आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आया है वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आपके पल्मोनरी आर्टरी से बाहर जाएगा लंग्स के पास, ठीक है। The pulmonary trunk और, और आपके लेफ्ट वेंट्रिकल से क्या ओपन होता है? आयोर्टा। इसको हम क्या बोलते हैं? आयोर्टा, ठीक है। ये देखो, तो हमने आयोर्टा भी लेबल कर दिया। ओके, ऑल राइट। आयोर्टा को हम सिस्टमिक आयोर्टा बोलते हैं। It is divisible into three regions as ascending aorta, systemic arch and descending aorta. तो इधर देखो, आपका ये जो आयोर्टा है ये तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है। पहला पार्ट कौन सा है इसका? Ascending, systemic and descending. ये वाला पार्ट जो है इसको असेंडिंग आयोर्टा बोलेंगे, ये सिस्टमिक आयोर्टा है और ये वाला पार्ट डिसेंडिंग आयोर्टा है। सिस्टमिक आयोर्टा में आपको तीन ब्रांचेस देखने को मिलती है। इधर देखो, सिस्टमिक आयोर्टा में आपको तीन ब्रांचेस देखने को मिलती है। वो तीन ब्रांचेस कौन सी हैं? इधर देखो, the aortic arch gives out three branches. पहला ब्रांचेस है ब्रेकियोसेफेलिक, दूसरा ब्रांच है लेफ्ट कॉमन कैरोटिड और तीसरा ब्रांच है सबक्लेवियन। ये 1 2 3, इधर देखो लिखा है मैंने ब्रेकियोसेफेलिक, कॉमन कैरोटिड और सबक्लेवियन, ठीक है। अब वापस ऊपर आ जाओ। There is a joint present, ligamentum arteriosum is present between pulmonary trunk and aortic arch. इधर देखो, ये आपका पल्मोनरी ट्रंक है और ये आपका आयोर्टिक आर्क है। इन दोनों के बीच में आपको इधर पे एक जॉइंट दिखाई देता है जिसको बोलते हैं लिगामेंटम आर्टेरियोसम। वो कैसा दिखता है इधर देखो, this is your ligamentum arteriosum. ये लिगामेंटम आर्टेरियोसम <coughs> छोटे बच्चों में प्रेजेंट रहता है, फीटस में। जब ये फीटस में प्रेजेंट रहता है तो इसको डक्टस आर्टेरियोसस बोलते हैं, लेकिन जैसे जैसे आप बड़े होते हो तो ये आपका गायब हो जाता है, मतलब ये डीजनरेट हो जाता है। और अडल्ट्स में इसको हम बोलते हैं लिगामेंटम आर्टेरियोसम। ये जब प्रेजेंट रहता है तो ये क्या करता है, ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को मिक्स करता है, जिसके वजह से फीटस में ब्लड एक्सचेंज जल्दी नहीं हो पाता। देखो ये पल्मोनरी ट्रंक है, इसके पास डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, ये आयोर्टा है, इसके पास ऑक्सीजनेटेड ब्लड है। तो इधर पे आपका ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड मिक्स हो जाता है। ये फीटस में प्रेजेंट होता है और जैसे जैसे बड़े होंगे तो ये फ्यूज हो जाता है, ये डीजनरेट हो जाता है, फिर जिसको हम बोल देते हैं लिगामेंटम आर्टेरियोसम। ठीक है, तो जब फीटस में ये प्रेजेंट रहता है उसको डक्टस आर्टेरियोसस बोलते हैं, ओके, और अडल्ट में उसको लिगामेंटम आर्टेरियोसम बोलते हैं। The right atrium receive superior vena cava and the along its dorsal surface. तो देखो ये जो आपका राइट एट्रियम है, इसके पास आपका क्या आ रहा है, दिस ब्लू वाला, this is inferior vena cava, this is superior vena cava, और इन दोनों से क्या आने वाला है इधर, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। कोरोनरी साइनस से, this is coronary sinus, तो कोरोनरी साइनस से क्या क्या आएगा आपका, deoxygenated blood superior vena cava और इंफीरियर वेना कावा से। ठीक है, pulmonary veins open into the left atrium, और इधर आपके लेफ्ट एट्रियम में क्या ओपन हो रहा है, this is pulmonary vein, this is left pulmonary vein, this is right pulmonary vein. ये वेन्स किधर से आ रही है, लंग्स से आ रही है। लंग्स से ये वेन क्या लेके आ रही है, ब्लड लेके आ रही है। तो इधर पे ऑक्सीजनेटेड ब्लड ओपन होगा, ये oxygenated blood right left ventricle में आएगा, लेफ्ट वेंट्रिकल से ये आपके आयोर्टा में जाएगा, फिर आयोर्टा से ये बॉडी में जाएगा, फिर बॉडी से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आएगा, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आपके कोरोनरी वेन्स के पास आएगा, कोरोनरी वेन से ये कोरोनरी साइनस में जाएगा, फिर कोरोनरी साइनस से राइट एट्रियम में जाएगा, राइट एट्रियम से ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड राइट वेंट्रिकल में जाएगा, राइट वेंट्रिकल से ये ट्रंक में जाएगा, ट्रंक से ये पल्मोनरी आर्टरी में जाएगा, पल्मोनरी आर्टरी से ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लंग्स के पास आएगा, फिर लंग्स इसको ऑक्सीजन दे देगी और ऑक्सीजन से ये फिर से ब्लड हार्ट में जाएगा। तो इस तरीके से अपना ट्रांसपोर्टेशन होता है। जिसको ये नहीं समझ में आया है प्लीज इस टॉपिक का डिटेल वाला वीडियो जाके देखो। ठीक है, नेक्स्ट क्या होता है, internal structure of heart. Heart में क्या पूछ सकते हैं आपको, ये जो थियोरी है ना, इस थियोरी में से आपको कुछ भी पूछ सकते हैं। ये थियोरी में से कि आपका पल्मोनरी ट्रंक कौन से पर्टिकुलर चेम्बर में प्रेजेंट है, आपका आयोर्टा कौन से चेम्बर से आता है, आपके आयोर्टा के कितने ब्रांचेस हैं, लिगामेंटम डक्टेरियोसस क्या होता है, आपका वेना कावा किधर किधर ओपन है, आपको इसमें से कुछ भी पूछ सकते हैं। तो आप इसको ऑप्शन में छोड़ दो, अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप ये पूरा टॉपिक ऑप्शन में छोड़ दो क्योंकि पूरा पढ़ना पड़ेगा। डायग्राम नहीं पूछते हैं बट थियोरी में से कुछ भी आता है, ठीक है। थियोरी में से एटलीस्ट इतना याद रखो कि हार्ट के पास चार चेम्बर्स होते हैं, ऊपर के दो चेम्बर्स को एट्रिया बोलते हैं, नीचे के दो चेम्बर्स को वेंट्रिकल्स बोलते हैं, ठीक है। पाथवे नहीं पूछते आपको पूरा, पर आपको बीच बीच में से कोई भी लाइन उठा के पूछते हैं, ठीक है। अभी इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ हार्ट देखते हैं वापिस से। इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ हार्ट जब हम पढ़ेंगे तो सबसे पहले हम अपर चेम्बर पढ़ेंगे, एट्रिया के बारे में। ऊपर के दो चेम्बर्स छोटे होते हैं, इनको हम रिसीविंग चेम्बर्स बोलते हैं। नीचे के दो चेम्बर्स बड़े होते हैं, इनको हम पंपिंग चेम्बर्स बोलते हैं। इसको रिसीविंग चेम्बर क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये ब्लड रिसीव करके वेंट्रिकल्स को देता है और फिर वेंट्रिकल्स वो ब्लड बॉडी में पंप करता है, ठीक है। सो एट्रिया या auricles, they are called receiving chambers. इन दोनों के बीच में एक लेयर प्रेजेंट है, उस सेप्टम को बोलते हैं इंटर ऑरिकुलर सेप्टम। क्या बोलते हैं उसको? Inter auricular septum. Inter auricular septum के पास एक छोटा सा छेद होता है, इधर पे एक छोटा सा ऐसा होल होता है, उसको बोलते हैं फोसा ओवेलिस। ये फोसा ओवेलिस फीटस में प्रेजेंट रहता है। बोलते हैं ना कि इस बच्चे के दिल में छेद है, तो वो एक्चुअली में क्या होता है पता है? ये देखो, जब आपका बच्चा छोटा रहता है तो उसके लेफ्ट एट्रियम और राइट एट्रियम के बीच में एक कनेक्शन रहता है। This is left atrium, this is right atrium. इसके बीच में एक छोटा सा कनेक्शन है, इसको बोलते हैं दिल में छेद होना। ये डॉक्टर स्टिच करके या फिर over the period of time ये डीजनरेट हो जाता है और ये छेद फ्यूज हो जाता है। अगर ये छेद फ्यूज नहीं हुआ तो आपका इम्प्योर और प्योर ब्लड मिक्स होता रहेगा। तो जब बच्चा बड़ा हो जाता है और ये छेद फ्यूज हो जाता है तो इसका जो स्पॉट है वो स्पॉट आपको इधर शिफ्ट होके दिखाई देता है। ये देखो इधर पे शिफ्ट हो जाता है। तो अडल्ट्स में इस स्पॉट को फोसा ओवेलिस बोलते हैं, पर छोटे बच्चे में इस स्पॉट को फोरामेन ओवेल बोलते हैं, ठीक है। ओके, सुपीरियर वेना कावा को प्री केवल बोलते हैं, this is important. Posterior inferior vena cava को पोस्ट केवल बोलते हैं। सुपीरियर वेना कावा ऊपर से आता है इसीलिए इसको प्री केवल बोलते हैं, प्री मतलब बिफोर। इंफीरियर वेना कावा नीचे से आता है इसीलिए इसको पोस्ट केवल बोलते हैं। This is inferior vena cava. और कोरोनरी साइनस, यह आपका कोरोनरी साइनस है। तो कोरोनरी साइनस किधर ओपन होता है? ये तीनों चीजें सुपीरियर, इंफीरियर और कोरोनरी साइनस, ये तीनों चीजें किधर ओपन होती हैं? आपके राइट एट्रियम में। और ये अपने साथ क्या लेके आती है? Deoxygenated blood. क्या लेके आते हैं ये अपने साथ? Deoxygenated blood. अब इधर ध्यान से देखो, हाँ अब इधर ध्यान से देखो, आपका ये ग्रेविटी के डायरेक्शन में, अगर मैं सीधा खड़ी हूँ तो मेरा ब्लड सीधा सीधा नीचे जाएगा, तो हम ग्रेविटी के डायरेक्शन में है तो ग्रेविटी के डायरेक्शन में ब्लड आपका सीधा हार्ट में नीचे जाता है और नीचे से ऊपर नहीं आता है, मतलब जल्दी से बैक फ्लो नहीं होता है। तो आपके सुपीरियर वेना कावा के पास कोई भी वॉल्व प्रेजेंट नहीं है, लेकिन आपका जो इंफीरियर वेना कावा है और आपका जो कोरोनरी साइनस है, ये डाउनवर्ड डायरेक्शन में है। तो ये एक बार अगर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके आ गया तो वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड वापस नीचे नहीं जाना चाहिए, क्योंकि कचरा एक बार कचरगुंडी में फेंकने के बाद अपन वो वापस घर पे नहीं लेके आते हैं। और अपने बॉडी का कचरा CO2 है, तो एक बार CO2 वाला ब्लड अगर आ गया हार्ट में तो वो वापस पीछे नहीं जाना चाहिए। इसीलिए इंफीरियर वेना कावा और कोरोनरी साइनस के पास एक एक ढक्कन प्रेजेंट होता है, उसको बोलते हैं वॉल्व, ठीक है। Superior vena cava, inferior vena cava के वॉल्व को क्या बोलते हैं? यूस्टेशियन वॉल्व, ये इसका नाम यूस्टेशियन वॉल्व। और कोरोनरी साइनस के वॉल्व को क्या बोलते हैं? थबेशियन वॉल्व। अभी ये नाम रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, ये नाम याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसको कैसे याद रख सकते हो? कोरोनरी साइनस के पास थबेशियन वॉल है, मतलब C S T Chhatrapati Shivaji terminus, जो स्टेशन का नाम था, अभी उसको छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस किया है। तो ये आप ऐसे याद रख सकते हो, कोरोनरी साइनस के पास थबेशियन वॉल्व है और इंफीरियर वेना कावा के बाद यूस्टेशियन वॉल्व है, ठीक है। आपके चार पल्मोनरी वेन्स ओपन होते हैं लेफ्ट एट्रियम में और इनके पास कोई वॉल्व नहीं होती है। देखो इधर से दो पल्मोनरी वेन्स ऐसे पीछे जाके इधर ओपन होते हैं आपके लेफ्ट एट्रियम में, और इधर से दो पल्मोनरी वेन्स इधर ओपन होते हैं। तो चार पल्मोनरी वेन्स आपके लेफ्ट एट्रियम में ओपन होते हैं और उनके पास कोई ढक्कन नहीं होता है। ये अपने साथ क्या लेके आते हैं? Oxygenated blood. दोनों का दोनों एट्रिया वेंट्रिकल्स में ओपन होता है। Left right atria opens into right ventricle, left atria opens into left ventricles, और इन दोनों के बीच में जो लाइन प्रेजेंट है उसको बोलते हैं एट्रियोवेंट्रिकुलर अपर्चर। मतलब ये वाला जो लाइन है इसको बोलते हैं एवी अपर्चर, ठीक है। ये ओपनिंग्स के पास एक स्पेशल वॉल्व होता है, ट्राइकस्पिड वॉल्व और बाइकस्पिड वॉल्व। तो देखो आपका जो राइट वेंट्रिकल्स है और राइट एट्रियम है, इसके बीच में आपको तीन वॉल्व दिखाई देगा। ये तीन वॉल्व को बोलते हैं ट्राइकस्पिड वॉल्व। कस्पिड मतलब कप शेप जैसा, उल्टा कप, ठीक है। और आपका जो लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल है इसके पास प्रेजेंट होता है बाइकस्पिड वॉल्व। बाइकस्पिड वॉल्व का दूसरा नाम है मिट्रल वॉल्व, इसको मिट्रल वॉल्व भी बोलते हैं। तो इधर ध्यान से सुनो, ये एक सीईटी क्वेश्चन है, ये एक सीईटी क्वेश्चन है, ठीक है, ओके। नेक्स्ट, ये वॉल्व का क्या काम होता है? जब आपका ब्लड नीचे आता है, इधर देखो आपको मैं एक वीडियो दिखाती हूँ, रुको, ये देखो, जब आपका ब्लड नीचे आता है तो ये वॉल्व ओपन होती है, तभी आपका ब्लड नीचे आता है, ठीक है। राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल, ये देखो राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल और राइट वेंट्रिकल से ये ब्लड जा रहा है पल्मोनरी ट्रंक में, पल्मोनरी ट्रंक से ये जाता है लंग्स के पास, लंग्स से इसको ऑक्सीजनेटेड ब्लड मिलता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है पल्मोनरी वेन्स में, पल्मोनरी वेन्स से लेफ्ट एट्रियम, लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल, लेफ्ट वेंट्रिकल से ये ब्लड जाता है आयोर्टा में, फिर आयोर्टा से इधर पे जो ब्रांचेस है, ये ब्रांचेस से ये ब्लड जाता है बॉडी में, फिर बॉडी इस पूरे ऑक्सीजनेटेड ब्लड को यूज कर लेती है, ठीक है, और फिर वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड प्रोड्यूस करती है, मतलब CO2 produce करती है, और फिर वो CO2 वाला ब्लड आता है आपके Inferior vena cava, superior vena cava और कोरोनरी साइनस में, ठीक है। और फिर वो पूरा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जमा होता है आपके राइट एट्रियम में, फिर राइट एट्रियम से वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड राइट वेंट्रिकल में आता है। तो ऐसा आपका ब्लड सर्कुलेशन चलता है, ठीक है। ओके, तो देखो इधर पे ये जो वॉल्व्स प्रेजेंट है, ये वॉल्व्स का मेन फंक्शन क्या है? ये ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व का मेन फंक्शन क्या है? ये आपके डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को, हाफ एन आवर मोर, ये आपके डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को नीचे आ गया तो उसके बाद वापस ऊपर नहीं जाने देंगे, और इधर पे भी ऑक्सीजनेटेड ब्लड नीचे आ गया तो ये सीधा आयोर्टा में जाएगा, वापस से पीछे नहीं जाएगा। So this is the function of this valve, ठीक है। All these heart valves help in maintaining unidirectional flow, they avoid backflow of the blood. So this is important. ये जो इतना मगजमारी वाला काम अपन पढ़ रहे हैं, इसका काम क्या होता है? ब्लड को पीछे जाने से रोकना, ठीक है। ओके ओके, आगे नेक्स्ट आता है वेंट्रिकल्स। अभी वेंट्रिकल्स के बारे में आपको क्या पूछा जाता है? वेंट्रिकल्स को हम बोलते हैं, वेंट्रिकल्स के बारे में हम क्या बोलते हैं? These are the receiving, these are the pumping chambers of the heart. आपका ब्लड वेंट्रिकल्स में आने के बाद बॉडी में पंप होएगा ना, तो इसको हम बोलते हैं पंपिंग चेम्बर्स। राइट और लेफ्ट वेंट्रिकल्स के बीच में जो एक मेम्ब्रेन है, इस मेम्ब्रेन को बोलते हैं इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम। और लेफ्ट वेंट्रिकल आपके राइट वेंट्रिकल से ज्यादा मोटा होता है, क्योंकि लेफ्ट वेंट्रिकल को ऑक्सीजनेटेड ब्लड सप्लाई करना है और ये ब्लड पूरी बॉडी में जाने वाला है, तो इसके पास ज्यादा प्रेशर होना चाहिए। राइट वेंट्रिकल को ब्लड सिर्फ लंग्स को देना है, तो ये थोड़ा धीरे धीरे देगा तो भी चलेगा, पर लेफ्ट वेंट्रिकल को ज्यादा ब्लड देना होता है, इसीलिए इसको ज्यादा पंप करना होता है, इसीलिए इसके पास ज्यादा थिकनेस होती है, ठीक है। कितना थिकनेस होता है? अबाउट थ्री टाइम्स। ये सीईटी में आता है कि आपका लेफ्ट वेंट्रिकल राइट वेंट्रिकल से कितना ज्यादा मोटा है, तीन गुना ज्यादा मोटा है, ठीक है। आपको क्या देखने को मिलेगा, आपके लेफ्ट वेंट्रिकल्स और राइट वेंट्रिकल्स में ना, समझो ये नीचे का वेंट्रिकल्स वाला स्ट्रक्चर है, ये बीच का सेप्टम है, तो इधर पे ना आपको बहुत सारे ऐसे स्ट्रक्चर देखने को मिलते हैं। इसको बोलते हैं रिजेस, या इसको बोलते हैं कॉलमने कार्ने या ट्रेबेक्यूले कार्ने। ये क्या करता है, ये इसके अंदर जो छोटे छोटे पॉकेट्स है, ये जो छोटे छोटे पॉकेट्स है, ये छोटे छोटे पॉकेट्स ब्लड स्टोर करते हैं, ऑक्सीजन गैसेस एक्सचेंज करते हैं और पंप करने में हेल्प करते हैं, ठीक है। ये दोनों साइड प्रेजेंट होता है, दोनों साइड प्रेजेंट होता है, और बीच में आपको इधर पे फाइबर्स देखने को मिलते हैं। मतलब समझो इधर पे आपका ट्राइकस्पिड वॉल्व है, इधर पे बाइकस्पिड वॉल्व है, ठीक है। तो ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व के बीच में इधर पे ऐसा फाइबर्स प्रेजेंट है, ये फाइबर्स को हम बोलते हैं कॉर्डे टेंडिने। कॉर्ड मतलब क्या होता है, जो सर्कल के बीच का लाइन होता है उसको कॉर्ड बोलते हैं, तो ये भी बीच का लाइन है। तो इस इनइलास्टिक फाइबर को बोलते हैं कॉर्डे टेंडिने, जो आपके बाइकस्पिड ट्राइकस्पिड वॉल्व से कनेक्टेड रहता है और ये आपको कनेक्ट करता है डायरेक्टली आपके ट्रैबेक्युलर कार्ने से। पर इसके बीच में भी ना एक मसल रहता है, इधर पे एक छोटे छोटे ऐसे मसल रहते हैं, ये जो ब्लैक कलर का मसल मैंने ड्रॉ किया है इसको बोलते हैं पैपिलरी मसल, जो आपके कॉलमने कार्ने के ऊपर प्रेजेंट रहते हैं। इसकी मदद से ही आपका हार्ट का क्लोजिंग और ओपनिंग कंट्रोल होता है। राइट वेंट्रिकल किधर ओपन होता है? पल्मोनरी आयोर्टा में, लेफ्ट वेंट्रिकल आयोर्टा में। इन ओपनिंग्स के पास भी स्पेशल वॉल्व्स होती है। ये देखो, इसके पास भी एक स्पेशल ढक्कन है, इसके पास भी एक स्पेशल ढक्कन है। इसको बोलते हैं सेमी ल्यूनार वॉल्व्स। क्या बोलते हैं इनको हम? ये ए और बी को हम क्या बोलते हैं? सेमी ल्यूनार वॉल्व्स। मतलब ऐसा हाफ मून शेप्ड वॉल होता है इनके पास। ल्यूनार मतलब मून, सेमी मतलब हाफ मून, ठीक है, जिसकी मदद से वो बैकवर्ड फ्लो प्रिवेंट कर सकते हैं। Is this clear everybody? Which prevents backward flow of blood into the ventricles. तो एक बार अगर ब्लड आपके पल्मोनरी आयोर्टा और आयोर्टा में आ गया तो वो ब्लड वापस पीछे नहीं जाना चाहिए, ठीक है, समझा सबको? See, deoxygenated blood inferior vena cava superior vena cava से आया राइट एट्रियम में। अब राइट एट्रियम से ये ब्लड जाएगा राइट वेंट्रिकल में, तो ये वॉल्व ओपन होगा। फिर ये वॉल्व ओपन होगा तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड राइट वेंट्रिकल में आएगा। राइट वेंट्रिकल से ये ब्लड जाएगा पल्मोनरी ट्रंक में, पल्मोनरी ट्रंक से ये जाएगा पल्मोनरी आर्टरी में, और पल्मोनरी आर्टरी से ये जाता है लंग्स में। लंग्स से ऑक्सीजन मिल गया तो ये ब्लड आता है पल्मोनरी वेन्स में। पल्मोनरी वेन्स ओपन होती है लेफ्ट एट्रियम में। फिर ये आपका वॉल्व ओपन होता है, वॉल्व ओपन होता है तो ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल में आता है। लेफ्ट वेंट्रिकल से ये देखो ये वॉल्व ओपन हुआ, तो ये वॉल्व ओपन होकर आपका ऑक्सीजनेटेड ब्लड जाता है आयोर्टा में, और आयोर्टा से ये ब्लड जाता है बॉडी में। फिर बॉडी पूरा ऑक्सीजन यूज कर लेती है और फिर बॉडी जो सी ओ टू बनाती है वो सी ओ टू फिर से आपके वेना कावा से हार्ट में आता है। Is this clear everybody? ठीक है, चलो अब ये बताओ अग्रेन्युलोसाइट्स कितने परसेंट प्रेजेंट होते हैं? अपना जो सबसे कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक था वो हो गया। चलो जल्दी जल्दी बता दो अग्रेन्युलोसाइट्स कितने परसेंट प्रेजेंट होते हैं? ओके, तो अग्रेन्युलोसाइट्स कितने परसेंट प्रेजेंट होते हैं? 28%। नेक्स्ट क्वेश्चन, ह्यूमन हार्ट के पास कितने चेम्बर्स होते हैं? Human heart consist of how many chambers?
Four chambers. How many caval? Caval मतलब post caval and pre caval. Caval मतलब क्या होता है? पोस्ट एंड प्री मतलब superior vena cava and inferior vena cava. तो कितने केवल वेन्स ओपन होते हैं एट्रिया में? In the right atrium 2। Pulmonary veins किधर ओपन होता है? पल्मोनरी मतलब लंग से आता है, और लंग से ये वेन्स क्या लेके आता है अपने साथ? ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन ब्लड किधर जाता है? लेफ्ट एट्रियम में। नेक्स्ट, कॉर्डे टेंडिने, ये आपका वेंट्रिकल्स है, ये बीच का सेप्टम है, ये आपका कॉलम ने कारण कॉलम जैसा स्ट्रक्चर है, ये ऐसे ऐसे कॉलम जैसा स्ट्रक्चर है, इसके बीच में ये जो फाइबर्स है इसको बोलते हैं कॉर्डे टेंडिने। तो what are chordae tendineae? Elastic fibres जो अपने हार्ट के कैविटी में प्रेजेंट है, ठीक है। Next, pumping action of heart. देखो हार्ट के कॉन्ट्रैक्शन को बोलते हैं सिस्टोल और हार्ट के रिलैक्सेशन को बोलते हैं डायस्टोल। मेरे ऑफलाइन क्लासेस में एक लड़की है काजल करके, शी इज वेरी मतलब इंटेलिजेंट, ऐसे अच्छा पढ़ती है। उसने मुझे एक ट्रिक बताया था, क्योंकि मुझे ये ट्रिक नहीं आ रहा था कि मैं सिस्टोल और डायस्टोल को कैसे याद रखूं, तो उसने एक ट्रिक बताया था कि कॉन्ट्रैक्शन को याद रखने के लिए कॉन्ट्रैक्शन को सिस्टोल बोलते हैं, ये याद रखने के लिए आप कंप्यूटर साइंस ऐसा याद रख सकते हो, सी एस। सी एस मतलब कॉन्ट्रैक्शन को सिस्टोल बोलते हैं हार्ट के, और उसका अपोजिट हो जाएगा डायस्टोल, रिलैक्सेशन को बोलते हैं डायस्टोल। <coughs> ओके, सो कॉन्ट्रैक्शन को बोलते हैं सिस्टोल, रिलैक्सेशन को बोलते हैं डायस्टोल। जब आपका हार्ट कंटिन्यू कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन करता है तो ऐसे सिंगल सिस्टोल और रिलैक्स सिस्टोल और डायस्टोल को बोलते हैं हार्ट बीट। एक मिनट में अपना हार्ट कितने टाइम्स बीट करता है? अप्रोक्सीमेटली 72 टाइम्स। इसको बोलते हैं हार्ट रेट। रेट मतलब क्या होता है? Speed upon time. कितनी बार हार्ट बीट कर रहा है? 70 टाइम्स। कितने मिनट में? एक मिनट में। और हर हार्ट बीट में अपना हार्ट कितना ब्लड पंप करता है? अप्रोक्सीमेटली 70 ml। इधर देखो, जब भी अपना हार्ट बीट करता है तो एक बार में ये कितना ब्लड बाहर भेजता है? 70 ml। एक मिनट में कितने बार बीट होता है हार्ट? 70 मिनट, 72 टाइम्स बीट होता है। सो उसको बोलते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम। एक हार्ट बीट में कितना ब्लड बाहर आया? 70 ml। इसको बोलते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम। तो heart pumps 72 heart beats into 70 ml, total 5 litres of blood in 1 minute, बराबर ना? तो एक मिनट में 72 टाइम्स अपना हार्ट बीट करता है और हर हार्ट बीट में 70 ml blood pump होता है। मतलब एक मिनट में अपना हार्ट कितना ब्लड पंप करता है? 5 लीटर्स। इसको बोलते हैं कार्डियक आउटपुट। तो आपको आगे कार्डियक आउटपुट का फॉर्मूला दिया रहेगा, total blood is equals to stroke volume, मतलब एक मिनट में कितना ब्लड आता है और एक मिनट सॉरी एक हार्ट बीट में कितना ब्लड आता है और आपका हार्ट एक मिनट में कितनी बार बीट करता है, ठीक है।
देखो conducting tissue of human heart, this diagram is very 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 important. ये आपको बोर्ड्स में ड्रॉ करने के लिए पूछा जा सकता है, ठीक है। कंडक्टिंग टिश्यू, अभी कंडक्टिंग टिश्यू के बारे में हमको क्या बोला है, कंडक्टिंग टिश्यू एक स्पेशल टाइप का टिश्यू होता है। वैसे तो अपना हार्ट मायोजेनिक है, मायोजेनिक मतलब ये अपना इंपल्स खुद जनरेट करता है और 90% ये अपना इंपल्स खुद जनरेट करता है, सिर्फ 10% of the heart depends on nervous system for functioning, ठीक है। तो अपना heart is independent of the nervous input, मतलब ये ऑटोरिथमिसिटी दिखाता है, ये खुद का कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन खुद स्टार्ट करता है। उसके लिए इसके पास स्पेशल मसल्स होते हैं, वो स्पेशल मसल्स को हम बोलते हैं नोडल टिश्यू, जो अपने पूरे हार्ट में डिस्ट्रीब्यूटेड है। इसमें से जो पहला टिश्यू जो आपके राइट एट्रियम के पास प्रेजेंट है उसको बोलते हैं एसए नोड। ये देखो, ये अपना एसए नोड है। एसए नोड से जब सिग्नल निकलता है तो वो सिग्नल आपके एवी नोड के पास जाता है और वही एवी नोड सिग्नल आपके लेफ्ट और राइट वेंट्रिकल को देता है, जिसके वजह से आपका वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट होकर ब्लड को बाहर पंप करता है। ये देखो, इधर पे आपका एसए नोड है, इधर पे अपना क्या प्रेजेंट है, एसए नोड। तो एसए नोड से जब सिग्नल निकलेगा तो वो सिग्नल एवी नोड पकड़ता है। एवी नोड वो सिग्नल को आपके परकिंजी फाइबर्स, यहाँ पे बंडल ऑफ हिस होता है, बंडल ऑफ हिस के पास वो सिग्नल जाता है और बंडल ऑफ हिस से वो सिग्नल लेफ्ट और राइट वेंट्रिकल्स के पास डिस्ट्रीब्यूट होता है। लेफ्ट और राइट वेंट्रिकल्स के पास क्या है, परकिंजी फाइबर्स। और जैसे ही ये सिग्नल परकिंजी फाइबर्स के पास जाता है आपका वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है। ये सिग्नल जैसे ही परकिंजी फाइबर्स के पास आएगा वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट होगा और ब्लड बाहर पंप हो जाएगा, ठीक है। तो एसए नोड से जो सिग्नल आता है वो एवी नोड के पास जाता है। एसए नोड को हम बोलते हैं, ये देखो, it lies at the base and it sends signal, it controls the beating rate of heart. SA node को हम पेस मेकर भी बोलते हैं। किधर गया वो वर्ड, हाँ इधर दिया है। एसए नोड के पास जो भी सिग्नल आएगा वो एवी नोड के पास जाता है, एवी नोड से वो सिग्नल बंडल ऑफ हिस के पास जाता है, बंडल ऑफ हिस से परकिंजी फाइबर्स के साथ। तो देखो एसए नोड से सिग्नल आया, ये अपने हार्ट का स्पीड स्टार्ट करता है, इसीलिए इसको बोलते हैं पेस मेकर। आपने सुना होगा जिन लोगों का हार्ट प्रॉपरली बीट नहीं करता उनको मैकेनिकल पेस मेकर लगाते हैं ताकि उनके हार्ट में इंपल्स जनरेट हो सके और उनका हार्ट नॉर्मल कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन कर सके, ठीक है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। तो एसए नोड से जो सिग्नल आता है वो सिग्नल वो जैसे ही मैसेज जनरेट होता है एसए नोड ये सिग्नल एवी नोड को देता है। एवी नोड कहाँ प्रेजेंट है, ये राइट एट्रियल वॉल में है, इधर पे दोनों के बीच में प्रेजेंट होता है और इसका काम होता है पेस सेटर। ये एक सीईटी क्वेश्चन है, ये एक सीईटी क्वेश्चन है। तो एसए नोड का सिग्नल एवी नोड के पास आया, एवी नोड ये सिग्नल किसको देगा, बंडल ऑफ हिस को देगा। तो इधर पे प्रेजेंट है बंडल ऑफ हिस।
क्या प्रेजेंट है इधर पे आपका? Bundle of His. Bundle of His किधर से स्टार्ट होता है? It start from AV node और ये इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम, ये देखो दो वेंट्रिकल्स के बीच का जो सेप्टम है, ये सेप्टम से होते हुए ये सिग्नल देता है परकिंजी फाइबर्स को। बंडल ऑफ हिज के दो ब्रांचेस निकलते हैं, वो दोनों ब्रांचेस को हम बोलते हैं परकिंजी फाइबर्स। परकिंजी फाइबर्स किधर प्रेजेंट है? वेंट्रिकल्स में प्रेजेंट है। तो जैसे ही परकिंजी फाइबर्स को सिग्नल मिलेगा, ये सिग्नल आपके वेंट्रिकल्स के पास जाएगा और फिर वेंट्रिकल्स क्या हो जाएंगे? कॉन्ट्रैक्ट होके ब्लड को बाहर पंप करेंगे। जब तक परकिंजी फाइबर को सिग्नल नहीं मिलेगा तब तक आपका वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट नहीं होगा और तब तक आपका ब्लड बाहर पंप नहीं होगा। So this is how your conducting system works. तो इसमें से ये सीईटी क्वेश्चन है, ये वाला सीईटी क्वेश्चन है, ठीक है। कभी कभी अपना हार्ट का अगर वॉल्व डिफेक्टिव है तो उसके वजह से हार्ट में से एक अबनॉर्मल साउंड सुनाई देता है, दैट इज हिसिंग साउंड या हार्ट मर्मरिंग, ठीक है। ओके, चलो आगे बढ़े। हाँ, रेगुलेशन ऑफ हार्ट, तो देखो 90% हार्ट अपना काम खुद कंट्रोल करता है, सिर्फ 10% ये ब्रेन के ऊपर डिपेंड करता है। और ब्रेन के ऊपर भी कैसे डिपेंड करता है? क्योंकि उसका जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है वो मॉड्यूला ऑब्लोंगेटा और पॉन्स वेरोली के साथ कनेक्टेड है, बस जो आपके Respiration कंट्रोल करने में हेल्प करता है, ठीक है। पैपिलरी मसल्स किधर पाए जाते हैं? आपके कॉलम ने कार्ने के ऊपर। तो पैपिलरी मसल्स किधर पाए जाते हैं? Ventricles in human heart. Contraction of heart muscle is called as CS, systole, and relaxation को डायस्टोल बोलते हैं। What is stroke volume of an adult human? Stroke volume मतलब एक हार्ट बीट में कितना ब्लड बाहर आता है? 70 ml। Working mechanism of human heart, देखो कार्डियक साइकिल कैसे होता है, इधर ध्यान से देखो। जब आपका ये देखो, सबसे पहले हम एट्रिया की बात करते हैं। आपके दोनों एट्रिया एक साथ कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, ठीक है। This is atria systole. तो एट्रिया जब कॉन्ट्रैक्ट होगा तभी उसका ब्लड वेंट्रिकल्स में आएगा। तो एट्रिया सिस्टोल होने के लिए कितना टाइम लगाता है? 0.1 सेकेंड। एट्रिया को सिस्टोल होने के लिए कितना टाइम लगता है? 0.1 सेकेंड। इसने अपना ब्लड वेंट्रिकल्स को दे दिया। अब एक बार एट्रिया अगर कॉन्ट्रैक्ट हो गया, पूरा ब्लड अगर वेंट्रिकल्स में आ गया, तो अब एट्रिया के पास कुछ भी काम नहीं है, तो एट्रिया रिलैक्स हो जाएगा। 0.7 सेकेंड्स के लिए अब एट्रिया कुछ भी काम नहीं करेगा, ठीक है। अब पूरा ब्लड वेंट्रिकल्स में आया है तो वेंट्रिकल्स को थोड़ा टाइम लगेगा वो पूरा ब्लड पंप करने के लिए। तो वेंट्रिकल्स को कॉन्ट्रैक्ट होने के लिए कितना टाइम लगता है? ऑलमोस्ट 0.3 सेकेंड्स, दोनों वेंट्रिकल्स को मिला के, ठीक है। और एक बार वेंट्रिकल्स ने भी अगर ब्लड बाहर दे दिया तो अब वेंट्रिकल्स के पास भी कुछ काम नहीं है, तो ब्लड देने के बाद वेंट्रिकल्स रिलैक्स करते हैं 0.5 सेकेंड्स के लिए। अब दोनों के बीच में एक ऐसा पीरियड आता है, देखो इधर पे कोई ब्लड नहीं है, दोनों के बीच में एक गैप आ जाता है। ये देखो इसने ब्लड दे दिया ना, उसके बाद इधर ब्लड नहीं रहता है, तो वो दोनों के बीच का जो गैप रहता है उसको बोलते हैं जॉइंट डायस्टोल, जो 0.4 सेकेंड्स के लिए होता है। इधर देखो ये देखो आपका एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट हुआ, एट्रिया ने ब्लड दिया वेंट्रिकल्स को, वेंट्रिकल्स ने ब्लड बाहर दे दिया। अब एट्रिया थो, दोनों थोड़े टाइम के लिए रिलैक्स हो जाते हैं, इसको बोलते हैं, पहला एट्रिया सिस्टोल हुआ, फिर वेंट्रिकुलर सिस्टोल हुआ, फिर उसके बाद जॉइंट डायस्टोल होगा। एट्रिया सिस्टोल, वेंट्रिकुलर सिस्टोल, फिर जॉइंट डायस्टोल, मतलब ब्लड देने के बाद ये दोनों रिलैक्स करते हैं थोड़े टाइम के लिए, तो उसको बोलते हैं जॉइंट डायस्टोल। तो आपको सिर्फ यही टाइमिंग याद रखना है, ठीक है। ये देखो, हाँ क्या बताया हमको इधर पे, अपना हार्ट एक मिनट में 72 टाइम्स बीट करता है, मतलब एक हार्ट बीट 0.8 सेकेंड्स में कंप्लीट होता है, इसको कार्डियक साइकिल बोलते हैं, ठीक है। ओके, तो जैसे ही ऐसे नोड से सिग्नल आता है तो आपका एट्रिया सबसे पहले कॉन्ट्रैक्ट होता है। जैसे ही एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होगा तो एट्रिया का ब्लड किधर आ जाता है, वेंट्रिकल्स में आ जाता है, मतलब वॉल्व ओपन होते हैं और एट्रिया का ब्लड वेंट्रिकल्स में आ जाता है। इसको लगा 0.1 सेकेंड। अब वेंट्रिकल्स का ब्लड पल्मोनरी ट्रंक और आयोर्टा में जाने के लिए कितना टाइम लगता है, 0.3 सेकेंड्स का टाइम लगता है। अब जब पूरा ब्लड हमने बाहर दे दिया, पूरा ब्लड हमने बाहर दे दिया, तो अब इन दोनों के पास ब्लड वापस आने के लिए टाइम लगेगा ना, तो बीच का जो 0.4 सेकेंड्स होता है वो 0.4 सेकेंड दोनों का रिलैक्सिंग पीरियड होता है, जॉइंट डायस्टोल। और फिर वापस से एट्रिया के पास नया ब्लड आ जाता है। तो जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करती है तब वेंट्रिकल्स रिलैक्स कर रहा होता है। एक बार एट्रिया ने कॉन्ट्रैक्ट करके ब्लड वेंट्रिकल को दे दिया तो अब एट्रिया पूरा टाइम रिलैक्स करेगी, अब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, वेंट्रिकल्स ने भी कॉन्ट्रैक्ट करके अपना ब्लड दे दिया, तो इन दोनों, अब वेंट्रिकल्स रिलैक्स करेगा, तो इन दोनों के बीच का ये जो कॉमन रिलैक्सिंग पीरियड है इसको बोलते हैं जॉइंट डायस्टोल, जो कितने सेकंड्स का होता है, 0.4 सेकंड्स का। और फिर से वापस एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेगा, जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करता है तो वेंट्रिकल्स रिलैक्स करता है। तो एक कार्डियक साइकिल 0.8 सेकंड्स का होता है, वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया कैसे, ठीक है। ये कार्डियक आउटपुट का फॉर्मूला बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, इसके बेसिस पे आपको न्यूमेरिकल आता है, ठीक है। ओके, हाँ, now comes your blood vessels. तीन टाइप के ब्लड वेसल्स होते हैं। देखो, this is vein, this is artery, it carries deoxygenated blood, it carries oxygenated blood, और दोनों के बीच का जो कॉम्बिनेशन होता है उसको बोलते हैं कैपिलरी नेटवर्क। तो आर्टरीज, वेन्स और कैपिलरीज के बारे में क्या बोला है, arteries carry blood away from heart, veins carry blood towards the heart for purification, और लिंक दोनों के बीच का, आर्टरी कैपिलरी दोनों के बीच का लिंक है। आर्टरी का आउटर कोट पतला है और मिडल कोट मोटा है। ये देखो, आर्टरी का जो बाहर का लेयर है वो पतला है और tunica externa it is thin, और जो ट्यूनिका मीडिया है आर्टरी का ये काफी ज्यादा मोटा है, ठीक है। ओके, वेन्स के साथ उल्टा है, वेन्स का बाहर का लेयर मोटा है और अंदर का लेयर पतला है। कैपिलरी के पास आउटर और इनर लेयर नहीं होती है, कैपिलरी पतला ट्यूब होता है, इसके पास सिर्फ एक ही लेयर होती है, ठीक है।
आर्टरी का अंदर का कैविटी छोटा है, आर्टरी का अंदर का कैविटी छोटा है क्योंकि इसका मिडल लेयर मोटा है, वेन्स का इनर कैविटी बड़ा है, ठीक है। ल्यूमन्स के पास, ल्यूमन अपने आप में कैपिलरी बहुत पतला ट्यूब है तो उसके पास वैसे ही सब कुछ छोटा छोटा होता है। Artery carries pure oxygenated blood except pulmonary artery because it carries deoxygenated blood to lungs. Veins carry deoxygenated blood except pulmonary vein because it carries oxygenated blood to heart. ठीक है। और कैपिलरी के बारे में क्या बताया है, कैपिलरी का जो फर्स्ट पार्ट है इसके पास ऑक्सीजनेटेड ब्लड रहता है, फिर जैसे ही ऑक्सीजन खत्म हो जाता है तो ये वेन बन जाती है, इसके पास फिर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है। तो स्टार्टिंग पार्ट में ऑक्सीजनेटेड ब्लड है और बाद में इसके पास डीऑक्सीजनेटेड ब्लड बच जाता है। आर्टरी के पास सेमिलुनार वॉल्स नहीं होते हैं, वेन्स के पास सेमिलुनार वॉल्स होते हैं क्योंकि वेन्स के पास डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है और ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड वापस पीछे नहीं जाना चाहिए क्योंकि वो इम्प्योर ब्लड है। कैपिलरी के पास कोई भी वॉल्स नहीं होता है। आर्टरी के पास ब्लड प्रेशर हाई है क्योंकि आर्टरी का वॉल पतला है ना, आर्टरी का लेयर पतला है, अंदर से मतलब कम कैविटी है, तो इसको जोर से ब्लड पंप करना पड़ता है। इसके पास भरपूर कैविटी है तो ये आराम से अपने ब्लड को लंग्स के पास लेके जाता है। और इधर पे प्रेशर और ज्यादा कम है क्योंकि इधर पे कैविटी कम है। Blood flows in rapid through artery, यहाँ पे ब्लड स्लोली फ्लो होता है और यहाँ पे भी ब्लड स्लोली फ्लो होता है, नहीं तो कैपिलरी फट जाएगी, ठीक है। एक और चीज, आपके आर्टरी के पास इंटरनली एक स्पेशल स्ट्रक्चर होता है जिसको हम बोलते हैं टेसलेशंस। ये देखो इधर पे एक वर्ड दिया है, अपने आर्टरी के इंटरनल लेयर में एक स्पेशल स्ट्रक्चर दिखाई देता है जिसको हम बोलते हैं टेसलेशंस। ये टेसलेशंस मतलब ये वाला स्ट्रक्चर, ये वाला, इसके वजह से आर्टरी जो है वो कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स हो सकती है, ठीक है। पोर्टल वेन मतलब क्या होता है, ये वेन अपने लिवर में प्रेजेंट होती है, लिवर नहीं, हाँ लिवर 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 में प्रेजेंट होती है। और ये आप जो भी दवा खाते हो, दारू पीते हो, तो आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड डायरेक्ट हार्ट के पास नहीं आना चाहिए, इसीलिए जो टॉक्सिक ब्लड होता है, जो टॉक्सिक ड्रग्स होते हैं, वो फिल्टर करने के लिए अपना ब्लड पहले लिवर के पास जाता है, लिवर से फिल्टर होने के बाद वो इंफीरियर वेना कावा के पास जाता है, क्योंकि अगर डायरेक्ट हार्ट के पास ड्रग्स चला गया तो फिर हार्ट फेल हो सकता है। इसीलिए टॉक्सिसिटी को क्लियर करने के लिए पहले हम अपना ब्लड लिवर को देते हैं, फिर हार्ट के पास भेजते हैं, फिर लंग्स के पास, ठीक है। कैपिलरी पतला स्ट्रक्चर है, कैपिलरी के थ्रू ब्लड फ्लो होता है। पल्स रेट क्या होता है, ये देखो, ये आपके पल्स पॉइंट्स हैं, ये डायग्राम देके आपको लेबल करने के लिए बोल सकते हैं। पल्स पॉइंट्स का क्या होता है, पल्स पॉइंट से आप अपना हार्ट रेट फाइंड आउट करते हो। पल्स पॉइंट, पल्स रेट कैसे कैलकुलेट करते हैं, it is difference between systolic pressure minus diastolic pressure, ठीक है। क्या होता है मैं बताती हूँ। अगर समझो आपका pulse rate 100 beats per minute से ज्यादा है तो इसको टैकीकार्डिया बोलते हैं, मतलब आपका बीट्स काफी ज्यादा फास्ट हो रहा है, आप जब भाग के आते हो तो बीट्स फास्ट हो जाता है। और अगर आपका पल्स रेट 60 बीट से कम है तो इसको ब्रेडिकार्डिया बोलते हैं। This is also CET question. Pulse मतलब क्या होता है? It is a series of pressure waves that travel through the arteries. आपके आर्टरीज में से जब ब्लड फ्लो होता है तो उस फ्लो को पल्स वेव बोलते हैं, ठीक है। What would be the heart rate of a person if cardiac output is 5 litre? Given देखो, गिवन क्या दिया है? कार्डियक आउटपुट 5 लीटर दिया है, मतलब 5000 ml, क्योंकि बाकी वैल्यूज ml में दी है। Blood volume in the ventricles at the end of diastole is 100 ml and at the end of ventricular systole is 50 ml. Ventricular systole मतलब स्ट्रोक वॉल्यूम, मतलब हार्ट कॉन्ट्रैक्ट होने के बाद कितना ब्लड बाहर निकाल रहा है, स्ट्रोक वॉल्यूम 50 ml है। आपको इसका हार्ट रेट फाइंड आउट करना है। तो हार्ट रेट कैसे फाइंड आउट करेंगे? कार्डियक आउटपुट का फॉर्मूला डालो, 5000 ml is equals to 50 ml into heart rate, ये इधर आ जाएगा 100 बीट्स पर मिनट। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? 100 बीट्स पर मिनट, ऐसा क्वेश्चन आता है, ठीक है। Okay, next, angina pectoris occurs when. Angina pectoris मतलब क्या होता है? एक टाइप का हार्ट अटैक। तो ये कब होता है? जब आपके कोरोनरी आर्टरीज पतले हो जाते हैं, हार्ड हो जाते हैं, जब अपना बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज हो जाता है और हार्ट को ज़्यादा ऑक्सीजन चाहिए, जब आपके आर्टरीज के बीच में फैट डिपॉजिट हो जाता है, कोलेस्ट्रॉल डिपॉजिट हो जाता है। तो ऑल ऑफ द अबव। ये देखो, ये क्या है आपका? Inferior vena cava. So inferior vena cava, inferior vena cava, बाकी ऑप्शन कट कर दो। सेकेंड, ये आपका लेफ्ट एट्रियम है, तो लेफ्ट एट्रियम, राइट एट्रियम, ये भी कट। तो आंसर क्या आएगा? ए। ब्लड प्रेशर क्या होता है? What is blood pressure? It is nothing but systolic pressure upon diastolic pressure. देखो सिस्टोलिक प्रेशर क्या होता है, ध्यान से देखो। जब आपका डॉक्टर इधर पे ये हैंडकफ बांधता है, the device is known as sphygmomanometer, जिससे अपन ब्लड प्रेशर मेजर करते हैं उस डिवाइस को स्पिग्मोमैनोमीटर बोलते हैं, ठीक है। डॉक्टर जब आपके हाथ में ये कफ बांधते हैं तो वो हवा भर के पूरा इस कफ को टाइट कर देते हैं, तो आपका इधर पे जो ब्लड वेसल है इसमें पूरा ब्लड इधर जमा हो जाता है, क्योंकि हमने ये ब्लड फ्लो को ब्लॉक कर दिया है। तो जब डॉक्टर पहली बार हवा छोड़ता है तो फटाक से जो प्रेशर स्टार्ट होता है, मतलब ये ब्लड एकदम से भुड़ूम करके बाहर आता है। ये देखो इधर ब्लड ब्लॉक हो गया था, तो जैसे ही डॉक्टर ने हवा छोड़ी ये ब्लड बाहर आया, उसको बोलते हैं सिस्टोलिक प्रेशर। और फिर हवा छोड़ते रहते हैं, छोड़ते रहते हैं, छोड़ते रहते हैं, तो पहला जब ब्लड बाहर आता है तभी एकदम से मर्क्यूरी लेवल ऊपर चढ़ जाता है। जब फर्स्ट टाइम हवा छोड़ते हैं तो मर्क्यूरी लेवल एकदम से ऊपर चला जाता है, तो वो वैल्यू को बोलते हैं सिस्टोलिक प्रेशर। और फिर पूरा हवा छोड़ने के बाद आपका नॉर्मल ब्लड वेसल में से कैसे ब्लड स्पीड में स्लो जा रहा है, इसको बोलते हैं डायस्टोलिक प्रेशर। तो नॉर्मल ब्लड प्रेशर कितना होता है? 120/80, ठीक है। This is your normal systolic pressure.
और इसका पल्स प्रेशर आप कैसे कैलकुलेट करोगे? Systolic pressure minus diastolic pressure, उसको बोलेंगे pulse pressure, SP minus DP। तो नॉर्मल पल्स प्रेशर कितना होना चाहिए? 40 मिलीमीटर मर्क्यूरी। अगर इसमें से थोड़ा सा भी रीडिंग ऊपर नीचे हुआ तो मतलब आपके हार्ट का फंक्शन प्रॉपर नहीं हो रहा है। और ऊपर नीचे बहुत सारे रीजंस की वजह से होता है, एज के साथ, फिर आपका समझो आर्टरी अगर इनइलास्टिक हो गया है या आपके आर्टरी में ज्यादा फैट डिपॉजिट हो गया है। इधर ध्यान से सुनो, एज के वजह से जब अपना आर्टरी हार्ड हो जाता है, कड़क हो जाता है, तो उसको आर्टेरियोस्क्लेरोसिस बोलते हैं। और अगर आपके आर्टरी में फैट डिपॉजिट हो गया तो उसको अथेरोस्क्लेरोसिस बोलते हैं। दोनों में डिफरेंस है, ठीक है, दोनों में डिफरेंस है। तो आपका ब्लड प्रेशर अगर बढ़ते जा रहा है बढ़ते जा रहा है तो आपको सिम्टम्स देख के डॉक्टर के पास जाना पड़ता है ताकि डॉक्टर बता सके कि क्या रीजन है। एक्सीडेंट की वजह से भी ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है, आपके ब्लड का वॉल्यूम कम होने की वजह से भी ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है, एज के वजह से, जेंडर के वजह से, वीनस रिटर्न के वजह से, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, ठीक है। तो देखो, this is normal artery, this is atherosclerosis, fat deposit हो गया इधर पे, कोलेस्ट्रॉल डिपॉजिट हो गया। ब्लड प्रेशर कैलकुलेट करने के लिए जो डिवाइस हम यूज करते हैं उसको बोलते हैं स्पिग्मोमैनोमीटर। और sounds heard during measurement of blood pressure are called Korotkoff sound. जब डॉक्टर आपका ब्लड प्रेशर लेते हैं तो वो इधर पे हाथ के नीचे अपना स्टेथोस्कोप लगाते हैं, तो उस टाइम पे जो साउंड सुनाई देती है उस साउंड को हम कोरोटकॉफ साउंड बोलते हैं, ठीक है। नॉर्मल ब्लड प्रेशर कितना होना चाहिए? One twenty upon eighty M M H G. इससे ज्यादा हुआ तो हाइपोटेंशन, इससे कम हाइपरटेंशन, इससे कम हुआ तो हाइपोटेंशन, ठीक है। हाइपरटेंशन मतलब इंक्रीज्ड ब्लड प्रेशर जो आपके किडनी, ब्रेन, हार्ट को डैमेज कर सकता है। कोरोनरी आर्टरी डिजीज में क्या होता है? अथेरोस्क्लेरोसिस, मतलब आपके ब्लड वेसल में फैट डिपॉजिट हो जाता है जिसके वजह से आपका ब्लड वेसल का सप्लाई कम हो जाता है। एंजीना पेक्टोरिस मतलब क्या होता है? Chest pain. ये पेन ब्लड हार्ट को कम ब्लड मिलने के वजह से होता है। इसमें आपका चेस्ट एकदम हेवी हो जाता है और ये पेन ये पेन आपके गर्दन से, आपके नेक से lower jaw, left arm, left shoulder की तरफ जाता है क्योंकि हार्ट का बेस लेफ्ट की तरफ ज्यादा है। और ये पेन ज्यादा एक्सरसाइज करने की वजह से होता है जिसकी वजह से ज्यादा ऑक्सीजन चाहिए रहता है पर अपने हार्ट को उतना ऑक्सीजन नहीं मिलता है। So this is very important. Angiography मतलब क्या होता है? इसमें हम अपने हार्ट का एक्सरे निकाल के चेक करते हैं कि कहाँ पे अपने हार्ट में ब्लॉकेज है, तो वो ब्लॉकेज के चेक करने को बोलते हैं एंजियोग्राफी। एंजियो मीन्स वेसल्स। और जहाँ पे भी ब्लॉकेज रहेगा उसके बेसिस पे डिपेंड करता है कि कैसा सर्जरी करना है, एंजियोप्लास्टी करना है कि बाईपास सर्जरी करना है। एंजियोप्लास्टी में क्या करते हैं, सिर्फ एक छोटा सा रिंग डाल देते हैं वो फैट निकाल के, ताकि आपका ब्लड पास होने लगे। और बाईपास सर्जरी में पूरा का पूरा नया आर्टरी कट करके, आपके थाई से नया आर्टरी कट करके आपके हार्ट में लगाया जाता है, दैट इज बाईपास सर्जरी. पर ये पेशेंट के एज के ऊपर भी डिपेंड करता है।
हार्ट ट्रांसप्लांट, किसी का भी हार्ट ट्रांसप्लांट नहीं होता है। हार्ट ट्रांसप्लांट करने के लिए भी बहुत सारे रीजंस और बहुत सारे क्राइटेरिया मैच करना पड़ता है। अगर समझो किसी पेशेंट का हार्ट वीक है और वो बच्चा यंग है तो फिर उसको हार्ट ट्रांसप्लांट की कैटेगरी में डाला जाता है। सेम ब्लड ग्रुप सेम सब कुछ मैच होगा तो फिर हार्ट ट्रांसप्लांट कर सकते हैं, ठीक है, अगर उसको एंड स्टेज हार्ट फेलियर है तो। साइलेंट हार्ट अटैक क्या होता है, इसमें सिम्टम्स आपको नॉर्मल एसिडिटी वाले सिम्टम्स होते हैं, इसमें बहुत ज़्यादा चेस्ट पेन वगैरह नहीं होता है। इसमें आपको इतना इतना कंफ्यूजन हो जाता है कि हार्ट अटैक है भी कि नहीं पता नहीं चलता है। और ये साइलेंट हार्ट अटैक ज़्यादा करके आदमियों में होता है, मतलब ऐसे हल्का सा गैस, हल्का सा पेन, हल्का सा सर दुखेगा, पर वो एक्चुअली हार्ट अटैक के सिम्टम्स होते हैं। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम मतलब क्या होता है, जब डॉक्टर आपका ईसीजी का रिपोर्ट निकालता है या ऐसा ऐसा लाइन आता है ना, ये ऐसा ऐसा लाइन क्या बताता है, आपके हार्ट का फंक्शनिंग बताता है। तो ऐसे ऐसे लाइन का मतलब क्या है, ये देखो इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम में हम 10 इलेक्ट्रोड ट्यूब्स यूज करते हैं, इलेक्ट्रिक ट्यूब्स यूज करते हैं। इसमें से चार आपके हाथ और पैर पे होते हैं, two on hind limbs and two on fore limbs. ये फोर लिम्स हैं, ये हिंड लिम्स हैं, और बाकी के छह इलेक्ट्रोड्स आपके चेस्ट पे होते हैं। और आपका हार्ट का जो ये है ब्लड वेसल का जो फ्लो है वो डिटेक्ट किया जाता है, रिदम डिटेक्ट किया जाता है। अब ये रिदम क्या बताता है, आपका पी वेव क्या बताता है, एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन। आपका एट्रिया बराबर से कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होने के बाद ब्लड वेंट्रिकल्स में आता है, तो वेंट्रिकल्स में ब्लड आने के बाद वेंट्रिकल्स उसको किधर देता है, पल्मोनरी ट्रंक और आयोर्टा में। तो क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स क्या बताता है, कॉन्ट्रैक्शन ऑफ वेंट्रिकल्स, मतलब चलो वेंट्रिकल्स भी बराबर काम कर रहा है। ये आपका जॉइंट डायस्टोल वाला पीरियड है, ये पूरा जॉइंट डायस्टोल वाला पीरियड है। टी आपका क्या बता रहा है, रिलैक्सेशन ऑफ वेंट्रिकल्स। तो आपको ये तीन चीजें याद रखनी है। कॉन्ट्रैक्शन को हम बोलते हैं डीपोलराइजेशन। कॉन्ट्रैक्शन के लिए इधर हम क्या वर्ड यूज करते हैं, डीपोलराइजेशन। कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन में पढ़ा है तुमने ये। और रिलैक्सेशन के लिए क्या वर्ड यूज करते हैं, रिपोलराइजेशन। आप जब थियोरी पढ़ोगे तो आपको ये वर्ड्स आएगा तो कंफ्यूज मत होना। आप डीपोलराइजेशन के लिए कॉन्ट्रैक्शन भी यूज कर सकते हो और री रिलैक्सेशन के लिए क्या वर्ड यूज करते हैं, रिपोलराइजेशन। ऐसे आर ई आर ई मैच कर सकते हो। वेंट्रिकुलर रिपोलराइजेशन मतलब वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन। तो इसमें से सिर्फ क्या याद रखना है, पी वेव म्हणजे काय, क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स म्हणजे काय आणि टी वेव म्हणजे काय, सिर्फ इतना याद रखना है बस, और कुछ नहीं। और दस इलेक्ट्रोड्स यूज होते हैं, दो हाथ पे, दो पैर पे और छह चेस्ट पे, दैट्स इट, ठीक है। लिम्फेटिक सिस्टम मतलब क्या होता है, अपने बॉडी में जो डब्ल्यूबीसी सेल्स बनते हैं वो कहाँ पे बनते हैं, लिम्फ नोड्स और स्प्लीन में। लिम्फ वर्ड का मतलब क्या होता है, ये सीईटी में आता है। लिम्फ मतलब ट्रांसपेरेंट वाटर जैसा फ्लूइड। इसमें क्या क्या प्रेजेंट होता है, इसमें आरबीसी प्रेजेंट नहीं होते, प्लेटलेट्स प्रेजेंट नहीं होते और हेवी प्रोटीन्स प्रेजेंट नहीं होते। बाकी इसमें सिर्फ डब्ल्यूबीसी, वाटर और बाकी के एंटीबॉडीज प्रेजेंट होते हैं। या आपके पूरी बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट होता है। ये देखो, ये जो ग्रीन वेसल है, ये आपके लिम्फ नोड्स है। तो ये ग्रीन कलर का जो आपको ट्यूब दिखाई दे रहा है ये आपका लिम्फेटिक सिस्टम है। ये लिम्फेटिक सिस्टम क्या करता है, पूरी बॉडी में डब्ल्यूबीसी ट्रांसपोर्ट करता है, क्योंकि इन्फेक्शन तो कहीं पे भी हो सकता है, इसीलिए लिम्फेटिक सिस्टम पूरी बॉडी में प्रेजेंट होता है, ठीक है। ये देखो, ये आपके लिम्फ कैपिलरीज है, these green ones are your lymph capillaries जो आपके डब्ल्यूबीसी को ट्रांसपोर्ट करते हैं, और ये ज्यादा करके वेन्स में जाते हैं क्योंकि वेन्स के पास ही कचरा रहता है, तो वेन्स के पास डब्ल्यूबीसी जाता है वो उस बैक्टीरिया पैथोजन को मारने के लिए, ठीक है। चलो we are done with this chapter. फटाफट से अपने डाउट्स चैट बॉक्स में टाइप करो, तब तक आंसर बता दो। चलो क्विकली, यस, क्या आएगा इसका answer? Increase in total number of WBC मतलब क्या होता है? ल्यूकोसाइटोसिस, साइटोसिस मतलब इंक्रीज। नेक्स्ट, पल्स प्रेशर मतलब क्या होता है? Systolic pressure minus diastolic pressure. Minus को हम क्या बोलते हैं? डिफरेंस। किसी को कुछ पूछना है तो चैट बॉक्स में टाइप करो, नहीं तो मैं सेशन एंड कर दूंगी, ठीक है। The time taken for joint diastole, joint diastole के लिए कितना टाइम लगता है? 0.4 सेकेंड्स। डन। ओके, सो मैं एक बार फिर से याद दिला देती हूँ, आज वरदान बैच का लास्ट डेट है। जो हमारा वरदान बैच है एट नाइन्टी नाइन रुपीज़ का ये कोर्स है। इसमें सारे बायोलॉजी के लाइव लेक्चर्स चालू होने वाले हैं कल से, ठीक है। प्लस इसमें मॉक टेस्ट होने वाला है चैप्टर वाइज। और आज अगर आप ये वरदान बैच परचेज करते हो तो एट नाइन्टी नाइन रुपीज़ का है। फर्स्ट फरवरी से ये वरदान बैच का प्राइस नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ हो जाएगा, फिर बोलना मत क्योंकि ऐप वाले प्राइस बढ़ा देंगे, ठीक है। तो जल्दी जल्दी जिसने सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है ले लो। कल हम कौन से चैप्टर का वन शॉट लेंगे? चैप्टर नंबर 9। वरदान बैच में सारे लेक्चर्स डिटेल में होने वाले हैं, लाइव लेक्चर्स होने वाले हैं, और ये लेक्चर खाली 9 फरवरी तक रहेंगे। ओके, सो कल हम चैप्टर नंबर 9 का वन शॉट लेंगे, मोस्टली मॉर्निंग के टाइम पे ही लेंगे, मेरी तबीयत के ऊपर डिपेंड करता है। ओके, और चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि आपका एक भी नोटिफिकेशन मिस ना हो। वीडियो अच्छी लगे तो इसको अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ शेयर करो ताकि उनका भी फायदा हो सके, ठीक है। और किसी को कुछ पूछना है? नहीं, चलो okay, bye bye everybody, all the best for your preparation. I will see you tomorrow, take care, see you soon, bye bye.